Hi everyone, welcome to physics Wallah. College Wallah के इस चैनल पे हमारी C++ और Java दोनों की data structure algorithm complete series ongoing है। तो आप में से बहुत सारे बच्चे यार कमेंट्स करके बार बार पूछ रहे हैं कि आपने सीरीज़ रोक दी है या आपने ये कर दिया है, अब आप पेड के चक्कर में चले गए हो। ऐसा कुछ भी नहीं है यार, आप सिर्फ ऐसे फॉल्स कमेंट्स करना बंद कर दीजिए प्लीज़। आपको कंप्लीट कोर्स मिलने वाला है अगस्त से पहले, यानी कि जुलाई जुलाई में आपको ख़त्म हो जाएगा कंप्लीट डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम दोनों लैंग्वेजेस के अंदर। तो आपको अभी जैसे linked list पढ़ाने वाला हूँ आज की वीडियो में मैं, फिर stacks, queues, trees, DP, graph, back tracking जो कि रह गया था वो रह नहीं गया था, बाद में है सिलेबस में, और बाद में ऊप्स का जो सेकेंड पार्ट होगा थ्योरेटिकल वो कराया जाएगा लास्ट में, ठीक है। तो कुछ भी नहीं बचने वाला है, ट्राइज भी कराया जाएगा आपको और, और भी जो भी मैं भूल गया, हैश मैप, प्रायोरिटी क्यू, ये सारी की सारी चीज़ें आपको कराई जाएगी यार Java DSA सीरीज़ में। कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव कंटेंट मिलेगा in terms of number of recording hours, पूरे यूट्यूब पे कहीं पे भी नहीं है। तो आप यार चिंता मत कीजिए, बस अपनी प्रैक्टिस करते रहो। जितने भी बच्चे हैं जिनको लग रहा है कि यार पाँच या दस दिन बाद अब से लेक्चर्स आ रहे हैं, तो अब क्या होगा, आपको यार वन शॉट्स मिल रहे होंगे। वन शॉट्स का ये मतलब नहीं है कि लेक्चर की ड्यूरेशन कम रहने वाली है, हम बेसिकली चार लेक्चर्स को कंबाइन करके आपको दे देंगे। ऐसा कुछ नहीं है कि हम कम पढ़ा रहे हैं, उतना ही कॉन्टेंट है, उतना ही पीपीटी है, उतना ही नंबर ऑफ क्वेश्चन है। आपसे मैं निवेदन करूँगा क्योंकि अब थोड़ा सा DSA एक्चुअली में स्टार्ट हो जाएगा आज से, जैसे linked list, तो अब से आप यार लीट कोड पे प्रैक्टिस अपनी प्लीज़ शुरू कर दो अगर आपको एक अच्छी प्लेसमेंट ग्रैब करनी है, और वो आप खुद करोगे, कोई और आपको नहीं करवाने वाला। लीट कोड के ये वाले क्वेश्चन भी कर लो, वो वाले क्वेश्चन भी कर लो, जब तक आपकी खुद की प्रैक्टिस नहीं होगी उसमें आपका कुछ भी नहीं हो सकता। ध्यान रखना इस बात को, ठीक है। कराने को हम आपको सारे के सारे लीट कोड सॉल्यूशन, सारे के सारे लीट कोड क्वेश्चन यूट्यूब पे करा दे। इस लेक्चर को मैं डबल लेंथ का बना सकता हूँ, उसका कोई फ़ायदा नहीं है ऐसे रटने का, ठीक है। जब आप खुद प्रैक्टिस करोगे, खुद प्लेटफॉर्म पे जाओगे, खुद आपसे गलतियाँ होगी, खुद आपके टेस्ट केसेस गलत होंगे, एरर्स आएंगे, एक चीज़ रह जाएगी, तभी आप एक अच्छे कोडर बन सकोगे, ठीक है। यहाँ हम आपको मोटिवेट करते रहेंगे कि आपको क्या क्या करना है, कब कब करना है। जैसे कि आज से मैं बता रहा हूँ, लीट कोड शुरू कर दो, लीट कोड पे आर के क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दो, स्ट्रिंग्स के क्वेश्चन, रिकर्जन के क्वेश्चन स्टार्ट कर दो, आपसे होने लग जाएंगे। हमने बहुत अच्छा कंटेंट बना रखा है, राइट। अब आज यार हम पढ़ने वाले हैं क्या, linked list. और आज से आप कह सकते हो कि सो कॉल्ड DSA की सीरीज शुरू हो रही है। टेक्निकली स्पीकिंग एरे भी DSA में आते हैं, लेकिन आप में से बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं है DSA क्या होता है। आपको लगता है ये जो एडवांस टॉपिक है इन्हीं को DSA कहते हैं, और आप, आप कह रहे हो कि अभी हमने अभी तक DSA शुरू नहीं करा, तो DSA शुरू हो चुका है। आज एक डेटा स्ट्रक्चर हम पढ़ने वाले हैं जिसको हम कहते हैं linked list, ठीक है। थोड़ा इसके बारे में सबसे पहले जानते हैं, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इससे जो पहला वाला लेक्चर था जो कि था ऊप्स इन one shot ढाई घंटे का, अगर आपने वो नहीं देखा है तो भाई प्लीज़ मेरा आपसे निवेदन है तुरंत इस वीडियो में निकल जाओ यहाँ से, कोई ज़रूरत नहीं है वीडियो देखने की, आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा। अगर आपको फिर भी समझ नहीं आया तो एक बार मैं वापस से आपको बोल देता हूँ, अगर आपने यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप नहीं पढ़ रखा linked list का घंटा आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला। प्लीज़ ये वीडियो देख के मतलब यहीं की यहीं छोड़ दो, पहले वो पढ़ के आओ पूरा ढाई घंटा, फिर ही इसको देख के आओ। और अगर आपको लगता है कि बिना ऊप्स के आप ये पढ़ सकते हो तो आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। इनफैक्ट आगे के जितने भी आप बहुत सारे और लेक्चर रहने वाले हैं हमारे ट्रीज भी जो हम पढ़ेंगे, it is very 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 important to study user defined data type. आपने वो नहीं पढ़ रखा, मैं तीसरी बार बोल रहा हूँ, linked list बिल्कुल समझ नहीं आएगा, फिर आप कमेंट्स में बेकार के कमेंट्स करने लग जाओगे कि आजकल लेक्चर हमें समझ नहीं आया, ठीक है। तो इसलिए ऊप्स देख के आओ प्लीज़। अब स्टार्ट करते हैं यार अपना linked list. बहुत बातें हो गई, linked list क्या होता है, क्यों होता है, किस लिए होता है, क्या कैसे इसको हमें यूज़ करना है, क्या क्या चीज़ें है। तो यार अभी तक ना हमने देखो यार थोड़ा एक तो रिकैप करेंगे हम ऊप्स का, बट उससे पहले हम arrays के बारे में देखते हैं। arrays डेटा स्ट्रक्चर होता है एक, एरे एक तरीके की लिस्ट होती है। एरे के बाद हमने java के अंदर ये भी पढ़ा था जिसको हम यार एरे लिस्ट बोलते हैं। arrays की कुछ लिमिटेशंस थी, उसको ओवरकम करने के लिए हमने एरे लिस्ट पढ़ रखा था, राइट। तो देखो एरे में क्या होता है, कुछ कुछ हमारी प्रॉब्लम्स होती है। सबसे पहली इसकी लिमिटेशन है फिक्स्ड साइज, फिक्स्ड साइज, ठीक है। और आपको एरे का साइज उसी समय डिक्लेयर करना पड़ता है। अगर मैंने दस साइज का एरे बना दिया तो वो उतने का ही रहेगा, उससे बड़ा नहीं हो सकता, होगा तो उसकी कॉपी बनेगी नहीं, ठीक है। दूसरा यार एरे का आपका यहाँ पे जो लिमिटेशन है, कंटिन्यूअस मेमोरी लेता है ये, ठीक है, कंटिन्यूअस मेमोरी लेता है। इसका क्या मतलब हुआ, अब ये एक एडवांटेज भी है, ये एक डिसएडवांटेज भी है। जैसे मान लो मैंने लिखी ये line int A R R is equal to new int, और यहाँ पे मैं साइज दे दूँ टेन, ठीक है। इस लाइन का क्लियर मतलब है ए आर आर नाम से एक एरे बन गया इंटीजर डेटा टाइप का दस साइज का। टेक्निकली स्पीकिंग, मतलब नॉन टेक्निकली स्पीकिंग, इंटीजर एक डब्बा क्रिएट करता है। जब भी मैं लिखता हूँ इंट एक्स कंप्यूटर में इज इक्वल टू फाइव, इसका मतलब कंप्यूटर में एक डब्बा क्रिएट हो गया एक्स नाम का जिसमें फाइव स्टोर हो गया। मोटा मोटा बता रहा हूँ ऊपर से। तो हर इंटीजर एक्चुअली हर इंटीजर मेरा यार फोर बाइट्स लेता है, यानी कि आप कह सकते हो थर्टी टू बिट्स। चार बाइट्स ऑक्यूपाई करता है ये मेमोरी में और इकट्ठा चार बाइट्स ऑक्यूपाई करता है, ठीक है। तो अब अगर मैं ये बोलूँ कि ये मान लो मेरी मेमोरी है, मैं काफ़ी एक रफ रिप्रेजेंटेशन बता रहा हूँ यार, और ये जितने भी इंडिविजुअल डब्बा है ना, ये एक बाइट है, ये एक बाइट है, ये एक बाइट है, ये समझो आप एक बारी के लिए, ठीक है। और बना लेता हूँ यहाँ पे, थोड़ा सा अच्छी तरीके से बना लेते हैं ना यार। ये सारी यार मेरी इंडिविजुअल आप ये समझो बाइट्स है अभी के लिए, ठीक है। और ये पूरा जो मैं एक सेक्शन बना रहा हूँ, दिस इज योर मेमोरी.
ठीक है, दिस इज़ योर मेमोरी. बहुत बड़ी होती है कंप्यूटर की मेमोरी, चार बाइट्स तो बहुत ही कम होता है, आप जानते हो मेमोरी तो कितनी ज़्यादा होती है। इवन हमारी आजकल रैम बत्तीस बत्तीस जी बी, आठ आठ जी बी तो सबसे कम होती है, और जी बी जी तो बहुत ज़्यादा होता है, राइट, गीगा बाइट होता है। टेन रेज टू पावर में भी कितना, एक तो किलो बाइट ये होता है, फिर मेगा बाइट ये, ten raise to power nine bytes हो गई। एनीवेज, तो ये हमारी मेमोरी है। जब भी मैं करता हूँ, लिखता हूँ इंट एक्स, तो होता क्या है यार, मेरी चार बाइट्स ऑक्यूपाई हो जाती है। अब आप ये समझो कि ये मेरी मान लो चार बाइट्स है, एक दो तीन चार, ठीक है, देख सकते हो ना कितना, एक दो तीन चार, चार बाइट्स मैंने यहाँ पे ऑक्यूपाई कर ली अपनी। अब एरे में क्या होता है, अगर मान लो मैं लिखता हूँ int A R R is equal to new int, ten की जगह यार इसको थोड़ा सा रीजनेबल बना देते हैं, फोर लिख देते हैं एक बारी के लिए, समझ लो। चार साइज का एरे यानी कि चार इंटीजर स्टोर करने की लोकेशंस क्रिएट हो गई मेमोरी में, लेकिन एरे के अंदर वो सारी मेमोरीज एक साथ क्रिएट होती है। कहने का मतलब कि जैसे चार इंट के डब्बे हैं ना, तो देखो ऐसा होगा कि देखो एक ये घेर लिया, फिर अगला वो साथ में ही ले लेता है एक, देखो चार बाइट्स और, फिर अपने एरे के थर्ड एलिमेंट के लिए यार वो चार बाइट्स और ले लेता है, फिर फोर्थ एलिमेंट के लिए भी यार फोर्थ एलिमेंट के लिए चार बाइट्स और ले लेता है। तो ये टोटल सोलह बाइट्स ऑक्यूपाई की इस एरे ने, लेकिन मेमोरी में वो एक साथ ऑक्यूपाई होती है, ठीक है, कंटिन्यूअस फैशन में, कंटिगुअस भी कहते हैं इसको, कुछ ऐसा, राइट। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती है यार, जब हम मान लो कंप्यूटर में बड़े बड़े arrays बना रहे हैं, वैसे तो हमारी मेमोरी बहुत है, लेकिन फॉर एग्जांपल हमारे पास मेमोरी का वो जगह ही नहीं बची है बीच की, ठीक है, हमारे पास बीच में जगह ही नहीं है कि हम इकट्ठा बहुत सारी चीज़ें बना सके। मान लो हमारे पास ये मेमोरी है, ठीक है, और ऑलरेडी ये ऑक्यूपाइड है, ये ऑक्यूपाइड है, बीच में इतना सा चीज़ बची है, तो इसके अंदर सारी चीज़ें तो स्टोर ही नहीं हो सकती, ठीक है। तो फिर मेमोरी क्या करेगी, जब मैं एरे बना रहा हूँ तो ये ढूंढेगा मेमोरी में एक ऐसी जगह जो बहुत बड़ी हो और खाली हो, ताकि वहीं के वहीं मेरा एरे बन सके, ठीक है। तो यार ये इसकी एक लिमिटेशन है, लेकिन ये एक एडवांटेज भी होता है इसका कि आप सबको यार ये पता होना चाहिए। अब आप टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी पढ़ चुके हो, तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की अगर मैं बात करूं कि मान लो मैंने एरे फोर एरे का बना दिया, ठीक है, एक फोर साइज का, तो इसमें अगर मेरे को कोई भी एलिमेंट गेट करना होता है तो उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑर्डर ऑफ वन होती है, विच इज फैंटास्टिक. मतलब अगर मान लो for example for example array का साइज है हंड्रेड, ठीक है, मतलब हंड्रेड एलिमेंट स्टोर कर रखे हैं, और मुझे ए आर आर नाम है एरे का, मेरे को A R R of fifty seven निकालना है, तो इसमें यार ये नहीं करना होता मुझे कि पहले ए आर आर ऑफ जीरो को निकालो, फिर one two three fifty seven steps नहीं अपनाने पड़ते, एक सेकंड में एक ही ऑपरेशन में निकल जाता है A R R of fifty seven. तो इसलिए ऑर्डर ऑफ वन हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि क्योंकि हमारी मेमोरी इकट्ठा है ना, तो मेमोरी अगर इकट्ठा है तो हर मेमोरी में एक और बात, हर बाइट का यार एक यहाँ पे एड्रेस होता है, बहुत गंदे सा एड्रेस होता है यार, ठीक है, अजीब सा, मतलब ऐसा कुछ लिखा होगा एक्स फाइव हंड्रेड बी, अजीब अजीब सी चीज़ें लिखी होती है, ये समझ लो, ठीक है। तो सबका एक एड्रेस होता है, लेकिन जब इकट्ठी बाइट्स होती है तो उनके एड्रेस आगे आगे ही होते हैं कि अगर मान लो इसका एड्रेस है मेरा पाँच हज़ार, तो अगली बाइट का एड्रेस पाँच हज़ार एक होगा, ठीक है, एंड सो ऑन, ऐसे ऐसे करके ही होता है। तो क्योंकि हमारे एड्रेस एक साथ है तो ऑर्डर ऑफ वन में हम गेट कर सकते हैं एरे के अंदर। लेकिन अब एरे में एक परेशानी होती है हमारी कि अगर मेरे को कुछ एक और, अगर मैं लिमिटेशन की बात करूँ, ये लिमिटेशन नहीं है, ये तो लाइक एक अच्छी चीज़ है, स्टार बना देते हैं, this is a good thing, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि मुझको कुछ बीच में एलिमेंट इंसर्ट करना है, मुझे इंसर्ट इन बिटवीन, मुझे कोई ऐसा एलिमेंट इंसर्ट करना है, और मान लो मेरा एग्जिस्टिंग एरे कुछ ऐसा था कि अगर मैं बोलूँ एक दो तीन चार, तो मेरे पास ये ज़ीरोथ इंडेक्स है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, पांच साइज़ का मेरे को एक एरे दे रखा है। और कुछ ऐसा सीन है कि यहाँ पे चार एलिमेंट फिल हो रखे हैं मेरे, फाइव टेन फिफ्टीन ट्वेंटी। मैं चाहता हूँ कि यार मैं यहाँ पे इंसर्ट करूँ, मैं इस टेन की जगह इंसर्ट कर दूँ ट्वेल्व और बाकी एलिमेंट्स को शिफ्ट कर दूँ, मतलब मैं बीच में यहाँ पे ट्वेल्व को घुसेड़ूँ। तो उसमें प्रॉब्लम क्या होती है यार, उसमें प्रॉब्लम ये होती है कि मेरे को एक एक एलिमेंट पहले इसको यहाँ भेजना पड़ेगा, इसको यहाँ भेजना पड़ेगा, और कोई तरीका नहीं है, इसको यहाँ भेजना पड़ेगा और यहाँ पे ट्वेल्व रखना पड़ेगा। तो टेक्निकली स्पीकिंग जितने भी आगे के एलिमेंट है, ये तो पाँच साइज़ का एरे था, अगर मान लो पाँच हज़ार साइज़ का एरे होता तो मेरे को अगर मान लो थर्ड एलिमेंट में इंसर्ट करना होता कुछ, बचे हुए इतने सारे एलिमेंट्स को एक एक बार शिफ्ट करना होता, विच जिसमें जो हमारी इंसर्शन की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है एन साइज़ के एरे के लिए, वो ऑर्डर ऑफ एन बन जाती है, विच इज़ अ लिमिटेशन, ठीक है। तो ये कुछ arrays की दिक्कत है कि बार बार मेरे को कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट यहाँ करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी जो ये इसकी लिमिटेशन थी फिक्स साइज, अब इसको हमने इंप्रूव कर दिया था, किससे इंप्रूव तो नहीं बट एरे लिस्ट की मदद से हमने देखा यार यहाँ पे आराम से मैं सेट कर पाता हूँ चीज़ें, गेट कर लेता हूँ। एरे लिस्ट डायनामिक होती है तो ग्रो हो जाती है कि मान लो एरे लिस्ट मेरी ख़त्म हो गई साइज़ में तो आगे बढ़ जाएगी। लेकिन एक्चुअली में आपको पता है एरे लिस्ट में क्या होता है, आपको तब पता होगा जब आपने पिछला लेक्चर मेरा देखा होगा। एरे लिस्ट के अंदर कुछ ऐसा सीन होता है कि मान लो मैंने एक एरे लिस्ट बनाई तो वो एक्चुअली में एरे ही होता है, एक एरे ही होता है। अब मान लो मैंने उसमें एलिमेंट्स डाल दिए टेन नाइन फाइव फोर थ्री, फिर मैं चाहता हूँ कि मैं एक और एलिमेंट पीछे इंसर्ट करूँ, मान लो सिक्स, तो एरे लिस्ट क्या करता है, अगर जैसे ही मेरा साइज ख़त्म हो जाता है, जो भी उसका इनिशियल साइज होता है एक एरे का, वो जैसे ही ख़त्म हो जाता है तो ऐसा नहीं होता कि आगे बढ़ जाएगा साइज, नहीं, एरे लिस्ट अपने ओरिजिनल साइज से, अपने ओरिजिनल साइज से एक डबल का एक नया एरे क्रिएट करता है। तो कितना स्पेस वेस्ट हो रहा है। अगर मान लो एग्जिस्टिंगली हमारा एन साइज का एरे है तो वो एक टू एन साइज का एरे बनाएगा और फिर क्या करेगा, वो इन एग्जिस्टिंग एलिमेंट्स को कॉपी पेस्ट करेगा यहाँ पे।
ठीक है, और फिर जो भी नया एलिमेंट आएगा उसको इंसर्ट कर देगा। अगेन जैसे ही ये भर जाएगा तो इससे डबल साइज का एक एरे बना देगा। क्लियरली स्पेस के टर्म्स में, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी के टर्म्स में ये बहुत बेकार है। बार बार ऑर्डर ऑफ एन का स्पेस बार बार आए जा रहा है, आए जा रहा है, आए जा रहा है, एक नया एरे बन रहा है। चलो पहला वाला एरे उड़ भी रहा है लेकिन नया एरे बन रहा है। दूसरी बात हमारी यहाँ पे क्या होती है यार, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी ऑर्डर ऑफ एन में रहती है हमारी, ठीक है। क्यों? क्योंकि हर एक एलिमेंट को मान लो एल एन एलिमेंट से सबको कॉपी पेस्ट करना है एक एक करके, तो ये तो काफ़ी बड़ी लिमिटेशन बन गई एरे लिस्ट की। It is not at all time complexity friendly या स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी फ्रेंडली, ठीक है। तो ये सारी दिक्कतें आती है यार हमें एरे के अंदर, राइट। ये सारी हमारी दिक्कतें आती है अपने इस प्यारे से डेटा स्ट्रक्चर एरे, लेकिन बड़ा कन्वीनियंट होता है फिर भी हमारे लिए एरे इन चीज़ों के लिए, इन उसमें। अब आज जो हम चीज़ कर पढ़ने वाले हैं यार वो है linked list. Linked list में क्या होता है, अगर मान लो मेरे को आ, क्या कहते हैं यहाँ पे लिखा देखो arrays need for a new linear data structure. अगर कोई ऐसा मेरे को वो मिल पाए डेटा स्ट्रक्चर जिसमें मान लो मेरे पास कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं, पहला एलिमेंट है फाइव, ठीक है, इसको मैं दूसरे तरीके से आपको बना के दिखाऊंगा। फिर दूसरा एलिमेंट है यार वन, फिर तीसरा एलिमेंट है टेन, चौथा एलिमेंट है फोर, पांचवा एलिमेंट है टू। मैं ऐसे पांच साइज़ का एक नया डेटा स्ट्रक्चर बनाना चाहता हूँ, एक नया डेटा स्ट्रक्चर बनाना चाहता हूँ जो कि एरे नहीं है। अब ये इसमें एक ऐसी प्रॉपर्टी हो कि ये जितने भी एलिमेंट्स हैं मेरे linked list में क्या होता है, जितने भी एलिमेंट्स हैं उनका एड्रेस एक साथ नहीं होता। अगर ये एक एरे होता तो इन सबका एड्रेस एक साथ होता, मतलब कंटिन्यूस मेमोरी में होते हैं। ये एक ऐसा डेटा स्ट्रक्चर है कि हो सकता है, हो सकता है क्या होता ही है, मेमोरी अगर मैं बनाऊँ मान लो, ठीक है, वापस से अगर हम अपनी यहाँ पे अच्छी सी यार मेमोरी बनाने की कोशिश करते हैं यार, मान लो ये हमारी यार मेमोरी है और मैं चाहता हूँ यार ऐसा डेटा स्ट्रक्चर बन जाए, ऐसा डेटा स्ट्रक्चर बन जाए कि पहला एलिमेंट यहाँ स्टोर हो, दूसरा एलिमेंट यहाँ स्टोर हो, तीसरा एलिमेंट यहाँ स्टोर हो, चौथा एलिमेंट यहाँ स्टोर हो, ऐसे ऐसे करके चीज़ें हो हमारी, ठीक है। एक बार एक चार वाला बना देते हैं, राइट। पर आप बोलोगे पर ये आपस में किसी एक रिश्ते से लिंक्ड हो, ठीक है। इस इस चीज़ को करने के लिए हमें linked list का इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है। और इसके लिए आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग आनी चाहिए। तो एक बार सबसे पहले तो यार अपना ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा अपना ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग यार हम क्या कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। और इसमें एक ही चीज़ आपको रिवाइज करनी पड़ेगी, which is user defined data type. बताऊंगा अभी linked list क्या होती है, थोड़ा सा सब्र करो, इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि। तो यहाँ पे हम सीधा जानते हैं, हमें बस अपनी अगर सेम क्लास में लिखना होता था तो हम ऐसे लिखते थे, मेन के बाहर पब्लिक स्टैटिक लिख देते थे एक तो, और क्लास कोई भी हम क्लास लिख देंगे। अब यहाँ पे हम क्लास लिखेंगे Node, मैं समझाऊंगा अभी Node क्या होता है, बट एक बार के लिए समझ जाओ। फिर हम यहाँ पे लिखते थे यार इंट फ्लोट डबल, ये सारी की सारी चीज़ें, और डॉट ऑपरेटर से उसका यूज़ करते थे। मान लो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ इंट डेटा, फिर मैं लिखता हूँ फ्लोट नहीं डबल इसमें जावा में, ठीक है, डबल कुछ और मान लो डबल एज, डबल परसेंटेज, हमने स्टूडेंट क्लास स्टूडेंट देखी थी हमने। फिर हमने देखा था स्ट्रिंग नेम कैपिटल एस में, ये सारी चीज़ें। तो यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप क्या होता था, एक ही ऑब्जेक्ट में तीन अलग अलग एट्रीब्यूट्स को मैं यहाँ पे रख सकता था। इसी प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके हम linked list को क्रिएट करेंगे। एक्चुअली दरअसल linked list में होता क्या है, यहाँ पे आ जाते हैं यार इंट्रोडक्शन टू linked list. अब मान लो मुझे पांच एलिमेंट्स को स्टोर करना है linked list में। पहला भाई मान लेते हैं हम यहाँ पे नंबर ले लेते हैं यार फाइव थ्री नाइन एट सिक्सटीन, कुछ भी नंबर ले रहा हूँ, मेरे को linked list के अंदर स्टोर करना है। तो मैं अपना खुद का सबसे पहले तो एक डेटा टाइप बनाता हूँ। यहाँ मैं इसको आप बोलोगे ना ये सारे इंटीजर्स हैं, तो क्या मुझे इंटीजर डेटा टाइप बनाना है यार? नहीं, आप एक खुद का डेटा टाइप बनाओगे। अब उस खुद के डेटा टाइप में क्या होगा, कुछ ऐसा दिखेगा वो डेटा टाइप, ठीक है, कुछ यार ऐसा दिखेगा डेटा टाइप। आपको समझाता हूँ इसमें मैं करने क्या वाला हूँ, बट एक बार इसको थोड़ा सा मस्त बना देते हैं ना यार, कॉपी कर देता हूँ और आपको समझाता हूँ। ठीक है, अब आप देखो कि जो खुद का डेटा टाइप है इसमें हम दो मेंबर्स रख रहे हैं। तो मैं एक नई क्लास बनाऊंगा और उस क्लास का नाम यूजुअली मैं Node रखता हूँ। मैं कहता हूँ कि linked list के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो नोड्स हैं। दिस इज़ अ Node, ये भी एक Node है, ये भी एक Node है, ये भी एक Node है, N O D E Node. ठीक है, हर एक Node के अंदर दो एट्रीब्यूट्स होगी। पहला उसका डेटा, जैसे अगर इंटीजर हमें स्टोर करने हैं तो यहाँ पे हमारा डेटा स्टोर होगा, जैसे फाइव थ्री नाइन एट सिक्सटीन। ठीक है, ये होगा हमारा इंट डेटा टाइप का ऑफ कोर्स पहला मेंबर। और जिसका दूसरा मेंबर है ये बहुत स्पेशल चीज़ होगी, यहाँ पे मैं स्टोर करूंगा अगले वाले का। ये नोड्स है ना, जैसे ये पूरा एक Node है, ये एक Node है, ये एक Node है, मैंने बना तो दिए बहुत सारे Node, इनको स्टोर भी कर दिया, लेकिन आपस में मेरे को इनको लिंक कराना बहुत ज़रूरी है, तभी तो एक चीज़ बन जाएगी। जैसे एरे में सारे एलिमेंट्स किस सेंस में लिंक्ड होते हैं कि उनका एड्रेस एक साथ होता है, ठीक है, और फिर इंडेक्स के साथ लिंक्ड होते हो। अब मेरे को लिंक कराने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो इसका सेकंड मेंबर है उसमें मैं इस अगले Node का, which is the next node मैं कहता हूँ, ये इसके लिए नेक्स्ट है, इस पूरे का एड्रेस यहाँ पे मैं स्टोर करता हूँ, इस पूरी चीज़ का एड्रेस यहाँ पे मैं स्टोर करता हूँ। अब क्योंकि मैंने आपको बताया हर एक इंटीजर डेटा टाइप का, हर एक चीज़ का, इवन एरे का, हर चीज़ का मेमोरी के अंदर हमें एक एड्रेस होता है, हमेशा होता है। तो एक बारी के लिए मान लेते हैं कि इसका एड्रेस है मेरा एक्स फाइव हंड्रेड, इसका एड्रेस है मेरा एक्स फाइव फिफ्टी फाइव, कुछ भी बना रहा हूँ मैं ऐसे, इसका एड्रेस है मेरा वाई सिक्स हंड्रेड। ऐसा होता नहीं है, अजीब सा नाम होता है, बहुत ही अजीब व गरीब नाम होता है, मैं थोड़ा सा अच्छा नाम दे रहा हूँ फिर भी, ठीक है। इसका एड्रेस है मेरा एक्स सेवन हंड्रेड, इसका एड्रेस है मेरा वाई फाइव फोर फोर्टी, कुछ भी मैं ऐसे ही नाम दे रहा हूँ, कुछ भी एड्रेसेस है।
तो होता क्या है, पहले Node में जो सेकंड डेटा टाइप है it will contain its address, जो हमारा नेक्स्ट Node है उसका एड्रेस यहाँ पे कंटेन्ड होगा। तो यहाँ पे एक्चुअली में ये लिखा होगा सेकंड वाले का एड्रेस, समझा रहा हूँ एक बार के लिए समझना। सेकंड Node के अंदर जैसे आप समझ सकते हो अगले वाले का एड्रेस स्टोर होगा, थर्ड के अंदर ये अगले वाले का एड्रेस स्टोर होगा एक सेवन हंड्रेड, फोर्थ के अंदर यहाँ पे एड्रेस स्टोर होगा हमारा एक्स वाई फोर फोर्टी, ठीक है, वाई फोर फोर्टी। और जो लास्ट Node होगा उसके अंदर जो एड्रेस स्टोर होगा वो किसी चीज़ का एड्रेस स्टोर नहीं होगा, तो उसको हम नल बोलते हैं। नल भी समझाऊंगा अभी आपको एक मिनट में। नल, ये नल हमने यार एक जगह पढ़ रखा था, आपको थोड़ा सा अगर याद हो, जब मैंने स्टूडेंट की क्लास बनाई थी, जब मैंने क्लास स्टूडेंट बनाई थी तो यहाँ पे मैंने स्ट्रिंग नेम दिया था, स्ट्रिंग नेम, फिर मैंने दिया था इंट रोल नंबर, फिर मैंने डबल में भी एक चीज़ दी थी। मैंने आपको एक चीज़ दिखाया था कि जब मैं डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ प्रिंट कर रहा था, अगर आपको थोड़ा सा याद हो, तो इंट की डिफ़ॉल्ट वैल्यू ज़ीरो होती है, डबल की ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो और स्ट्रिंग की नल आ रही थी, ठीक है। सिमिलरली ये जो हम यूज़र डिफाइंड पूरा Node बनाएंगे तो इसमें भी यहाँ पे हम इसकी जो वो वैल्यू होगी वो इन जनरल नल होती है, बट यहाँ पे हम नल दे देंगे, यानी कि ये किसी भी चीज़ को पॉइंट नहीं कर रहा, ठीक है। अब पॉइंट करने का क्या मतलब, इस तरीके से ये इससे लिंक्ड है, ये इससे लिंक्ड है, ये इससे लिंक्ड है, ये इससे लिंक्ड है। क्योंकि पहले एलिमेंट के पास दूसरे वाले Node का एड्रेस पड़ा है तो मैं सीधा इस पे जा सकता हूँ। अब इसके पास थर्ड वाले का एड्रेस पड़ा है तो मैं अगर मेरे पास ये है तो मैं इसको भी एक्सेस कर सकता हूँ, अगर मेरे पास ये है तो मैं इसको भी एक्सेस कर सकता हूँ, अगर मेरे पास ये है तो मैं इसको भी पूरे को एक्सेस कर सकता हूँ। एड्रेस अगर हमारे पास हो तो हम उस वेरिएबल को एक्सेस कर सकते हैं। तो कहने का ये मतलब है कि अगर मेरे पास पहला अपना मेंबर हो linked list का एलिमेंट हो पहला, तो मैं सबको एक्सेस कर सकता हूँ अगर आपस में सब लिंक्ड है तो, ठीक है। एक और चीज़, इस पहले वाले को हम बोलते हैं यार अपना head, this is known as the head of link list. और मैं अपने लास्ट मेंबर को यूजुअली बोलता हूँ अपना tail of the link list. तो जो पहला एलिमेंट है उसको हम बोलते हैं हेड, लास्ट वाले को मैं बोलता हूँ टेल। अगर मेरे पास हेड पड़ा है, मेरे पास पूरी की पूरी लिस्ट पड़ी है। अब सवाल यार ये आता है कि जैसे मुझे ये तो पता लग गया कि ये इंट डेटा टाइप का है, ये किस डेटा टाइप का है, इसका डेटा टाइप क्या होगा? तो कमाल की बात यह है कि इसका डेटा टाइप Node ही होगा Java के अंदर, ठीक है। C++ में थोड़ा सा पॉइंटर आ जाता है, लेकिन यहाँ पे हमारा Node डेटा टाइप ही होगा।
अब मैं इसका आपको ना एक बार मतलब समझाता हूँ कि मैं आपको कहना क्या चाह रहा हूँ। अगर आपको थोड़ा सा याद है, एक बार हम कोड करने पे आ जाते हैं और थोड़ा क्लासेस को देखते हैं। ठीक है, इधर आ जाइए, हमने ये लास्ट टाइम बनाया था, ये देखो स्टूडेंट क्लास, ठीक है, यहाँ पे हमने स्टूडेंट क्लास बनाई थी, ये स्ट्रिंग नेम सारी की सारी चीज़ें, फिर हमने कंस्ट्रक्टर मतलब कंस्ट्रक्टर बनाया था, बहुत सारी चीज़ें देखी थी, राइट। अब यहाँ पे अगर मैंने आपसे ये बोला था कि मैं एक स्टूडेंट बना देता हूँ, सबसे पहले एक काम करते हैं, एक नई फाइल बनाते हैं ताकि कन्फ्यूजन ना हो। पहले तो एक नया पैकेज बना दो अपना, जिसका आप नाम रख देते हैं यार linked list, ठीक है, बन गया पैकेज। इसके अंदर आप एक काम करो, एक नई फाइल बना लो जिसका हम नाम रख देते हैं बेसिक्स, ठीक है, and basics L L dot Java. आ जाते हैं यार यहाँ पे मैंने एक नया डेटा टाइप बना दिया है बिल्कुल, और कुछ कुछ चीज़ें करते हैं पी एस वी एम, और यहाँ पे एक डेटा टाइप बना के दिखाता हूँ मैं आपको, जिसका मैं नाम रख देता हूँ पब्लिक, ठीक है, स्टैटिक class Node. मैं ऐसा डेटा टाइप चाहता हूँ जिसमें दो प्रॉपर्टीज हो। पहली प्रॉपर्टी इंट डेटा, मैं इसको डेटा बोल रहा हूँ क्यों, इसका मतलब जो भी इस Node का एक्चुअली में डेटा है, जैसे यहाँ पे आओ तो इसका फाइव है डेटा, इस Node का थ्री है, इसका नाइन है, इसका एट है, सिक्सटीन है, तो इसको मेरे को इंटीजर में स्टोर करना है, ठीक है, तो इसलिए मैं इंट डेटा। अब दूसरी चीज़ बनाने से पहले अभी के लिए मैं सिर्फ इंट डेटा रखता हूँ, यहाँ पे एक भी रख सकते हैं। मान लो मैं मेन में आके एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, ऐसे बनाते हैं ना ऑब्जेक्ट, सबसे पहले अपना डेटा टाइप का नाम लिखो, Node लिखा, फिर अपने ऑब्जेक्ट का नाम लिखो, मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, Node एक्स लिख देता हूँ, जैसे इंट एक्स होता है is equal to new node, ऐसे करता था मैं, ठीक है। और हम कंस्ट्रक्टर्स भी बना सकते हैं, बाय the way बनाएंगे वो भी चीज़ें सारी की सारी इस क्लास के अंदर। बट यहाँ देखिए ये बन गया। अब अगर मैं डायरेक्टली, मैंने आपको दिखाया था कि अगर मैं प्रिंट करने की कोशिश करूँ, सबसे पहले तो अगर मैं एक्स डॉट डेटा प्रिंट करूँ तो इसका डिफ़ॉल्ट वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू जो कि ज़ीरो है, देखो ज़ीरो प्रिंट हो गया। लेकिन अगर मैं सिर्फ एक्स प्रिंट करता था तो कुछ अजीबोगरीब चीज़ आती थी। देखो रन करो, ये देखो क्या आ गया है। सबसे पहले तो हमारे पैकेज का नाम आ गया, फिर हमारी फाइल का नाम आ गया बेसिक्स एल एल, फिर ये अजीब सी चीज़ आ गई dollar node at the rate something something, ठीक है। अगर मैं वापस रन करूंगा तो क्या अलग चीज़ आएगी, देखते हैं एक बार। अभी के लिए तो वही आ रही है, ठीक है। तो ये क्या है, ये बड़ी अजीब सी चीज़ लग रही है मुझे, ये समझ से परे है थोड़ी सी। अब इसको अगर आप एक बारी के लिए इसका एड्रेस समझ लो, समझ लो की बात कर रहा हूं मैं, मान मत लो, ठीक है। यहाँ पे होता क्या है, अगर मैं चाहता हूं कि मेरे पास दूसरा ऐसा डेटा टाइप आए, क्योंकि ये जो दूसरी चीज़ है मैं चाहता हूं ये ऐसा हो जो अगले वाले का एड्रेस कंटेन करे पूरा का पूरा, तो मैं इसका डेटा टाइप Java के अंदर Node बनाता हूं। यही सेम चीज़ यस यस के अंदर आ सकता है। अब मैं इसका नाम रख देता हूं Node नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या डिनोट कर रहा है कि जो मेरा एक Node है जिसके अंदर दो प्रॉपर्टीज है, खुद का डेटा और अगले का नेक्स्ट, अगले का एड्रेस भी स्टोर्ड हो, ठीक है। अब एक चीज़ देखना, अगर मैं कुछ प्रिंट करा के देखूं यहाँ पे एक्स डॉट नेक्स्ट अगर मैं प्रिंट कर दूं तो क्या आंसर आएगा, चलिए देखते हैं।
नल आ जाएगा आंसर, ठीक है, नल, क्योंकि अभी तक कोई हमने एड्रेस यहाँ पे सेट नहीं कर रखा है, ठीक है। और अगर मैं डेटा करूँ तो मेरा आंसर आ जाता है ज़ीरो, ठीक है। तो ये वर्क करता है। अब ये यार सोचने में थोड़ा सा अजीब लग रहा है, C++ में अगर मैं आपको ये समझा रहा होता तो थोड़ा ज़्यादा I would say logical लगता सोचने में, क्योंकि पॉइंटर्स आते हैं वहाँ पे और एड्रेस की बातें होती है। लेकिन ये जो Node नेक्स्ट है ना, जो Node की ही एक प्रॉपर्टी है, Node नेक्स्ट बेसिकली अगले वाले का एक्चुअल, अगर मैं बताऊँ एक्चुअली में वो अगले वाले का पूरा का पूरा एड्रेस कंटेन करता है, पूरा वो Node ही कंटेन कर रहा है टेक्निकली स्पीकिंग, ठीक है। ये आप एक बार के लिए समझो कि this is the value and this is the address of next node. अभी मैंने इसमें नेक्स्ट दिया नहीं है ऑल्दो, ठीक है। अब एक बेसिक सी आपके सामने मैं linked list बना के दिखाता हूँ, आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा। मैं एक तो पांच नोड्स बना देता हूँ। सबसे पहला मैं Node बना रहा हूँ, ये Node एक्स बना दिया। और इनफैक्ट एक काम करते हैं, यहाँ पे हम सबसे पहले कंस्ट्रक्टर बना देते हैं। आप सब जानते हो कंस्ट्रक्टर क्या होता है। मैं यही यहाँ पे Node लिखता हूँ, ये काम करता हूँ, ठीक है, और यहाँ से मैं सारी की सारी चीज़ें कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप सिंपल एक काम करो, मैं चाहता हूँ कंस्ट्रक्टर ऐसा हो कि दिस वो रिसीव करे एक वैल्यू को इंट डेटा, और मैं लिखूँ फिर this dot data is equal to data, ठीक है। ये चीज़ नहीं पढ़ रखी तो प्लीज़ पढ़ के आओ। अब यहाँ पे कंस्ट्रक्टर दे देते हैं, हम डायरेक्ट वैल्यू दे रहे हैं। जैसे मैंने पहले की वैल्यू फाइव दी, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं ऐसे पांच नोड्स बना देता हूँ, A B C D E नाम। पहला Node दे दिया फाइव का, फिर मैं का कंप्यूटर ये देखो पांच बार कॉपी पेस्ट करते हैं, अगला Node बना देते हैं बी, अगला Node बना देते हैं सी, अगला Node बना देते हैं डी, फिर अगला Node बना देते हैं ई। अगले में मैं वैल्यू दे देता हूँ यार अपनी थ्री, फिर अगले में दे देता हूँ वैल्यू नाइन, अगले में दे देता हूँ वैल्यू एट, अगले में दे देता हूँ वैल्यू, मैंने यहाँ पे सिक्सटीन लिखा है ना, हाँ मैं वैल्यू दे देता हूँ यार यहाँ पे सिक्सटीन, ठीक है। अच्छा एक और चीज़, अगर आप बार बार ये अजीब सी चीज़ें हटाना चाहते हो, कई बार परेशानी होती है, तो डिसेबल कर दिया करो, disable hints for method node, ठीक है, या डिसेबल हिंट्स, ठीक है, सब हट जाएगा, ठीक है, आप ये भी कर सकते हो। अब ये देखिए मैंने पांच नोड्स तो बना दिए, लेकिन ये आपस में लिंक्ड नहीं है, ठीक है। मतलब अगर मेरे को इसकी वो दे रखी हो इस Node के बारे में इंफॉर्मेशन, तो मैं अगले वो को नहीं निकाल सकता। अब इनको लिंक कैसे करें आपस में? लिंक मैं ये चाहता हूँ कि मेरी कुछ ऐसे बनी लिस्ट, फाइव, फिर बने मेरा यहाँ पे थ्री, फिर थ्री कनेक्टेड हो मेरा नाइन से, नाइन कनेक्टेड हो मेरा एट से, और एट कनेक्टेड हो मेरा सिक्सटीन से, ठीक है। तो इसके लिए सिंपल एक काम करना होता है, फाइव वाली Node का नाम है हमारा ए, तो मेरे को बस एक चीज़ ये लिखनी है ए। अब ए डॉट करूंगा तो दो चीज़ें आ जाएगी, डेटा और नेक्स्ट। देखो डेटा और नेक्स्ट, अब मैं करूंगा नेक्स्ट, तो मैं लिखूंगा A dot next is equal to B.
समझना इसका बात, इसका सिंपल मतलब है कि Node ए जो अभी के लिए जिसका देखो डेटा क्या था, फाइव था। अब समझना इस बात को, Node ए में जब मैंने पाँच डाला इसका डेटा फाइव था एंड बाय डिफॉल्ट इसका जो एड्रेस था यानी कि नेक्स्ट था उसकी वैल्यू थी नल, लेकिन अब मैंने इसके नेक्स्ट को पुट कर दिया बी के बराबर, ठीक है। इसका सिंपल मीनिंग है बी पे मैंने इसको लिंक कर दिया, बी के एड्रेस को नेक्स्ट में डाल दिया। देखने में अजीब लग रहा है लेकिन काम ऐसे ही करता है। इसका प्रूफ दिखाता हूँ आपको। अगर मैं सबसे पहले प्रिंट करूँ साउट ए डॉट नेक्स्ट, मतलब इसका एड्रेस प्रिंट कराना चाह रहा हूँ जो अगले वाले का जो इसमें स्टोर्ड है, और इसके अब अगर मैं प्रिंट कराऊँ साउट ए डॉट नेक्स्ट, ठीक है, तो दोनों में डिफरेंसेस देखना। पहले वाला तो नल आएगा, दूसरा वाला अजीब सा आएगा। देखिए पहला आ गया नल और दूसरा आ गया कुछ अजीब सी चीज़, link list basics node two F ninety two E zero F four, ठीक है। एक बार इसको हम कॉपी कर लेते हैं ताकि हमें याद रहे कि इसी की बात हो रही है। कमेंट कर लेते हैं और यहाँ पे ये लो, ये क्या आ गया यार मेरा, ये इसका आंसर आया इनफैक्ट, ठीक है, ये आया मेरा इसका आंसर। मतलब जब मैंने इसको प्रिंट किया है तो ये आया, और जब मैं इसको प्रिंट कर रहा था बाय डिफॉल्ट नल स्टोर्ड था उसके नेक्स्ट वाले प्रॉपर्टी में। अच्छा, अब एक काम करते हैं, हम कर देते हैं साउट बी। अब मैं बी को प्रिंट कर देता हूँ सिर्फ नॉर्मली, जो बी है वो मेरा ये है, बी का डेटा प्रिंट नहीं कर रहा, बी का नेक्स्ट प्रिंट नहीं कर रहा, बी प्रिंट कर रहा हूँ। अब देखते हैं ये क्या आंसर आएगा यार। अगर ये दोनों सेम आ रहे हैं इसका मतलब कुछ कुछ चीज़ें हो रही है। बिल्कुल ये देखो सेम आ रहे हैं दोनों यार, two F ninety two E F four F four, ठीक है। और एज अ प्रूफ मैं आपको दिखाता हूँ सारे सेम नहीं आते। अगर मैं यहाँ पे सी का एड्रेस प्रिंट करूँगा तो वो ये नहीं आएगा, ठीक है। इवन ए का भी एड्रेस प्रिंट कर देते हैं पहले, मतलब पूरे ए को अगर मैं प्रिंट करूँ तो देखना क्या आएगा। तो देखो सबसे पहले तो ये प्रिंट हो रहा है, नल प्रिंट हो रहा है, ठीक है, उसको इग्नोर करो। फिर हमारा ए प्रिंट हो रहा है, तो देखो ए में क्या आ रहा है यार हमारा basic L L node at the rate, इसको हटाओ यार, इसकी जरूरत नहीं है अब। ये देखो two F ninety two E F four, फिर अगला आ रहा है twenty eight A four one eight, फिर अगला देखो ये जो है और जो ये है, ये डिट्टो सेम है, इनमें कोई फर्क नहीं है, लेकिन पहला और चौथा अलग है। ये देखो बिल्कुल ही अलग है, ठीक है, क्योंकि जो ये चीज़ है मेरी, जो मेरा यहाँ से उठाते हैं ना, ये तो पैकेज और क्लास का नाम है, तो ये देखो कमांड सी, ये इधर ये आ रहा है, फिर आप देखोगे कमांड सी, यहाँ से मैं आपको कुछ सिखाना चाहता हूँ, प्लीज़ यार थोड़ा सा बना के रखना, बीच में छोड़ के मत जाना। ये ऐसे टॉपिक्स यार बच्चे छोड़ देते हैं और यहाँ के बाद कोडिंग छोड़ देते हैं करना। जावा में तो आसान है इसलिए मत जाना, C++ में तो दिक्कत है। तो ये देखो ये अलग है, ये दोनों सेम है बिल्कुल, ये और ये डिट्टो सेम है हमारे। इससे हमें ये पता लग रहा है जो बी की लोकेशन है, और जब मैंने ए डॉट नेक्स्ट किया, क्योंकि ए डॉट नेक्स्ट का सिंपल मतलब था कि बी का एड्रेस यहाँ पे स्टोर कर दो, इसको एक बारी के लिए यार आप एड्रेस ही समझो यहाँ पे, ठीक है।
तो जब मैंने ए का नेक्स्ट का एड्रेस प्रिंट किया और बी का एड्रेस वो बिल्कुल सेम है। क्यों? क्योंकि मैंने ए के नेक्स्ट के अंदर बी का एड्रेस डाल दिया था। तो इनफैक्ट बिना बी के प्रिंट करे, अब जैसे ये चीज़ें तो मेरे को समझ आ गई, ठीक है, इनको एक बार हम ये कर देते हैं, कमेंट आउट और हटा ही देते हैं, ठीक है, ये सब हमने देख लिया, और इसको भी हम एक बार के लिए कमेंट कर देते हैं। अब एक बात देखना, मैंने किया ए डॉट नेक्स्ट बी, अब बिना बी को यूज़ करे मैं बी के डेटा को आपके सामने प्रिंट करके दिखाऊंगा। एक तरीका तो ये है, अगर मैं चाहता हूँ मैं थ्री को प्रिंट करूँ तो एक तरीका ये है मैं लिखूँ बी डॉट डेटा, ठीक है, ऑफकोर्स इसमें तो आंसर आएगा ही, देखो आ गया थ्री आ गया आंसर। लेकिन अब मैं अगर मान लो मेरे को बी नहीं दे रखा, लेकिन मैंने ए को कनेक्ट कर दिया बी से, A dot next is equal to B का मतलब था मैंने ये जोड़ दी, ठीक है, अभी के लिए ये हटाते हैं, ये जुड़े हुए नहीं है बाकी चीज़ें, ठीक है। पहले ऐसा था और जैसे ही मैंने ए डॉट नेक्स्ट को बी किया तो कुछ ऐसा सीन बन गया कि कुछ ऐसा सीन बन गया कि फाइव और थ्री आपस में अब कनेक्टेड है, ठीक है। अब देखो जब मैं अगर बी डॉट डेटा नहीं, मेरे को बी का डेटा प्रिंट करना है यूजिंग ए, तो देखो मैं कैसे करूँगा। अगर मैं लिखता हूँ ए डॉट नेक्स्ट तो इसका मतलब ये है देखो बी, फिर इसके बाद अगर मैं करता हूँ डॉट डेटा तो देखना थ्री प्रिंट होगा, देखो थ्री प्रिंट हो गया। जबकि अगर सिर्फ ए डॉट डेटा प्रिंट करूँ तो फाइव प्रिंट हो जाएगा, तो देखो फाइव प्रिंट हो गया। I hope आपको थोड़ी थोड़ी चीज़ें यहाँ पे समझ आ रही होगी कि हम क्या कर रहे हैं, ये जो Node क्लास बनाई है इसका मीनिंग क्या है, इस कनेक्शन हम बना कैसे रहे हैं, ठीक है। अब अगर आपको पूरी linked list कनेक्ट करनी है आपस में यार, तो आप ये काम करोगे। अब आप चाहते हो कि ये जो सी है ये बी से कनेक्टेड हो, तो आप लिखोगे बी के नेक्स्ट में यार सी को डाल दो, फिर आप लिखोगे सी के नेक्स्ट में यार डी को डाल दो, और डी के नेक्स्ट में यार आप डाल दो ई को। तो ये करने से सारी linked list अब आपस में क्या हो चुकी है यार, मेरी कनेक्ट हो चुकी है और एक linked list बन चुकी है पूरी की पूरी, ठीक है। देखो दिखाता हूँ, जैसे ही मैंने बी डॉट नेक्स्ट सी किया तो क्या हुआ, थ्री से नाइन कनेक्ट हो गया मेरा। फिर जब मैंने सी डॉट नेक्स्ट डी किया तो नाइन और एट भी आपस में कनेक्ट हो गए, ठीक है, इनके एड्रेसेस बेसिकली, ठीक है। और जैसे ही मैंने डी डॉट नेक्स्ट ई किया थोड़ा ऐसा हो गया, थोड़ा बोरिंग लग रहा होगा यार, मैं जानता हूँ, मेरे को भी लगता था अपने टाइम पे, लेकिन बने रहो, बार बार बोल रहा हूँ। अब फाइनली मेरी linked list यार कनेक्ट हो चुकी है, ठीक है। और मैं सिर्फ और सिर्फ अपने हेड को यूज़ करके, हेड क्या होता है मेरा पहला एलिमेंट, यानी कि इस, इस केस में ए, ए को यूज़ करके अब मैं सबको एक्सेस कर सकता हूँ, सबको एक्सेस कर सकता हूँ। पहला दूसरे से कनेक्टेड है, दूसरा तीसरे से, तो टेक्निकली मैं सबको एक्सेस कर सकता हूँ after making these connections. This is यार your link list. I hope आपको चीज़ समझ आ रही होगी। इस class Node से ही हम यार अब आगे वाली चीज़ों को कंटिन्यू करते हैं, आगे बढ़ते हैं लेक्चर में। अब सबसे पहली बात यार, जो linked list है क्या ये ओवरकम करती है arrays की limitations को? यस, कुछ हद तक करती है, बट कुछ हद तक ये बेकार भी होती है काफ़ी सारी चीज़ें। अब पहली चीज़, जब मैंने यार यहाँ पे नोड्स बनाए थे, मान लो हमने ये नोड्स बना रखे हैं फाइव, अब, अब इसके आगे एड्रेस भी होगा यार, वो मैं बना नहीं रहा हूँ, चलो बना देते हैं यार।
ये है फाइव, इसके आगे कुछ एड्रेस छोड़ो, एड्रेस लिखने में अजीब लगेगा, ठीक है। ये है फाइव, अगला है थ्री, अगला है सिक्स, कुछ भी लिख रहा हूँ मैं, एट, नाइन, पांच नोड्स बना रहा हूँ। मैंने क्या किया, जैसे ही मैं ये लिख रहा हूँ इसका मतलब क्या है, थ्री का एड्रेस मैंने यहाँ पे डाल दिया, फिर मैं इसको भी कनेक्ट कर रहा हूँ, इसको भी कनेक्ट कर रहा हूँ, इसको भी कनेक्ट कर रहा हूँ। इनमें बेनिफिट पता है क्या यार, इन सबके एड्रेसेस ज़रूरी नहीं है कि एक साथ हो। यही मेन एडवांटेज है कि इन सबके एड्रेसेस अलग अलग लोकेशंस पे हो सकते हैं और फिर भी इसका इस्तेमाल करके हम इसको अचीव कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि एड्रेस मैं स्टोर कर रहा हूँ। मैं देखो linked list की सबसे बड़ी प्रॉब्लम भी ये है कि यहाँ पे इंट नहीं बन रहा, सिर्फ एक एक Node बन रहा है जो कि एक तो इंटीजर वैल्यू ले रहा है और अगले वाले का एड्रेस भी स्टोर कर रहा है। तो मेमोरी यहाँ पे दो गुना ज़्यादा खर्च हो रही है एक्स्ट्रा, ये ड्रॉबैक है एक, ठीक है। लेकिन उस मदद से होता क्या है कि all of these things can be stored anywhere, कि पाँच मेरा यहाँ स्टोर हो गया मेमोरी में, फिर यहाँ पे मेरा थ्री स्टोर हो गया, यहाँ पे मेरा सिक्स स्टोर हो गया, यहाँ पे एट स्टोर हो गया, यहाँ पे नाइन स्टोर हो गया, क्योंकि एड्रेस आपस में लिंक्ड है तो ज़रूरी नहीं है कि कितने भी स्टोर हो। अच्छा, इसमें बेनिफिट पता है क्या है, अगर मेरे को अब इंसर्शन करनी हुई, अगर मेरे को अब इंसर्शन करनी हुई, ठीक है, तो सिंपली यार मैं बिना आगे के एलिमेंट्स को कॉपी पेस्ट करे, क्योंकि एरे में क्या पंगा होता था कि सारे एलिमेंट्स को खिसकाना पड़ता था मेरे को, यहाँ पे कुछ नहीं करना आपको। मान लेते हैं इंसर्शन के अंदर मेरे को एक Node, ये मैं इंडेक्स दे देता हूँ, एक तो linked list के इंडेक्स जीरो वन टू थ्री फोर, यूजुअली हर जगह इंडेक्सेस जो होते हैं वो जीरो से शुरू करते हैं। ये linked list के टेक्निकली इंडेक्स है। मैं चाहता हूँ कि यार मैं अपने सेकंड इंडेक्स पे, अपने सेकंड इंडेक्स पे एक नया Node इंसर्ट करूँ टेन डेटा के साथ, ठीक है। तो ये बड़े आराम से हो जाएगा यार। ये कैसे होगा इंसर्ट, ये ऐसे होगा इंसर्ट, ये देखो इसको कॉपी करते हैं आपको दिखाता हूँ। ये इसमें मज़ा होता है कि हम सिंपली एक काम कर सकते हैं। सबसे पहले हम एक नया Node ही बनाएंगे जिसमें हम टेन डालेंगे, उसका कुछ ना कुछ एड्रेस होगा, ठीक है। फिर यहाँ पे हम सिंपल दो स्टेप्स अपनाने वाले हैं। पहला स्टेप हम यहाँ पे सिंपल सा क्या करेंगे, टेन के नेक्स्ट में, मतलब टेन के अंदर भी हम इसका एड्रेस डाल देंगे जो कि है हमारा ये चीज़ है जो अभी सेकंड पे पड़ा है। हम ये चाहते हैं कि हमारी linked list कुछ ऐसी बने, फाइव थ्री, फिर यहाँ पे टेन, फिर सिक्स एट और नाइन, कुछ ऐसी बने। हम बीच में इसको टेन को यहाँ पे घुसेड़ना चाहते हैं। तो सिंपल आप क्या, सबसे पहला काम होता है एक नया Node बना दिया टेन, उस टेन के अंदर भी सिक्स का एड्रेस डाल दिया। अब देखो थ्री के अंदर भी सिक्स का एड्रेस है, टेन के अंदर भी सिक्स का एड्रेस है। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम इस कनेक्शन को तोड़ देंगे यार, इस कनेक्शन को तोड़ देंगे, मतलब थ्री के अंदर सिक्स का एड्रेस अब नहीं डालेंगे, अब हम थ्री के अंदर डाल देंगे टेन का एड्रेस। तो आप देख सकते हो linked list बन गई। ये लो, ये ऐसे दिख रही है बट सीधी है एक तरीके से, ठीक है। तो देखो बन गई linked list. तो कितना आसान इंसर्शन है। क्या हमें इसका, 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 इन तीनों के बारे में कुछ भी चेंज करने की जरूरत पड़ी? एक बात बताओ ना।
जो इसका पहले एड्रेस था अभी भी वही एड्रेस है, जो इसका पहले एड्रेस था उस Node का वो अभी भी वही है, जो इसका एड्रेस था अभी भी वही है, जो थ्री का एड्रेस था वो भी सेम है, लेकिन थ्री के अंदर सिक्स के एड्रेस की जगह बस इसके एड्रेस को डाल, ठीक है। तो ये ब्रांड न्यू चीज़ क्रिएट हुई और हम बीच में डाल सकते हैं। तो देखो इंसर्शन कितनी बढ़िया होती है linked list के अंदर, बहुत ही मज़ा आ जाता है। लेकिन यार linked list के अंदर एक ड्रॉबैक होता है, अगर हमें एरे का कभी भी पहला एलिमेंट दे रखा हो, मान लो ये एरे है और एरे के अंदर भी हमारे पास पांच चीज़ें हैं, फाइव थ्री सिक्स एट नाइन, मेरे को पहला element A R R zero दे रखा है, तो मैं ऑर्डर ऑफ वन के ऑपरेशन से किसी भी एलिमेंट को निकाल सकता हूँ क्योंकि एड्रेसेस एक साथ है। यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि अगर मेरे को पहला एलिमेंट दे रखा है, मुझे चाहिए ये वाला फोर्थ इंडेक्स, तो मेरे को पहले इसके एड्रेस से यहाँ जाना पड़ेगा, इससे मेरे को यहाँ जाना पड़ेगा, इससे मेरे को यहाँ जाना पड़ेगा, फाइनली यहाँ चले जाएंगे। तो यहाँ पे होता क्या है, जो हमारा ट्रेवर्स, ट्रेवर्स करते हैं हम, या फिर मैं कहता हूँ गेट, अगर मेरे को कोई भी फेच करनी होती है, गेट करना होता है कोई वैल्यू, तो वो ऑर्डर ऑफ एन में होता है। तो ये लिमिटेशन है, लेकिन अच्छी बात है इंसर्शन कि बिना आगे के एलिमेंट्स को खिसकाए हम इंसर्ट कर सकते हैं linked list के अंदर। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, और हम यार लिस्ट Node बना चुके हैं ऑलरेडी, इसको हम लिस्ट Node कहते हैं। Node का मतलब linked list के मेंबर एक अपने आप में एक अच्छा एक नया new, new user defined data type है, ठीक है, जिसका हमने नाम दिया है Node. हम कहते हैं linked list के अंदर Node है। तो वापस से आपके सामने लिख देता हूँ यार मैं पब्लिक स्टैटिक, हम एक class बनाएंगे यार, स्मॉल में होता है, I am so sorry, हम एक class बनाएंगे Node नाम से। किस नाम से? Node नाम से। Node के अंदर हम दो ही चीज़ें देंगे, सबसे पहले इंट डेटा या इंट वैल, मतलब खुद का डेटा, दूसरा सेम डेटा टाइप Node, ये जो खुद डेटा टाइप बनाया हमने उसी डेटा टाइप का नेक्स्ट, ठीक है। ये जो नेक्स्ट है ये अगले का एड्रेस स्टोर करता है। तो ऐसे हम बनाते हैं लिस्ट Node. बेसिकली हमने जैसे ये बना दिया linked list का हमने Node बना दिया। एडिशनली मैंने ये बोला था कि यार आप यहाँ पे कंस्ट्रक्टर बना दो यार, आप कंस्ट्रक्टर बना दो Node जो कि एक डेटा को ले, ठीक है, और क्योंकि ये डेटा यही वाला वेरिएबल है तो हम दिस स्टेटमेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं, हम लिख सकते हैं this dot data is equal to data, ठीक है। इसके बारे में जानना है प्लीज़ मेरा ऊप्स देख के आओ, बार बार ये चीज़ें मैं नहीं बताऊंगा यहाँ पे, ठीक है भाई। बहुत बढ़िया, ये ऐसे है, ये ऐसे है, बन गया हमारा पूरा Node, अच्छा सा Node बना दिया कंस्ट्रक्टर के साथ। इसकी ज़रूरत नहीं है वैसे, पर हम डेफिनेटली बना सकते हैं ताकि नीट एंड क्लीन लगे। बन गया list node, this is your list node. फिर हमने यार कनेक्शंस देख लिया यार यहाँ पे। अच्छा, टाइप्स ऑफ linked list पे आ जाते हैं। अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो हम पढ़ रहे हैं यार singly linked list. Singly linked list मतलब जिसको हम नॉर्मल linked list भी कहते हैं। हमारे दो और टाइप्स होते हैं, एक होता है यार डबली linked list, थोड़ा बहुत बता देता हूँ अभी के लिए इनका। डबली linked list इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते। और तीसरा होता है यार सर्कुलर linked list.
ये भी फालतू की चीज़ है, ठीक है। सिंगली linked list का मतलब होता है कि जो मेरा Node है, एक तो वो खुद का डेटा कंटेन करेगा, डेटा, और वो अगले वाले का एड्रेस कंटेन करेगा। मान लो इसका एड्रेस है एक्स फाइव हंड्रेड, इसका एड्रेस है एक्स सिक्स हंड्रेड, तो यहाँ पे एक तो इसका खुद का डेटा मान लो कुछ भी हो, अगले वाले का एड्रेस कंटेन होगा। यहाँ पे इसका डेटा मान लो सिक्स और अगले वाले का यहाँ पे एड्रेस लिखा जाएगा, ठीक है। तो this is यार ये नो हमारा नेक्स्ट अगले वाले का एड्रेस, इसको हम कहते हैं सिंगली। अब डबली linked list में क्या होता है यार, डबली linked list का Node हमारा बड़ा होता है, इसके लिए हम एक अलग Node बनाते हैं जिसके अंदर तीन चीज़ें होती है, अपना डेटा ऑफ कोर्स, अपना डेटा, एक तो हमारा अगले वाले का एड्रेस और एक पिछले वाले का एड्रेस भी। तो क्योंकि linked list में एक और लिमिटेशन यार ये होती है, इधर आते हैं, ये देखो, अगर मान लो आपको सिक्स के बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है, इस Node के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे रखी है, इसका डेटा है आपके पास, तो इसकी मदद से हम इसको निकाल सकते हैं और इसको भी निकाल सकते हैं, लेकिन कभी ज़िंदगी में इसको नहीं निकाल सकते, ना ही इसको निकाल सकते। तो this is a major limitation of link list. आपको अगर कोई Node दे रखा है तो उससे पहले वाला Node को आप नहीं निकाल सकते, सिर्फ उसकी मदद से, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। लेकिन डबली linked list में वो चीज़ सॉल्व कर सकते हैं हम, क्योंकि यहाँ पे हम बनाते ही कुछ ऐसा है। सर्कुलर यार डबली जैसी ही होती है, इसको मैं बाद में भी डिस्कस करूँगा, बस लास्ट में टेल नहीं होती है हमारी, ठीक है। अच्छा, अब एक और चीज़ हमने ये देख लिया यार, एक बार अगर मैं इसी को उठाऊँ, ये जो मैंने बना रखी है यार, ठीक है, तो मैंने आपको बताया यार ये होता है मेरा हेड और ये होता है मेरा टेल। टेल के अंदर कुछ भी इनका डिफ़ॉल्ट एड्रेस ये होता है, क्योंकि ये किसी को भी पॉइंट नहीं कर रही। तो जिस भी linked list के अंदर कभी भी आप अगर किसी Node में हो और उसका नेक्स्ट जो है, उसका जो नेक्स्ट है वो अगर नल है, इसका मतलब वो टेल है, ठीक है, सिंपल सी बात है आपकी, राइट। बहुत ही बढ़िया यार, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं थोड़े से, आगे बढ़ते हैं। सिंगली linked list के बारे में हमने बात की, हमने थोड़ी सी यहाँ पे बना के देखी अपने आप से, अभी के लिए हमने ढंग से नहीं बनाया था, लेकिन यहाँ देखते हैं वापस से आते हैं। ये जो मैंने कार्य किया है ना, मैंने पांच नोड्स बनाए हैं अपने आप से। मैंने क्या पांच नोड्स बनाए हैं, एक तो पांच Node बनाए, फिर मैंने क्या किया सिंपल यहाँ पे आके उनको लिंक कर दिया। इन चार लाइनों से क्या हुआ, लिंक हो गए, तो linked list क्रिएट हो गई। Technically speaking now this five three nine eight sixteen is known as a link list, that's it, बन गई linked list. अब इसको बनाने के ऑफकोर्स हम थोड़े अच्छे तरीके देखने वाले हैं, बट उससे पहले कुछ बेसिक चीज़ें करके देखते हैं, ठीक है। जैसे कि हम इधर आते हैं, सबसे पहले इम्प्लीमेंटेशन तो हमने यार देख ली थोड़ी बहुत, इसकी इम्प्लीमेंटेशन अभी हम और अच्छे से करेंगे क्लास बना के, linked list की प्रॉपर क्लास बना के हम इम्प्लीमेंटेशन करेंगे। बट ये जो मैंने आपको करके दिखाई ये सस्ती सी इम्प्लीमेंटेशन थी। क्या सस्ती इम्प्लीमेंटेशन थी कि भाई मान लो मैंने दो तीन Node बना दिए, node A is equal to new node, यहाँ पे मैंने दे दिया फाइव, और फिर मैंने बना दिया यार node B is equal to new node, इस पे मैंने दे दिया थ्री, फिर मैंने लिख दिया node C is equal to new node, handwriting माफ़ कर दो मेरी, टेन, और लास्ट में मैंने लिख दिया चार बना रहा हूँ, जैसे Node डी मेरे को ये बनानी है फाइव, मान लो ये दे रखा है मुझे होमवर्क फाइव थ्री, ऐसी linked list मेरे को क्रिएट करनी है टेन ट्वेल्व। तो मैं ये काम करूँगा, मैं चार सबसे पहले तो यार Node बनाऊंगा, न्यू Node ट्वेल्व। अब जैसे ही मैंने ये चीज़ लिखी ना, तो इनसे ये वाला काम हुआ है कि मेरे चार नोड्स बन गए हैं सिर्फ, five three ten twelve. Memory में अलग अलग जगह बने हैं, एक साथ नहीं बने हैं, अजीबो गरीबो जगह अलग अलग जगह मेरे बन गए मेमोरी में। अब जैसे ही मैं यार ये वाली लाइन लिखता हूँ कि A dot next is equal to B, इस लाइन के लिखते ही ये कनेक्ट हो गया। कनेक्ट मतलब इसका एड्रेस इसमें आ गया, ए डॉट नेक्स्ट में बी का एड्रेस चले गया, ठीक है। फिर मैं लिखता हूँ अगर B dot next is equal to C, तो ये काम हो गया। और लास्ट में अगर मैं लिखता हूँ C dot next is equal to D, तो ये काम हो गया। अब मैं डी डॉट नेक्स्ट को मेरे को नल करने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप ही ऐसा होता है कि जो लास्ट होता है बाय डिफ़ॉल्ट सब मेरे नल को पॉइंट कर रहे होते हैं। इवन ये भी पहले नल को पॉइंट कर रहा था, लेकिन जैसे ही मैंने ये लाइन लिखी तो नल की जगह वो इसको पॉइंट करना शुरू कर दिया, ठीक है। तो ये बन गई मेरी linked list. ये है सस्ती इंप्लीमेंटेशन, इसकी हम प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन भी अभी देखेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ क्वेश्चंस टाइप से करते हैं। पहला क्वेश्चन करते हैं, इसको मैं क्वेश्चन कह रहा हूँ displaying a linked list. Display से ना मतलब है मेरा, डिस्प्लेइंग अ linked list से हमारा मतलब है कि फॉर सम रीज़न अगर मेरे को हेड गिवन है, अगर मेरे को हेड Node ये गिवन है, ठीक है, सिर्फ पहला Node गिवन है, ए के बारे में इंफॉर्मेशन है, जैसे अगर ए बी सी डी है, सिर्फ उसकी मदद से क्या मैं सारी linked list को डिस्प्ले कर सकता हूँ? मेरे को सारी वैल्यूज़ प्रिंट करनी है, क्या मैं सारी वैल्यूज़ को प्रिंट कर सकता हूँ? बिल्कुल प्रिंट कर सकता हूँ। करके दिखाता हूँ, पहले एक सस्ता तरीका करके दिखाते हैं, ठीक है। सस्ता तरीका, सस्ता का क्या मतलब, ये देखो मैंने एक linked list बनाई ए बी सी डी ई, जो कि five three nine eight sixteen आई इसके हिसाब से, और मैंने सबको कनेक्ट भी कर दिया। अब मेरे को अगर सारे नोड्स को प्रिंट करना है तो एक तरीका, क्योंकि मुझे पता है ये पाँच हैं, ये तो मुझे पता है, तो मैं एक तरीका तो ये है प्रिंट करने का कि मैं लिखूंगा साउट, ठीक है, ए डॉट डेटा, और फिर सिमिलरली मैं यहाँ पे थोड़ी सी ये चीज़ें कर सकता हूँ, ठीक है। मैं सिंपल ये कर सकता हूँ A dot data B dot data, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कर सकता हूँ सी डॉट डेटा, यहाँ पे मैं कर सकता हूँ डी डॉट डेटा, यहाँ पे मैं कर सकता हूँ ई डॉट डेटा। लेकिन ये तो फालतू की बातें हो गई ना। देखो मैंने अगर इसको प्रिंट कर दिया तो ये तो मेरी linked list प्रिंट हो गई, ये रही, ठीक है, फाइव थ्री है। मैं ऐसे नहीं चाहता कि ऐसे करके प्रिंट हो, ठीक है, मैं ये नहीं चाहता, क्योंकि यहाँ पे मैं बी सी को यूज़ कर रहा हूँ। बेसिकली ये तो वो तरीका हो गया आर ए को प्रिंट करने का, जिसमें मैं खुद से लिखूँ ए आर आर ऑफ ज़ीरो को प्रिंट करो, ए आर आर ऑफ वन को प्रिंट करो, ए आर आर ऑफ टू को प्रिंट करो। मैं चाहता हूँ मैं लूप से प्रिंट करके दिखाऊँ। मैं क्या चाहता हूँ, लूप से, ओनली यूजिंग ए। उससे पहले हम ये देखते हैं कि बिना बी को यूज़ करे, बिना B dot data, B dot data का सिंपल मीनिंग है कि पहले बी पे जाओ, बी Node पे उसका डेटा उठाओ। ये नहीं चाहता मैं, ये अलाउड ही नहीं है। तो हम क्या करें, हम ये कर सकते हैं ए डॉट नेक्स्ट जो कि बी है डॉट डेटा। अब अगर मैं ये करूँ तो ये चीज़ प्रिंट हो जाएगी हमारी, देखो सेम आएगा बिल्कुल five three nine sixty. Similarly एक बात बताओ, मेरे को अलाउड नहीं है कि मैं सी डॉट डेटा लिखूँ, तो मैं क्या कर सकता हूँ? सी क्या है? सी है मेरा बी डॉट नेक्स्ट, बी का नेक्स्ट सी है, पर मेरे को ये भी अलाउड नहीं है बी को यूज़ करना, तो बी क्या है? बी है मेरा ए डॉट नेक्स्ट। तो अगर मैं लिखूं A dot next dot next dot data, तो इसका मीनिंग होगा सी डॉट डेटा। समझना इस बात को, ए डॉट नेक्स्ट है मेरा बी, फिर ये पूरा क्या कहते हैं बी डॉट नेक्स्ट है मेरा सी, और सी डॉट डेटा है सी का डेटा। सिमिलरली अगले में मैं क्या लिखूंगा यार, अगला जो मेरा डी है वो क्या है, ए डॉट नेक्स्ट यानी कि बी डॉट नेक्स्ट यानी कि सी डॉट नेक्स्ट यानी कि डी, उसका डेटा, उसका डेटा। सिमिलरली लास्ट वाले में मैं बहुत बार लिखूंगा ए डॉट नेक्स्ट यानी कि बी, बी डॉट नेक्स्ट यानी कि सी, सी डॉट नेक्स्ट यानी कि डी, डी डॉट नेक्स्ट यानी कि ई, और उसका डेटा प्रिंट कर दो, ठीक है। तो अगर मैं ये काम करता हूँ तो भी सेम आंसर आएगा, ये रहा, ठीक है। और बार बार ये डॉट ऑपरेटर यूज़ कर सकता हूँ डेफिनेटली, ठीक है। तो एक तो ये चीज़ पता लग गई। अच्छा, तो अब मैं आ, यार ये नहीं कर सकता कि फॉर लूप लगा लूँ, बार बार नेक्स्ट करते जाऊँ और आंसर आ जाएगा मेरा। क्या मतलब? इधर देखिए, डिस्प्ले करने के लिए मैं एक काम कर सकता हूँ। मान लो मेरे पास ये नोड्स है, ठीक है, मैंने यहाँ लिखा है फाइव, मैंने लिखा है यहाँ पे थ्री, फिर मैंने नाइन लिखा है, फिर मैंने लिखा है यार एट, और फिर मैंने लिखा है सोलह, और मैंने कनेक्ट कर दिया ये। और मुझे पता है यार ये इसको मैं ए बोल रहा हूँ, इसको बी बोल रहा हूँ, इसको सी बोल रहा हूँ, इसको डी बोल रहा हूँ, इसको ई, अभी के लिए मैं एक काम करता हूँ, मैं एक नया नोड बनाऊंगा जिसका मैं नाम रखूंगा नोड टेम्प, जो एक बारी के लिए यहाँ पे मेरा पॉइंट कर रहा होगा, ठीक है। मैं नाम रखूंगा नोड टेम्प, मैं नाम रखूंगा नोड टेम्प जो कि ए के बराबर होगा, ठीक है। तो मैं ऐसे लिखूंगा कोड में नोड टेम्प, इसको मैं स्टार्टिंग में लिख दूंगा इज इक्वल टू ए। यार ये करने का मीनिंग पता है क्या होता है? इसका ये मतलब नहीं है कि मैं एक नया नोड क्रिएट कर रहा हूं ना। अगर मैं ये लिखता कि node temp is equal to new node, जब न्यू कीवर्ड लिख दूं और यहाँ के अंदर मैं कुछ भी दे दूं या कुछ भी ना भी दूं, डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर अगर मैं लगाऊं, तो इसका मतलब होता है कि एक नया मेरा बन रहा है टेम्प, ठीक है। और फिर अगर मैं कनेक्ट कराऊँ उसको ना, अगर मैं लिखता हूँ node temp is equal to A, या इन जनरल अगर मैं यहाँ गलती से ये लिख दूँ नोड बी, या अगर मैं सीधा लिख दूँ B is equal to A, तो क्या होगा कि अब बी यहाँ पे पॉइंट नहीं करेगा, बी भी यहीं पे पॉइंट करेगा मेरा, ठीक है, समझ रहे हो। फिर मैं इसको ऐसे एक्सेस नहीं कर पाऊंगा बी के नाम से।
मैं ये लिखूंगा node temp is equal to A. फिर मैं सीधा सीधा क्या करूंगा, जब स्टार्टिंग में मेरा टेम्प यहाँ पॉइंट कर रहा है और मैं पॉइंट करने के लिए ये एरो बनाऊंगा, स्टार्टिंग में मेरा टेम्प यहाँ पॉइंट कर रहा है, इसको मैं मूव करा दूंगा, टेम्प को ए के नेक्स्ट पे मूव करा दूंगा, फिर नेक्स्ट पे मूव करा दूंगा, फिर नेक्स्ट पे मूव करा दूंगा, फिर नेक्स्ट पे मूव करा दूंगा। जब मैं मूव कराऊंगा तो साथ साथ प्रिंट कराते रहूँगा, लेकिन मुझे बस एक कंडीशन बतानी पड़ेगी जहाँ पे ख़त्म हो जाए मेरा लूप। लेकिन उससे पहले, क्योंकि हमें तो पता है इस क्वेश्चन में कि हमारी linked list का साइज़ फाइव है, क्योंकि फाइव एलिमेंट्स है मेरे पास, तो पाँच साइज़ का linked list है। अब एक काम करते हैं, ऐसी बेहुदी हरकत करने की जगह सिंपल हम यहाँ पे फॉर लूप लगा लेते हैं। For int I is equal to one, I less than equal to five, I plus plus. इसका मीनिंग होता है कि पांच बार मेरा लूप चलने वाला है। इससे पहले बाहर मैं एक नया Node बना देता हूँ, node temp is equal to A. Again इस लाइन का मतलब ये नहीं है कि मैं एक नया Node बना रहा हूँ, I am sorry, इस लाइन का मतलब है कि मैं बस एक टेम्प चीज़ को जो कि एक Node है अभी के लिए ए पे पॉइंट कर रहा हूँ। ए भी वही है और जो टेम्प है टेम्प भी वहीं पॉइंट कर रहा है। अब इस टेम्प के पॉइंट करने का मीनिंग पता है क्या है? ये देखो, अगर मुझे कभी भी ए का डेटा प्रिंट करना हुआ यानी कि फाइव, तो मैं सिंपल ये काम कर सकता था कि साउट, मैं लिखूंगा साउट ए डॉट डेटा, ठीक है, तो ये काम हो गया। अब एक काम देखना, फाइव प्रिंट हो जाएगा। अगर मैं ए की जगह टेम्प भी लिखूँ ना, टेम्प का ये मीनिंग होता है, तो भी फाइव ही आएगा, ठीक है, क्योंकि टेम्प भी एग्जैक्टली वहीं एग्जैक्टली वहीं पॉइंट कर रहा है। इसका मतलब ये नहीं है कि टेम्प के अंदर एक नया Node बन गया जिसमें सेम डेटा है ना, temp is A itself as of now. बहुत बढ़िया। अब यहाँ देखो, इसको एक बार कमेंट आउट करता हूँ वापस से। मैं क्या करूँगा, मैं जैसे ही यहाँ पे हूँ, सबसे पहले तो यार मैं प्रिंट कर दूंगा साउट, ठीक है, इवन साउट नहीं करते एक बार, यहाँ पे बस उस चीज़ को प्रिंट कर देते हैं, ठीक है, चलो साउट कर देते हैं एक बार के लिए। मैं प्रिंट कर देता हूँ, नेक्स्ट लाइन में कर लेंगे। मैं प्रिंट कर दूंगा टेम्प का डेटा। जैसे ही मैंने प्रिंट कर दिया टेम्प का डेटा, मेरी नेक्स्ट लाइन क्या होगी, temp dot temp is equal to temp dot next. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है। अभी ड्राई रन करेंगे हम ढंग से तमीज़ से। ये जब मैंने काम कर लिया ना, अब देखना कमाल, मैं रन करता हूँ कोड, देखो आ गई पूरी linked list प्रिंट हो गई। अरे कैसे, देखता हूँ, बट उससे पहले हम ये कर लेते हैं, ठीक है, ये लो पूरी linked list प्रिंट हो गई मेरी। अब ये क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। एंड इसको हम ये करेंगे, क्या बोलते हैं, इसको हटाते हैं एक बारी के लिए यार, और ड्राई रन करता हूँ।
संयम बना के रखो, ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखिए यार, अब मैंने जैसे ही लिखा ना node temp is equal to A, तो इसका मीनिंग ये था कि टेम्प मैंने यहाँ ले आया, टेम्प यहाँ पॉइंट कर रहा है। अब लूप चला, लूप इसका तो सिंपल मीनिंग है यार कि पांच बार लूप चलेगा, ये मेरे को बताने की जरूरत नहीं आपको। पहली लाइन चली system dot out dot print temp data plus gap, ठीक है। तो मान लो यार ये हमारा आउटपुट है, ऐसा काम हमारा हो रहा है। पहली लाइन में क्या प्रिंट होगा, टेम्प जहाँ पे है अभी उसका डेटा है फाइव, प्रिंट कर दो फाइव, एक स्पेस भी प्रिंट कर दो, ठीक है, क्योंकि स्पेस है। अब अगली लाइन मेन हमारी हाईलाइट ये है, temp is equal to temp dot next. ये क्या है भला यार, ये कोई लाइन हुई, इसका मीनिंग क्या हुआ? Temp is equal to temp dot next का मीनिंग है सबसे पहले टेम्प डॉट नेक्स्ट क्या है, ये ए है, ये टेम्प है, ये बी है, ए डॉट नेक्स्ट ये है, ठीक है। B is basically what, A dot next. ये हमने खुद से किया था कि ए डॉट नेक्स्ट को मैंने बी बना दिया था। तो टेम्प भी अगर ए के बराबर है अभी, तो टेम्प का नेक्स्ट अभी के लिए ये है, यानी कि बी पूरा। टेम्प का नेक्स्ट थ्री नहीं है, टेम्प डॉट नेक्स्ट का मीनिंग है बी का कंप्लीट एड्रेस, यानी कि complete B, not just B की वैल्यू। अब मैंने क्या बोला, temp is equal to temp dot next, इसका सिंपल मीनिंग है temp is equal to B. ये भी लिखता मैं एक बार के लिए इस लाइन के लिए, तो इसका मतलब हुआ टेम्प अप बी को पॉइंट कर रहा है। बहुत बढ़िया, ये वाला लूप खत्म हुआ, मतलब ये इटरेशन सेकेंड राउंड चला, वापस से system dot out temp dot data, अब टेम्प इसको पॉइंट कर रहा है तो थ्री प्रिंट हो जाएगा। अब आप समझ गए होंगे। फिर temp is equal to temp dot next, ये अभी के लिए मेरा टेम्प है, इसका नेक्स्ट ये है, तो temp is equal to C हो गया इस केस में, तो ये आगे बढ़ गया, अपने नेक्स्ट को पॉइंट कर रहा है। फिर वापस प्रिंट हो गया, फिर हमारा नाइन प्रिंट हो गया, फिर temp is equal to temp dot next, फिर हमारा एट प्रिंट हो गया, फिर किया हमने temp is equal to temp dot next, फिर हमारा सिक्सटीन प्रिंट हो गया, और फिर हमारा लूप ही खत्म हो गया क्योंकि पांच राउंड्स हो गए। तो इसलिए हमारी पूरी linked list प्रिंट हो गई। बहुत ही बढ़िया। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे मुझे पता था कि linked list का साइज़ कितना है। आपको कोई रैंडम फंक्शन दे रखा होगा, आपको नहीं बताएंगे कि भाई हमने फाइव थ्री नाइन सिक्सटीन ये सब लिख रखा है ना, ना आपको ये बताया जाएगा कि कितने नंबर ऑफ नोड्स है, कुछ नहीं बताया जाएगा। आपको बस बताया जाएगा जो ये है इसको हम हेड नोड कहते हैं। आपको अगर सिर्फ हेड नोड का बारे में सब कुछ पता है, बेसिकली हेड नोड के बारे में पता होना, उसका डेटा और उसका नेक्स्ट के बारे में पता है, इसके बेसिस पे क्या आप पूरी linked list डिस्प्ले कर सकते हो? आप बोलोगे कैसे करेंगे यार, क्योंकि जो हमारा मेन बात है मेन बात ये है ना कि यार लूप कितनी बार चलेगा, ऐसे तो ये चलता ही रहेगा आगे, फिर हम ख़त्म कैसे करेंगे इसको, ठीक है। तो एक बात बताओ, ऐसे में वाइल लूप हमारा काम आएगा। वाइल लूप तब ख़त्म होता है जब हम चाहते हैं कि कोई पर्टिकुलर कंडीशन मिल जाए। फॉर में भी कर सकते हैं लेकिन वाइल करेंगे। ये देखिए यहाँ पे linked list में मैंने आपको एक और बात ये बताई थी यार, क्या कि जो हमारा लास्ट Node होता है, यानी कि जो हमारी टेक्निकली स्पीकिंग जो हमारी यार टेल होती है यहाँ पे, इस ये भी किसी को पॉइंट करता है। ये किसको पॉइंट करता है? नल को, हमेशा इन जनरल। वैसे तो जब मैंने ये सारे Node सबसे पहले बनाए, पहले फाइव बनाया, थ्री बनाया, नाइन बनाया, एट बनाया, सिक्सटीन बनाया, इनिशियली सब मेरे नल को पॉइंट करते हैं। तो जब मैंने स्पेसिफिकली लिखा ए डॉट नेक्स्ट बी है तो ये इसको पॉइंट कर रहा है। अब मैंने अपने कोड में इधर देखो बी डॉट नेक्स्ट ई कर दिया, मैंने कुछ ये नहीं लिखा ई डॉट नेक्स्ट भी कुछ होगा ना, तो by default E dot next null को पॉइंट कर रहा है। तो इसमें आओ एक बार इधर आओ वापस से, तो ये नल को पॉइंट कर रहा है। तो अगर मुझे ये नहीं दे रखा कि कितने नंबर ऑफ नोड्स है, हमेशा कितने भी नंबर ऑफ नोड्स हो, मान लो सौ नोड्स है, लास्ट वाला टेल Node तो हमेशा नल को पॉइंट करेगा। तो मैं ये वाली कंडीशन लगा सकता हूँ ना कि जब मेरा टेम्प नल के बराबर आ रहा है तो लूप को ख़त्म कर दो, तो लूप को ख़त्म कर दो। तो यहाँ पे कोड देखिए, इससे बेटर कोड लिखते हैं अब हम। हमें क्योंकि नहीं पता होगा हमेशा कि कितना साइज़ है हमारे Node का, तो आप सिंपली एक काम कर सकते हो, इसको हटाओ, ठीक है, इसको हटा दो। आप यहाँ पे एक वाइल लूप लगा दोगे, वाइल, और वाइल में बस कंडीशन दोगे while temp is not equal to null, ठीक है, यानी कि टेम्प नल को पॉइंट नहीं कर रहा जब तक, जो कि एक्चुअली में टेल के भी बाद आता है, तब तक आप एक काम करो, आप प्रिंट कराते रहो टेम्प का डेटा, आप प्रिंट कराओ टेम्प का डेटा, ठीक है, और फिर उसके बाद आप लिख दो temp is equal to temp point करेगा अपने नेक्स्ट मेंबर को, ठीक है, इसका ये लाइन का मतलब है। सेम आंसर करेगा, देखो ये सेम काम करेगा, रन किया ये आएगा देखो five three nine eight sixty, बहुत बढ़िया। इसमें हमें साइज़ की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। इनफैक्ट अगर हम एक और नया Node बना देते, ये लो, अगर मैं लिखूंगा Node एफ, या अगर मैं ये कर देता हूँ एक काम, लास्ट Node को अगर मैंने उड़ा दिया, ठीक है, और डी को मैंने कभी इससे वो ही नहीं किया, कनेक्ट ही नहीं किया, सेम कोड चलेगा अभी भी, देखो सेम कोड, मैं कोई चेंज नहीं करूँगा लूप में, देखो ये प्रिंट हो गया, ठीक है। जबकि अगर मैंने फॉर लूप लगाया होता फाइव तक, तो एक और लास्ट में चीज़ प्रिंट होती ज़बरदस्ती, जिसको हम कहते हैं नल, ठीक है। तो ये हमारा कोड होता है for displaying, this is the code for displaying, printing the list, आप कह सकते हो प्रिंटिंग द लिस्ट। बहुत सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बहुत मज़ेदार है, सब कुछ बहुत बढ़िया तरीके से हो रहा है यहाँ पे, राइट, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, इसको हम कहते हैं डिस्प्लेइंग अ linked list, और ऐसे ही हमारी डिस्प्ले होती है, क्योंकि हमेशा हमें वो दिया होता है, क्या बोलते हैं, हेड Node ही दिया होता है, यहाँ पे तो सबकी एक्सेस है, ऐसा होता नहीं है। आगे बढ़ते हैं यार थोड़ा सा। अब देखो डिस्प्लेइंग अ linked list, Can we do it recursively? क्या ऐसा हो सकता है यार? ठीक है, तो रिकर्सिवली करने से पहले एक काम करते हैं ना यार, अपने फंक्शन से, फंक्शन आपने पढ़ रखा है, फंक्शन मेथड, फंक्शन से प्रिंट करके देखते हैं। जैसे ये जो कंप्लीट चीज़ है यार, इसको यहाँ से हटा देते हैं, प्रिंटिंग द लिस्ट मैं नहीं चाहता यहाँ से हो, नोट टेम्प भी हटा देते हैं। मैं चाहता हूँ कि मैं एक फंक्शन बनाऊँ जिससे मैं इन सबको प्रिंट करूँ, ठीक है। तो हम एक फंक्शन बना देते हैं यहाँ पे, पब्लिक बाहर स्टैटिक, और ये फंक्शन क्या रिटर्न कर रहा है, क्या चीज़ें कर रहा है, ये बस प्रिंट कर रहा है, तो मैं वॉइड करूँगा, कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा। पब्लिक स्टैटिक वॉइड, इस फंक्शन का नाम रख देते हैं हम डिस्प्ले, सिर्फ डिस्प्ले, ठीक है। ये रिसीव कर रहा है एक चीज़, किसको, Node हेड, ये एक Node रिसीव कर रहा है, बस मेरे को ये पता है क्योंकि मैं इसमें अपना Node दूंगा, बस वो Node दे दूँ उससे प्रिंट हो जाए, ठीक है। हम एक काम करते हैं, फंक्शन को कॉल लगाते हैं मेन में, मेरे को डिस्प्ले करनी है तो बस मैं ये लिखूंगा डिस्प्ले ए, क्योंकि मेरे को पता है ए हेड है। ये देखो, देखो एरर नहीं आ रहा कोई, सब कुछ सही है। मैंने बस अपना ए पास किया, मुझे नहीं पता, मान लो मेरे कोड में ये सब छुपी हुई चीज़ें हैं, मेरे को इनके बारे में कोई जानकारी नहीं है इसमें क्या है। मैंने बस ए को कॉल लगा दिया, मुझे ये पता है कि ये कनेक्टेड है आपस में। अब देखो इस फंक्शन के अंदर मेरे को बस ये लिखना है, सिंपल सी एक चीज़, मैं अगेन बनाऊंगा अपना Node टेम्प, पहले उसमें हेड वैल्यू दे दूंगा, ध्यान देना, पहले मैं उसमें हेड वैल्यू दे दूंगा यहाँ पे, और फिर मेरे को बस प्रिंट कराना है while temp not equal to null, जब तक वो नल नहीं होता तब तक उसके डेटा को प्रिंट करा दो, तब तक उसके डेटा को आप प्रिंट करा दो, टेम्प डॉट डेटा, साथ में आप ये स्पेस दे दो एक, ये हटा दो, और आप कर दो temp is equal to temp dot next, ठीक है, सिंपल। और ये आपका सारा काम करके दे देगा। देखो मैं रन करूंगा सेम कोड चलेगा, 5398, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। इनफैक्ट अगर मैं कोई नया यहाँ पे Node बना दूँ, node E is equal to new node, और यहाँ पे 100 लिख दूँ और कनेक्ट भी कर दूँ एक तो यार अपना कनेक्ट करना ज़रूरी है, ठीक है, D dot next is equal to E. अब देखो अगर मैं रन करूँगा तो 100 भी आ जाएगा, बहुत ही बढ़िया, सब कुछ सही चल रहा है, मज़ा आ रहा है। अब एक और चीज़ यार आपके दिमाग में आ रहा होगा कि हम नया टेम्प क्यों बना रहे हैं, अगर अभी तक आपको समझ नहीं आया है यहाँ पे आप ये सोचोगे ना कि जो मेरा करंट चीज़ है, जैसे अगर मेरे पास यहाँ पे भी जब मैं प्रिंट करा रहा था, जो मेरा ए है, मैं ए को ही बार बार ए डॉट नेक्स्ट करके कर लूँ, गलती हो जाएगी ना उसमें। इधर देखिए, अगर मैंने टेम्प ना बनाया होता, अगर मैंने जैसे मैंने यहाँ पे टेम्प बना रखा है और टेम्प को ए पे लेकर गया, अगर मैं सिर्फ लिखता इसको हटाओ, यहाँ पे मैं system dot out A dot data print कर दूँ और फिर लिख दूँ A is equal to A dot next करके दिखाता हूँ। एक काम करता हूँ ना, नया पेज बनाता हूँ पूरा, ठीक है, इट इज़ इम्पॉर्टेंट। ये देखो ये हमारी कुछ लिस्ट है ऐसी है, कॉपी। अब मैं एक नया कोड लिखता हूँ, पेस्ट। मान लीजिए हमारा कोड कुछ ऐसा होता कि मैं लूप लगा दूं और 5 तक ही एक बार लगा के देख लेते हैं यार, एक ही बात है वो, या फिर ये कर लेते हैं वाइल A is not equal to null, अगर मैं कुछ ऐसा काम कर दूं और फिर मैं प्रिंट करूं हमेशा साउट, ठीक है, ए डॉट डेटा प्लस एक स्पेस दे दूं मैं यहाँ पे, ठीक है, और फिर मैं कर दूं a is equal to a dot next temp की जगह, क्यों एक डिफरेंट Node बनाऊं। तो इसमें प्रॉब्लम क्या आएगी, चलो इस प्रॉब्लम को देखते हैं। मान लो ये हमारा कोड है पूरा और हम अपना आउटपुट देखते हैं, सारी चीज़ें आपस में कनेक्टेड है, ए का नेक्स्ट अभी के लिए बी है एंड सो ऑन। तो देखो पहला, क्या ए नल के बराबर है? नहीं यार, बिल्कुल नहीं, फाइव है उसमें। तो पहले ए का डेटा प्रिंट हो जाएगा यानी कि फाइव। अब देखना एक स्पेस भी आ गया आगे, एक स्पेस आ गया। फिर हमने लिखा a is equal to a dot next, तो इसका मीनिंग क्या हुआ यार, आंसर इससे भी आ जाएगा, देखना आप। ए डॉट नेक्स्ट का मतलब ए डॉट नेक्स्ट ये है, ए डॉट नेक्स्ट टेक्निकली ये यानी कि बी। तो जैसे ही मैं लिखता हूँ ना a is equal to a dot next, तो भाई साहब अब a is no longer pointing to this node, मतलब कि टेक्निकली स्पीकिंग जो हम यहाँ पे नाम देते हैं Node A Node B, computer के अंदर मेमोरी में Node बन रहे हैं। हम कभी भी ए बोलते हैं ना तो ए का मतलब है कि यार ए इसकी तरफ पॉइंट कर रहा है। जैसे यहाँ पे मैंने डी लिखा है तो इसका मतलब डी इसको पॉइंट कर रहा है, डी रेफरेंस दे रहा है इस चीज़ को कि यार डी कहीं भी हम यूज़ करेंगे इसका मतलब हम इस Node के बारे में चीज़ें यूज़ कर रहे हैं। जैसे ही मैंने लिख दिया a is equal to a dot next, तो इसका ये मतलब नहीं है कि ये फाइव उड़ जाएगा या ये कनेक्शन मेरा उड़ जाएगा, नहीं। अब इसका मतलब ए इधर आ गया, ठीक है, ठीक है भाई। हम अगली बार गए, हमने बोला ए डॉट डेटा, तो ए डॉट डेटा थ्री हो गया, थ्री प्रिंट हो जाएगा यार। फिर अगली बार ऐसे nine, a is equal to a dot next, फिर उसके बाद हमारा नाइन प्रिंट हो जाएगा। फिर हम बोलेंगे a is equal to a dot next, फिर हमारा एट प्रिंट हो जाएगा। फिर हम बोलेंगे a is equal to a dot next, फिर हमारा सिक्सटीन प्रिंट हो जाएगा। फिर हम बोलेंगे a is equal to a dot next, फिर ए जब नल हो गया मेरा तो लूप ब्रेक हो जाएगा। तो देखो आंसर आ जाएगा, लेकिन इससे प्रॉब्लम क्या होगी देखना। अब इधर देखते हैं यार, हमने देखा कि जब मैंने प्रिंट किया, अभी भी वापस देखो मैं प्रिंट करता हूँ तो आंसर यार वही आ रहा है मेरा five three nine eight hundred, कोई दिक्कत नहीं है अगर मैं हेड को भी नेक्स्ट करता हूँ। लेकिन मान लो मेरे को एक ऐसा डिस्प्ले का फंक्शन बनाना है, अब इसी के अंदर अगर मैं ये काम दो बार करूँ, ये देखो अगर मैं यही काम इसमें कंट्रोल सी कंट्रोल वी दो बार करूँ तो क्या दो बार मेरी पूरी लिस्ट प्रिंट हो जाएगी? नहीं, देखना मैंने रन किया, देखो एक ही बार प्रिंट हुई। तो ये प्रिंट क्यों नहीं हो रहा ये? क्योंकि अब मेरा हेड नल बन चुका है, तो इसका मतलब इस फंक्शन के अंदर मैं अपना हेड खो चुका हूँ। जो लिस्ट का स्टार्टिंग का हेड है अब मैं खो चुका हूँ, क्योंकि मैंने उस हेड को ही आगे बढ़ा बढ़ा के सारी चीज़ें प्रिंट कर दी। तो कई बार मैं यहाँ पे ये सारी चीज़ें नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ मैं हेड की फंक्शनैलिटी प्रिजर्व करूँ, ठीक है। अब यार एक चीज़ है यहाँ पे कि अगर मैं इसको हटाऊँ अगर मैं अपने फंक्शन में ही वापस से, मैं इधर आया, मैंने डिस्प्ले ए कर दिया और मैंने आगे दे दिया साउट, मेरे को दो बार अपनी लिस्ट प्रिंट करनी है, ठीक है, मेरे को दो बार अपनी लिस्ट प्रिंट करनी है और वापस से मैं ए दे दूँ तो ए में कोई चेंज नहीं आएगा ऐसे में। देखो मैंने रन किया, वही सेम चीज़ होगी। क्यों दो बार क्यों प्रिंट हो रहा है? जब मैंने डिस्प्ले ए को कॉल लगाई और यहाँ पे मैंने लिखा Node हेड, तो एक्चुअली एक नया Node तो नहीं बट हेड नाम की एक नई चीज़ बनी जो कि अपने Node को मतलब एच को पॉइंट करना स्टार्ट कर दिया। जैसे कि मतलब आपको समझाता हूँ, यहाँ आ जाते हैं यार और इस कोड पे आते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो यार यही मान लो यार यही मेरी लिस्ट बनी हुई है ए बी सी डी ई सारी चीज़ें, और मैंने एक फंक्शन बना दिया डिस्प्ले नाम का, मैंने एक फंक्शन बना दिया ये डिस्प्ले नाम का। तो इसके बारे में कुछ कुछ चीज़ें समझते हैं। ये डिस्प्ले फंक्शन करके आ रहा है, यहाँ पे मैंने टेम्प नहीं बनाया, इस फंक्शन में टेम्प बनाने की ज़रूरत नहीं है लेकिन बाद में हमारे होगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए जैसे ही मैंने अपने मेन फंक्शन में डिस्प्ले का कॉल लगाया और उसमें ए को भेजा तो इसने Node हेड में वो रिसीव किया, मतलब एक हेड बन गया जो कि ए को पॉइंट कर रहा है। फिर जब मैंने ये पूरा का पूरा कोड लिखा, ठीक है, जब मैंने पूरा कोड लिखा, ठीक है, तो यहाँ पे देखो जब मैंने हेड दिया तो हेड इसके पास गया। अब मैंने head is not equal to null का लूप लगाया, पहले मैंने हेड का डेटा प्रिंट किया तो फाइव प्रिंट हो गया, head is equal to head dot next, head इधर आ गया, फिर थ्री प्रिंट हो गया, नाइन प्रिंट हो गया एंड सो ऑन, ठीक है। लेकिन अगर मैंने ये फंक्शन नहीं बनाया होता डिस्प्ले वाला, ठीक है, और अगर इस, क्योंकि इसमें ए नहीं छिड़ा मेरा, ए अभी भी यही है, लेकिन अगर मैंने डिस्प्ले का फंक्शन नहीं बनाया होता और रादर मैं इधर आता, ठीक है, मैं क्योंकि फंक्शन में भी टेक्निकली स्पीकिंग एक टेम्प Node बन रहा है, टेम्परेरी Node बन रहा है। अगर मैंने डिस्प्ले ए फंक्शन ऐसे नहीं लिखा होता और ये भी ऐसे नहीं, मैंने यही कि यहीं अपना प्रिंट कर दिया होता लूप, तो मैं ऐसे प्रिंट कर सकता था while a not equal to null, a not equal to null. Simple आप ये वाला काम कर सकते हो कि sout a dot data plus space, ठीक है, और फिर आप कर सकते हो a is equal to a dot next. A अभी हमारा हेड है, ए हमारा क्या है, हेड है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम देखना, ये एक बार तो प्रिंट हो जाएगी लिस्ट, ये देखो, अगली बार नहीं हो पाएगी। अब मैं अगर सेम को करूं, ये लो, तो नहीं हो पाएगा, कुछ नहीं होगा प्रिंट, ये देखो खाली। क्यों? क्योंकि अब हमारे पास हेड नहीं है, हमारा हेड गया। जैसे ही मैंने ये काम किया, ए को नेक्स्ट पे गया तो हेड गया। ऑल्दो अगर मैंने फंक्शंस को कॉल लगाई होती इसी की जगह, ये काम नहीं किया होता, अगर मैंने फंक्शंस को कॉल लगाई होती डिस्प्ले, तो ए मेरा प्रिजर्व रहता। तो इसलिए मेरा कहने का ये तात्पर्य था, मतलब था, टेम्परेरी Node हम इसलिए बनाते हैं ताकि हमारा हेड गायब ना हो, एक नया Node बस उसे पॉइंट करे और वो चेंज करता जाए अपनी पोजीशंस।
आगे बढ़ते हैं यार, अब रिकर्सिवली की बात करते हैं। हमने फंक्शन देख लिया ना यार, तो हम क्या रिकर्सिवली इसका काम कर सकते हैं? Can we do it recursively? क्या ऐसा काम हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। कैसे हो सकता है? वापस इसको आते हैं एक बार, यहाँ लिखते हैं पेस्ट, और ये नहीं, ओ वाह, ये ऐसे फॉन्ट के साथ पेस्ट हो जाता है, ये तो मैंने कभी नहीं देखा था यार, बढ़िया हिसाब है तो। चलो एनीवेज इसको मैं हटा देता हूँ, डिलीट करता हूँ। ये देखिए हम अपनी लिस्ट ले आते हैं और रिकर्सिवली प्रिंट करने की कोशिश करते हैं। कॉपी पेस्ट, बहुत सिंपल है रिकर्सिवली भी करना। अगेन मेरे को यार एक फंक्शन बनाना पड़ेगा, मान लो डिस्प्ले और वाइड, वॉइड का ही फंक्शन बनाऊंगा मैं यार। मैं बनाऊंगा start public static void display, display R लिख देता हूँ, डिस्प्ले आर मतलब रिकर्सिवली। ये भी एक Node को रिसीव करेगा, Node हेड, और मैं इसमें अपना हेड Node यानी कि ए Node को भेज दूंगा। अब रिकर्सिवली में क्या होगा, लूप की जगह आप सिंपल पता है दो काम कर सकते हो। पहला, सबसे पहले आप यार प्रिंट कर दो यार साउट जो भी हेड है उसका डेटा, और आप एक काम पता है क्या कर सकते हो, आप कॉल लगा दो वापस रिकर्जन की, कौन सी, वापस डिस्प्ले फंक्शन को कॉल लगाओ, डिस्प्ले are को कॉल लगाओ आप, और यहाँ पे आप बस पता है क्या पास करो, हेड डॉट नेक्स्ट। लो भाई काम खत्म। ठीक है, आपको ये दो लाइनें लिखनी है और आपको एक बेस केस लिखना है। बेस केस हमारा क्या रहने वाला है यार, जब मेरा हेड नल हो गया, अगर if head equal to equal to null तो रिटर्न कर दो। रिटर्न मतलब फंक्शन को निपटाओ, ख़त्म करो। ठीक है, बहुत सिंपल रिकर्सिव कोड है। चलिए करते हैं यार इसको। एक और लिखते हैं public static void display R. Display R मतलब रिकर्सिवली नया फंक्शन बनाया। इसमें भी मैं Node हेड दे रहा हूँ, बस डिफरेंस क्या है कि सबसे पहले तो यार मैं चेक कर रहा हूँ क्या हेड मेरा नल के बराबर है। अगर ऐसा है ख़त्म करो, रिटर्न का मतलब ख़त्म, फंक्शन आने चाहिए आपको, रिकर्जन भी आनी चाहिए आपको। अभी तक दस दस घंटे पढ़ाया हमने रिकर्जन। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले प्रिंट कर दो यार। क्या प्रिंट कर दो यार, अपना जो भी हेड है इस समय जो मुझे पास की हुई है वैल्यू उसका डेटा। आफ्टर that यहाँ पे मत लिखो head is equal to head dot next, आप वापस से फंक्शन को कॉल लगा दो। कॉल लगाया और कॉल लगाते समय हम ये काम करेंगे। क्या मतलब, हम हेड का नेक्स्ट अगली कॉल में पास दे रहे हैं। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही काम करेगा। ये देखिए, अगर मैं डिस्प्ले ए की जगह यहाँ पे इसको हटाते हैं, डिस्प्ले are कर दूँ तो भी सेम चीज़ प्रिंट होगी। और एक बार एक काम करते हैं ना, दोनों चीज़ें कर देते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डिस्प्ले आर ए, मैंने अपना हेड Node पास किया तो देखो सेम सेम आ गया आंसर। यहाँ पे कुछ इश्यूज आ रहे हैं, मेरा five three nine eight hundred इकट्ठा आ गया, क्यों? बीच में एक तो मैंने लाइन नहीं दी और दूसरा मैंने वहाँ पे गैप नहीं दिया, ठीक है। इसके फंक्शन को देखो, मैंने गैप नहीं दिया होगा, हाँ ये रहा, एक गैप दे दो। अब देखो रन किया, लो भाई, ठीक है। तो रिकर्सिवली भी हम प्रिंट कर सकते हैं, बहुत बढ़िया, रिकर्जन आना चाहिए आपको अच्छे से। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, आगे की चीज़ें देखते हैं। यहाँ पे कुछ लिखा है what will this function do. अभी मैंने प्रॉपर linked list इंप्लीमेंट नहीं कराई है। वॉइड फंक्शन दे रखा है, यहाँ पे पब्लिक स्टैटिक है पहले से मान लो, Node हेड दे दिया मैंने, अगर हेड नल के बराबर है रिटर्न, कॉल लगा दो हेड डॉट नेक्स्ट, उसके बाद प्रिंट करो head dot val plus this. अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ये जो मुझे दे रखी है चीज़, बहुत इंटरेस्टिंग कोड लिखा है। ये सेम कोड तो मैंने यहाँ पे लिखा है अभी, लेकिन फ़र्क क्या है ये देखो, सेम टू सेम कोड, छोटा सा डिफरेंस, छोटा सा डिफरेंस। और ये अगर आपने रिकर्जन तमीज़ से पढ़ा है ना यार, जो मानवी मैम ने पढ़ा है आपको, अगर आपने तमीज़ से पढ़ा है तो आप टू मिनट के अंदर इसका आंसर कमेंट्स में लिखना, अभी अब लिख सकते हो। सेम काम है, head null return, head null return, लेकिन यहाँ पहले मैंने प्रिंट कर दिया, यहाँ बाद में प्रिंट हो रही है सेम चीज़। अच्छा एक और चीज़, ये जो वैल है ये वैल डेटा है, मतलब समझ लो ये डेटा एक बारी के लिए, ठीक है। इन केस में जिसने भी मेरी स्लाइड बना दी इसको डेटा कर देते हैं यार, ये आपकी मर्जी है, जो भी आपने अपना Node क्लास बना रखी है ना, इंट डेटा Node नेक्स्ट, आप इंट वैल भी लिख सकते हो। अलग अलग कोडिंग प्लेटफॉर्म्स में वैल या फिर डेटा लिखा होता है, ठीक है। तो ये डेटा प्रिंट हो रहा है, बट यहाँ पे पहले कॉल लग रही है हेड नेक्स्ट, मैं यहाँ पे बाद में कॉल लगा रहा हूँ। ये फंक्शन है, ये फंक्शन है, दोनों में डिफरेंस क्या है? आप में से इंटेलिजेंट बच्चे समझ चुके होंगे कि उल्टी लिस्ट प्रिंट होने वाली है रिवर्स में। ऑप्शन देखते हैं, print all elements of link list गलत, print all elements except last one गलत, print alternate nodes of link list गलत, print all the nodes in reverse order बिल्कुल सही। यही होगा हमारे साथ एक्चुअली में। चलिए करके दिखाता हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर मैं ये छोटी सी चीज़ कट करके यहाँ लिख दूँ बस, अब देखना मैं रन करता हूँ। पहले तो सीधी लिंक प्रिंट होगी हमारी क्योंकि हमने डिस्प्ले किया था, ये देखो फाइव थ्री नाइन। अब अगला आगे देखो उल्टी लिस्ट प्रिंट हो गई। भाई ऐसा क्यों हो रहा है यार? भाई रिकर्जन के कॉल लगाने की पहली वाली दुनिया और कॉल लगाने की बाद वाली दुनिया आपको मैम ने पढ़ाया होगा रिकर्जन के लेक्चर के अंदर, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। चलिए यार इसको हम देखते हैं एक बार, यही जो चीज़ है ना इसको करते हैं कॉपी एंड एक काम करते हैं इसी को एक बार, ओहो चलो कोई नहीं, पेस्ट कर देते हैं। और मैं मान लेता हूँ मैंने अपनी लिस्ट ये बना रखी है, ठीक है, मैंने अपनी लिस्ट बना रखी है, कॉपी ये, ये देखिए, ये मेरी लिस्ट है जो कि मैंने बनाई थी। दूसरा, मैंने एक कॉल लगाया, डिस्प्ले, इस फंक्शन का नाम है डिस्प्ले आर रखा है मैंने। मैंने एक कॉल लगाया जिसमें अपना हेड नोड भेज दिया। अब ये मेरा वो फंक्शन है, तो ये फंक्शन क्या काम करेगा, इसको एक बार ड्राई रन करके देखते हैं। ये तो हमने देख लिया कि ये रिवर्स में लिस्ट को प्रिंट कर रहा है, लेकिन क्यों क्यों ये रिवर्स में लिस्ट को प्रिंट कर रहा है, ये सब हम जानते हैं वैसे तो, अगर आपने रिकर्जन पढ़ा है, लेकिन देखते हैं। हम पहले यहाँ गए, हमने ए पास किया, यहाँ पे ए है ये, तो इसने क्या क्या हेड नल है, नहीं नहीं नहीं, आगे बढ़ो। System dot out print head dot data, print head dot, अच्छा मैंने पहले वाली चीज़ ले ली, I am so sorry यार, यहाँ मैंने पहला वाला ये रख दिया, मेरे को ये रखना था, ठीक है, ये तो सीधी वाली चीज़ है, एक बार हटाते हैं इसको, कट, ठीक है, या इसको भी ड्राई रन करके दिखाता हूँ। ये नॉर्मली हम लिस्ट को प्रिंट कर रहे हैं, रिवर्स में नहीं प्रिंट कर रहे। तो ये देखिए, पहले हमने system dot out A dot data print कर दिया, यानी कि फाइव प्रिंट किया। फिर हमने क्या किया, हमने कॉल लगा दी हेड डॉट नेक्स्ट, यानी कि थ्री। तो अब यहाँ पे कॉल लग गया बी के साथ, फिर बी का डेटा प्रिंट हुआ, पहले चेक हुआ बी नल है नहीं, बी का डेटा प्रिंट हो गया, थ्री प्रिंट हो गया। फिर हमने कॉल लगा दी बी डॉट नेक्स्ट को, यानी कि इसको कॉल लगा दी। फिर हम इधर गए, हमने चेक किया क्या ये नल है, नहीं, इसका डेटा प्रिंट करो नाइन। फिर इसके अगले को कॉल लगा दो, डी को कॉल लगाया मैंने यहाँ पे, फिर चेक किया क्या डी नल है, नहीं, आगे बढ़ो, डी का डेटा प्रिंट करो, यानी कि एट एंड सो ऑन सिक्सटीन। आप समझ सकते हो। जैसे हम इस पर आ गए और फिर मान लो सिक्सटीन पे जब आए तो क्या ये नल के बराबर है, नहीं, सिक्सटीन को हमने प्रिंट कर दिया। हम इस पर आए डिस्प्ले हेड डॉट नेक्स्ट, अब सिक्सटीन डॉट नेक्स्ट नल है, तो अब मैंने नल को कॉल लगाई, जब मैंने कॉल ही नल को लगाई तो चेक हुआ क्या ये नल है, यस, रिटर्न, फंक्शन खत्म, ठीक है। लेकिन अगर इस मेरे को इसका यहाँ पे ये प्रिंट करना है, सीधी वाली लिस्ट प्रिंट करनी है, ठीक है, अगर मेरे को सीधी वाली लिस्ट प्रिंट करनी है, कॉपी करते हैं, यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं और इसका हम नाम बदल देते हैं, डिस्प्ले रिवर्स रख देते हैं इस फंक्शन का, इसमें हम ए को पास कर देंगे, ठीक है। इधर आ जाते हैं कोड में, इसको ठीक कर देते हैं यार हम, पहले हम प्रिंट करते हैं, फिर ये ये नॉर्मल डिस्प्ले का कोड है, हम एक नया फंक्शन बना देते हैं जो कि रिकर्सिवली मेरा उल्टी लिस्ट को डिस्प्ले कर रहा है, ठीक है। तो डिस्प्ले रिवर्स नाम से बना दिया। यहाँ पे बस फ़र्क क्या है कि मैं इसको चेंज कर रहा हूँ, मतलब कॉल मैं लगाने के बाद प्रिंट कर रहा हूँ, ठीक है। अब इसको ड्राई रन करते हैं, ये रहा। अब इधर आ जाते हैं, इसका हम आउटपुट लेते हैं, हम ड्राई रन करके देखते हैं रिवर्स का, रिवर्स, ठीक है। वेरी वेरी अमेजिंग थिंग है। यहाँ पे हमने सबसे पहले ए को पास किया, नोड हेड की जगह ए पास हुआ, क्या नल के बराबर है, नहीं, तो प्रिंट करो, नहीं, कॉल लगा दो, ठीक है। तो इसके लिए यार कॉल स्टैक बनाने की ज़रूरत है इनफैक्ट यार, तो थोड़ा इसको छोटा कर देते हैं हम हम थोड़ा कॉल स्टैक बना लेते हैं। ये हमारा कॉल स्टैक होगा, ठीक है। थोड़ा साइज़ कम कर देते हैं इन सारी चीज़ों का, कॉल स्टैक वाली चीज़ें यार मानवी मैम आपको पढ़ा चुकी है, आई होप आपको याद हो। इस स्टैक के अंदर फंक्शन कॉल्स आ रही है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने मेन के अंदर डिस्प्ले रिवर्स, इसका मैं ऐसे नाम दे रहा हूँ, ए के साथ पास किया। पहला कॉल मेरा ये लगा, ये कॉल लगाया, ठीक है, बहुत बढ़िया। हम इधर आए, यहाँ पे हमारा ए नोड गया, ठीक है, डिस्प्ले रिवर्स वाला कॉल लगा, मेन से जो लगा है। फिर हमने चेक किया if head equal to equal to null, इसमें हम एक ही जगह ना इसका डेटा लिख देता हूँ एक बारी के लिए, आपको समझ आ जाएगा, या ए ही लिख दो, ठीक है, डेटा लिख रहा हूँ मैं एक बारी के लिए, समझना, ठीक है। हमने इस फाइव वाले को पहले कॉल लगाया, समझ लो बस, बस आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए लिख रहा हूँ, कमेंट्स में बॉम्बार्डिंग मत कर देना कि गलत लिख रहे हो, ठीक है, है तो ये गलत टेक्निकली। अब हम इधर आए, हमने पास किया ये फाइव वैल्यू के साथ, क्या ये नल के बराबर है? ना ना ना, आगे बढ़ो। डिस्प्ले आर, वापस से कॉल लगाओ, किसको? वापस से कॉल लगा दो, वापस से कॉल लगा दो। इनफैक्ट हमने वहाँ पे ना एक गलती कर दी, इधर आओ, यहाँ पे भी रिवर्स कॉल लगाना है ना, देखो फंक्शन ये है, ठीक है। हाँ। यहाँ देखिए मैंने सबसे पहले ए पास किया, क्या नल के बराबर है? नहीं, आगे बढ़ा। यहाँ देखिए मैंने कॉल लगाया head dot next, A dot next मेरा ये बी है टेक्निकली, तो मैंने कॉल लगा दिया इस थ्री वाले को, ठीक है। अगेन ये थ्री निकला गलत है बट समझो। अब जैसे ही मैंने कॉल लगाया, क्या मैं अगली लाइन पे गया? नहीं, मैं अगली लाइन पे कभी गया ही नहीं, मैं अगली लाइन पे कभी गया ही नहीं, मैं कॉल पे आ गया। अब यहाँ पे थ्री गया, ये वाला बी वाला नोड गया, चेक हुआ क्या नल के बराबर है? यार नहीं, नल के बराबर तो नहीं है। तो एक काम करो, कॉल लगा दो इसके नेक्स्ट को, यानी कि नाइन को कॉल लगा दो। तो वापस से मैंने यार कॉल लगा दिया यार डिस्प्ले रिवर्स नाइन वाले को। फिर जब नाइन पे कॉल लगाया, चेक किया क्या नल है? नहीं, वापस से कॉल लगा दो नाइन के नेक्स्ट को। मैंने वापस कॉल लगा दिया किसको यार, डिस्प्ले रिवर्स एट को कॉल लगा दिया नाइन का नेक्स्ट। फिर यहाँ पे जब एट को कॉल लगाया, क्या नल के बराबर है? नहीं, डिस्प्ले रिवर्स इसका नेक्स्ट सिक्सटीन, तो मैंने डिस्प्ले रिवर्स सिक्सटीन को कॉल लगा दिया। फिर चेक किया क्या सिक्सटीन नल है? नहीं, मैंने सिक्सटीन के नेक्स्ट यानी कि नल को कॉल लगा दिया। तो मैंने यहाँ पे डिस्प्ले रिवर्स टेक्निकली मैंने यहाँ पे नल को कॉल लगा दिया, ठीक है, एन लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे नल। अब जब नल को कॉल लगाया तो चेक हुआ क्या हेड नल के बराबर है? यस, रिटर्न। रिटर्न का मतलब ख़त्म, तो ये फंक्शन मेरा ख़त्म, ठीक है। तो जैसे ख़त्म हुआ, इनफैक्ट ख़त्म हो गया तो क्लियर हो जाता है, स्टैक से उड़ गया, ख़त्म।
तो जब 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 ख़त्म होता है ना फंक्शन, तो वो वहाँ जाता है जहाँ से उसको कॉल लगाई जाती है। एंड ये नल वाला फंक्शन कॉल कहाँ हुआ था, यहाँ कॉल हुआ था। तो अब इसका काम ओवर। अब मैं इसकी नेक्स्ट लाइन पे आ जाऊँगा। कॉल किसने लगाया था, इस फंक्शन ने जो इसके ऊपर था। देखो ये जो एन है इसका कॉल इसने लगाया था। तो जब मैं इसको उड़ा दूंगा तो वापस से 16 वाले में आ जाऊंगा और ये लाइन हो गई। अब मैं प्रिंट कर दूंगा हेड डॉट डेटा, यानी कि 16 का डेटा। तो अब आप समझ गए होंगे क्यों उल्टी चीज़ें प्रिंट हो रही है। मैं 16 प्रिंट कर दूंगा। अब जैसे ये काम हुआ तो ये फंक्शन मेरा ख़त्म हो गया। टेक्निकली स्पीकिंग ये 16 वाला फंक्शन भी अब मेरा ख़त्म हो गया। जब ये ख़त्म हो जाता है, सारी लाइन ही ख़त्म हो गई, तो मैं इस पर आ गया। और ये कॉल लगी थी यहाँ से 8 वाले के इससे, जब मैं 8 पे था और इधर आया था, 16 के लिए कॉल लगाई थी मैंने, ठीक है। ये भी ख़त्म हो गया इसका काम, तो इधर आ गए, 8 प्रिंट हो गया, ठीक है। फिर ये फंक्शन ख़त्म हो गया, इसकी कॉल लगाई थी 9 के लिए, 9 में इधर थे हम, ठीक है, 9 में थे। फिर हमने ये प्रिंट कर दिया, समझ रहे हो ना, अब आप तो समझ गए होगे। 9 का प्रिंट हो गया, ये भी उड़ गया फंक्शन। फिर 3 में आए, 3 फाइनली प्रिंट हुआ, ये फंक्शन उड़ गया मेरा 3 वाला। फिर हम 5 में आए स्टार्टिंग में, ये उड़, ये ख़त्म हो गया, हम इधर आए, 5 प्रिंट हमारा यहाँ पे हो गया। एंड हमारा ये मेन की कॉल भी ख़त्म हो गई, एम्प्टी काम हो गया, ठीक है। इसलिए ये हमारी चीज़ प्रिंट हो गई। I hope यार रिकर्जन आपको आता है, अगर रिकर्जन नहीं आता तो ये चीज़ आपको समझ ही नहीं आई होगी। अब आगे बढ़ते हैं यार, अगला क्वेश्चन करते हैं कि क्वेश्चन एक फंक्शन है एक तरीके से, मेरे को लेंथ निकालनी है अब, ठीक है। इंप्लीमेंट अ मेथड या फिर function to find out the length of a link list. अब जैसे यार अगेन मैंने यहाँ पे linked list बना रखी है अपनी कुछ ऐसी, उठा लेते हैं इसको, कॉपी पेस्ट, ठीक है, ये मेरी linked list है। अब देखो जैसे मैंने डिस्प्ले करके दिखाया सेम तरीके से मैं लेंथ निकाल सकता हूँ लिस्ट की। ऑफ कोर्स जैसे यहाँ पे तो मुझे दिख रहा है 5 एलिमेंट्स है, आपको दे नहीं रखा होगा, आपको एक ही चीज़ दे रखी होगी जो कि हो गया हमारा ये वाला Node, यानी कि Node हेड। इस केस में वो हेड जो है वो ए है, ठीक है, ये दे रखा होगा। उसके बेसिस पे आपको बताना है कितने नंबर ऑफ नोड्स है। तो ऑलमोस्ट सेम हमारा फंक्शन रहने वाला है। आप बस करोगे क्या, ऑफ कोर्स आप फंक्शन में पास करोगे, मान लो आप लेंथ ऐसे निकालोगे, आपको प्रिंट करनी होगी लेंथ, तो आप लिखोगे इंट लेंथ, आप ऐसे लिख सकते हो इज इक्वल टू लेंथ नाम का एक फंक्शन बना दो, ठीक है। इसमें पास कर दो Node ए, अपना हेड पास कर दो, ठीक है, पास कर दिया। अब जो हमारा फंक्शन रहने वाला है सेम टू सेम फंक्शन चलेगा आपका डिस्प्ले की तरह, बस इसमें आपको एक काउंटर वेरिएबल रख लेना फंक्शन के अंदर। मान लो ये हमारा फंक्शन है, int data, int return type में रहेगा, इंट लेंथ नाम से, ठीक है। यहाँ पे आप लोगे Node ए, और फंक्शन के अंदर बस आपको स्टार्टिंग में एक वेरिएबल काउंट रखना है, इनिशियलाइज कर दो काउंट को ज़ीरो से, और बाद में जैसे ही आप लूप चला रहे हो काउंट को बढ़ाते रहो एक से, आपका आंसर आ जाएगा। बहुत ज़्यादा सिंपल यार, करके दिखाता हूँ मैं आपको। पहले तो इसका कोड करते हैं कुछ कुछ, इवन यहीं लिख देता हूँ कोड, एक काम करता हूँ, ये हमारा फंक्शन है, ये तो मेरा मेन के अंदर जाएगी ये चीज़ें। एक काम करते हैं, थोड़ी सी जगह बनाता हूँ, ठीक है। ये लाइन तो आप मेन में लिखोगे, फिर जो ऑरेंज से मैं लिख रहा हूँ वो फंक्शन होगा, ठीक है। पब्लिक स्टैटिक इंट लेंथ ये, ठीक है। आप सबसे पहले एक काउंटर वेरिएबल बनाने वाले हो यहाँ पे, फिर आप क्या करोगे, सेम वो लूप लगा सकते हो, कौन सा, कि भाई वाइल ये जो आपका हेड है आप टेम्प में भी ले सकते हो, या ए है sorry, while a is not equal to null, ठीक है, a is not equal to null, आप simple instead of printing that thing आप काउंट को ऐड कर सकते हो, काउंट प्लस प्लस कर दो और a is equal to a dot next कर दो, ठीक है, बंद कर दो इसको, कोड हटा दो, और लास्ट में आप हटाने से पहले एक बार रिटर्न कर देना यार किसको, अपनी इसको काउंट को, ये काउंट ही आपका लेंथ होगा, ठीक है भाई। आ, एक बार इसको यहीं की यहीं ड्राई रन करके देखते हैं, पहले कोड लिखते हैं फिर ड्राई रन करते हैं। आ, मैं कोड लिखूंगा आपको समझ आप, अपने आप आ जाएगा। हमारी लिस्ट कुछ ऐसी आप देख सकते हो, ये पांच नोड्स हैं हमारे, ठीक है। इनफैक्ट एक और नोड ऐड कर देते हैं, नोड एफ, कोई भी नाम दे सकते हैं, ई टू एफ वन कुछ भी दे सकते हो, ठीक है। इसके अंदर हम दे देते हैं twenty three and E dot next is equal to F, ठीक है, बन गई हमारी। इंस्टेड ऑफ डिस्प्लेइंग हम लेंथ निकालने की कोशिश करते हैं, ठीक है। हम डायरेक्टली प्रिंट भी कर सकते हैं साउट और लेंथ, लेंथ ऑफ नोड, इसमें हम पास कर देते हैं ए नोड, ठीक है। अब ये फंक्शन हमने बनाया नहीं है, हमें बनाना पड़ेगा, तो एक फंक्शन बना लेते हैं यार यहाँ पे, ठीक है। इधर आ जाते हैं, हम लिख देते हैं यार पब्लिक स्टैटिक इंट, क्योंकि रिटर्न करना है हमें लेंथ, और ये एक्सेप्ट करेगा एक नोड, मान लेते हैं नोड हेड या नोड ए कुछ भी। अब यहाँ पे मैं क्या बोल रहा था, डिस्प्ले वाला कोड ही चलने वाला है आपका। देखो यही वाला कोड है, इसको इवन उठाओ, कॉपी पेस्ट करो कि भाई जब तक ये नल के बराबर नहीं होता, बस प्रिंट करने की जगह आप क्या करो, काउंट को प्लस प्लस कर दो और एक काउंट दे दो यहाँ पे भाई, int count is equal to zero initially. जैसे ही आपका नल पहुंच जाएगा आप रिटर्न कर दो काउंट को। एक बार रन करके देख सकते हो, तो आप देख सकते हो छः नोड्स है तो लेंथ मेरी सिक्स आनी चाहिए। रन करके देखते हैं यार, रन किया, छः आ रहा है आंसर भी, बिल्कुल परफेक्ट आंसर आ रहा है, ठीक है। अगर मान लो मैं ये नोड हटा दूं एफ वाला और यहाँ से भी कनेक्ट ना करूँ, फिर देखता हूँ पाँच आना चाहिए आंसर, देखो पाँच आ गया आंसर, ठीक है। एक बार इस कोड को देखते हैं कि भाई ये कोड चल क्यों रहा है, इसका हम ड्राई रन करके देखते हैं, how is this code even working, ठीक है। आ जाते हैं यार लेंथ वाले कोड में, काफ़ी सिंपल है यार ये भी।
तो इसको यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। इसको मैंने यहाँ लिख दिया एंड अपनी जो लिस्ट है उसको भी ले आते हैं यार, ठीक है। ये था मेरा list, link list, copy paste, ठीक है। तो देखो कुछ ऐसा मैंने बना रखा था। अभी के लिए अगर मैं ड्राई रन के लिए ये वाली linked list ले लूँ अपनी, तो यहाँ पे लिख देते हैं अपना आउटपुट, लेट्स सी कि क्या होने वाला है, ठीक है भाई। तो हम हमने लेंथ प्रिंट की मेन फंक्शन में, हम इस फंक्शन में गए तो ए नोड हमारा यहाँ पे पास हुआ है हेड के तौर पे, ठीक है। तो ऐसा हुआ है कि हमारा हेड आ गया है इधर, ठीक है। इसको थोड़ा सा और हम इधर कर देते हैं यार, हमारा हेड आ गया इधर, हेड। अब मैंने क्या किया, काउंट बनाया वेरिएबल, यहाँ वो भी लिख देते हैं। काउंट की वैल्यू अभी के लिए ज़ीरो है और यहाँ पे while head is not equal to null, count plus plus, ठीक है। चेक किया हमने, क्या ये नल के बराबर है, नहीं, काउंट में बढ़ा दो एक, count plus plus, head is equal to head dot next, तो head is equal to head dot next, ठीक है, head is equal to head dot next, बहुत बढ़िया। फिर हम अगले राउंड में आए, चेक किया क्या हेड नल के बराबर है, नहीं है, ठीक है भाई, अंदर जाओ लूप के, काउंट प्लस प्लस, काउंट बढ़ा के टू कर दिया। फिर head is equal to head dot next, तो हेड को मैं आगे ले गया, head is equal to head dot next. फिर वापस से चेक किया क्या नल के बराबर है, नहीं, अंदर जाओ, काउंट प्लस प्लस, काउंट की वैल्यू थ्री हो गई। फिर हमने चेक किया head is equal to head dot next कर दिया, इसको हम आगे ले गए। फिर ये आइट्रेशन खत्म हो गई लूप की, अगली में आए, क्या नल के बराबर है, नहीं, अंदर जाओ, काउंट प्लस प्लस और head is equal to head dot next, head इधर इधर आ गया। फिर ये वाली लूप की इटरेशन खत्म हो गई, हम इधर आ गए, क्या हेड नल के बराबर है, नहीं, लूप के अंदर जाओ, काउंट प्लस प्लस, वैल्यू हो गई five, head is equal to head dot next, head आ गया नल पे। फिर हम वापस से अगली इटरेशन में गए, क्या हेड नल के बराबर तो नहीं है, है, लूप हमारा खत्म। रिटर्न काउंट, काउंट क्या है फाइव, देखो आउटपुट फाइव आ गया और यही हमारी एक्चुअल में लेंथ है। तो ये लेंथ का फंक्शन बिल्कुल बढ़िया है और काम कर रहा है, बिल्कुल एक जैसा था। आगे बढ़ते हैं यार अपने कोर्स में, मतलब इस लेक्चर में। अब इससे पहले कि मैं ये वाला आपको मेथड समझाऊं इंसर्ट एट एंड, हम यहाँ पे यार कुछ कुछ चीज़ें कर सकते हैं जो अभी तक हमने नहीं की है linked list के बारे में। जैसे कि linked list का एक दूसरा इम्प्लीमेंटेशन, मतलब जैसे मैंने एरे लिस्ट आपको सिखाया था ऊप्स के लेक्चर में, तो एरे लिस्ट नाम की मैंने एक क्लास बना दी थी, ठीक है, ताकि ऐसा सीन हो रहा था। इधर देखो, इधर ही दिखा देता हूँ, ऊप्स में आते हैं और एरे लिस्ट खोलता हूँ। ये देखिए यार, एरे लिस्ट में मैंने आपको क्या सिखाया था, मैंने क्लास एरे लिस्ट बना दी यहाँ पे, ठीक है, जिसके अंदर मैंने इसके एट्रीब्यूट्स भी दे दिए। फिर मैंने क्या कहते हैं, यहाँ देखो सारी चीज़ें यहाँ हो रही थी, ऐड के अंदर एक नया एरे बन रहा है, सारी चीज़ें। तो ऐसे मैं public static class link list भी बना सकता हूँ अपनी खुद की। मतलब मैं ये चाहता हूँ, इधर देखिए, हम इधर आते हैं सबसे पहले तो linked list के अंदर, कहाँ गया भाई linked list, basic L N खोलते हैं, राइट। अभी तक हम क्या कर रहे थे, हमने सिर्फ Node क्लास बना रखी थी और कुछ नहीं। यहाँ आप देखोगे एक तो ये तो फंक्शंस है हमारे डिस्प्ले वाले, ये तो नॉर्मल फंक्शंस है, ठीक है। ये मैंने एक बस Node क्लास बना रखी थी, एक नया डेटा टाइप, दैट्स इट. लेकिन मैंने एज सच ना linked list की कोई वो नहीं बनाई थी, Link list as a non primitive data type. जैसे हम एरे डिक्लेयर करते हैं ना, ऐसे मैंने ऐसा कुछ नहीं बनाया कि यार देखो इस केस में तो मेरे को ये करना पड़ रहा है बार बार कि अपने आप से मैंने नोट्स बनाए, खुद से मैंने उनको कनेक्ट किया और मान लिया हमने कि ये एक linked list है, ठीक है, दिस इज़ फाइन। बट मैं ये चाहता हूँ, एक बार इसको थोड़ा इधर आ जाते हैं Java क्लास और लिख देते हैं इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है, डॉट Java. दूसरा इम्प्लीमेंटेशन देखते हैं इसका। अब मैं कुछ ऐसा चाह रहा था यार, इसमें थोड़ा और बड़ा कर देते हैं इसको कि पी एस वी एम में जब मैं लिखूँ अंदर जाके, यहाँ पे जब मैं ये लिखता था ना इंट ऐसे A R R is equal to new int five जैसे ऐसे, तो ऐसे टाइप की मैं linked list बनाना चाह रहा हूँ कि जैसे मैं सीधा सीधा ये बना दूँ linked list, जैसे हम एरे लिस्ट में करते हैं ना, ये देखो वैसे तो इंटरनल linked list हमारे पास अवेलेबल है, ये देखो ऐसे, लेकिन हम इसको रखेंगे नहीं अभी, Java के अंदर इंटरनल linked list होती है, उसकी अभी हम बात नहीं करेंगे। मैं खुद से एक linked list बनाऊँ जिसका मैं ऐसे नाम रख देता हूँ, स्मॉल में रख देते हैं linked list, ठीक है, और फिर इसका मैं एक अपनी खुद की लिस्ट बनाऊँ, जैसे इंट ए आर आर लिखता हूँ ना, वैसे ही linked list एल, ठीक है, या L L is equal to new, ठीक है, linked list, ऐसा करके मैं कुछ बनाऊँ न्यू linked list, ठीक है, जैसे मैं Node बना रहा था। और ये करते ही जब मैंने ये बना दी ना, मैं चाहता हूँ मैं ऐसे अपनी linked list की शुरुआत करूँ कि अभी एम्प्टी है मेरी लिस्ट, और अगर मैं लिखूँ एल एल, जो इस linked list का मैंने नाम दिया है, एल एल डॉट ऐड नाम का एक फंक्शन बना दूँ कि भाई इसमें मैं ये लिख दूँ फोर, तो ऐसा हो कि हमारी linked list कुछ ऐसी बन जाए। फिर एक आ गया हेड आ गया हमारे पास, फिर अगर अगर मैं अगली लाइन में लिखूँ एल एल डॉट ऐड वापस से फाइव, तो हमारी linked list कुछ ऐसी बन जाए फोर फिर फाइव आ जाए आगे। जैसे एरे लिस्ट मैंने बनाई थी, या एरे होता है, एरे लिस्ट में ऐड करते रहते हैं ना पीछे, वैसे ही मैं linked list चाहता हूँ। तो इसको हम कैसे बनाएंगे? यूजिंग ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, यानी कि यूजर डिफाइंड डेटा टाइप, ठीक है। समझाता हूँ अच्छे से। एक बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि हमें अपनी क्लास जो Node है वो तो अभी भी बनानी पड़ेगी। देखो पब्लिक स्टैटिक class Node, ये तो मुझे बनानी ही पड़ेगी चाहे कुछ भी हो, इंट डेटा और Node नेक्स्ट, ठीक है, ये मेरे को करना पड़ेगा। इसमें हम कंस्ट्रक्टर भी बना सकते हैं यार, Node इंट डेटा, एंड यहाँ पे हम लिख देंगे this dot data is equal to data, ठीक है, बहुत बढ़िया बन गया हमारा। Node क्लास तो बनानी थी। अब साथ ही साथ मैं बना देता हूँ अपनी public static class link list, जैसे ये जो था देखो linked list. अब आप देखोगे ये रेड रेड हट गया, यहाँ से एरर हट गया मेरा, क्योंकि इस नाम की मैंने एक क्लास बना दी। इस क्लास में मैं ऐसा कुछ करूं कि हमारा काम होना शुरू हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे पता है मैं क्या बनाने वाला हूँ, हर linked list का, इधर देखिए इम्प्लीमेंटेशन पे आते हैं सबसे पहले तो। इम्प्लीमेंटेशन कहाँ है यार, implementation of singly link list. अभी मैं singly linked list की बात करूंगा और वापस से इम्प्लीमेंटेशन देखते हैं इंपॉर्टेंट वाली, ठीक है। स्टार लगा रहा हूँ यहाँ पे मैं एक, मैं यहाँ पे ये चाहता हूँ अपनी इस linked list में, हर linked list में होता क्या है, मान लो ये एक linked list है one three five four two three या सेवन ले लो, अलग नंबर ले लो, ये भी ले सकते हैं वैसे तो सेम नंबर भी तो हो सकते हैं यार। ऐसी linked list मेरी बने एक, ठीक है। हमेशा ये मेरा हेड होता है, तो linked list में ना कुछ चीज़ें होती है, एक होता है हेड, ये होता है ऑफकोर्स मेरा एक टेल, और ये कनेक्टेड होता है टेल मेरा हमेशा नल से। तो हम अब ऐसी linked list इंप्लीमेंट करते हैं जिसमें हम एक हेड मेंटेन करें हमेशा, एक टेल मेंटेन करें हमेशा, और अपने खुद के फंक्शंस बनाएं। जैसे कि ये linked list मेरी बनी पड़ी है, इसके बाद अगर मैं लिखूं L L dot add seven, तो क्या हो कि यहाँ पे सेवन ऐड हो जाए और वो नल को पॉइंट करे और अपनी टेल भी मेरी फिर सेवन पे आ जाए। समझ रहे हो, ऐसा टाइप का कुछ हमें करना है यहाँ पे। तो ऑफकोर्स एक मेरे को हेड रखना पड़ेगा, तो इस linked list का एक मेंबर रहने वाला है यार मेरा Node हेड, ठीक है, ये इस क्लास में मैं रख रहा हूँ, और हेड मेरा इनिशियलाइज कर दूंगा मैं नल से, ठीक है। हम ऐसे इनिशियलाइज कर सकते हैं बाय the way. फिर मैं रखूँगा Node टेल, इसको भी मैं एक बारी के लिए नल से इनिशियलाइज करूँगा, ठीक है। हम इसमें और भी प्रॉपर्टीज रख सकते हैं, जैसे कि साइज। मान लो मैंने ये linked list बना दी फोर फाइव, मैं डायरेक्टली प्रिंट करना चाह रहा हूँ L L dot size method से, जैसे एरे लिस्ट में होता है, मैं ये लिखूँ और मेरा काम हो जाए, मैं ये भी चाहता हूँ करना। तो ये सारी चीज़ें बनाएंगे, पर एक एक करके बनाएंगे। तो सबसे पहली जो हम यहाँ पे चीज़ कर सकते हैं linked list के अंदर, हम पहला फंक्शन बना सकते हैं। अब ये इस क्लास के अंदर का फंक्शन होगा, जैसे डिस्प्ले फंक्शन बनाया था वैसे ही इसमें, और उस फंक्शन का नाम हो सकता है हमारा insert at end. Insert at end मतलब मेरे पास अगर कोई ये ऑलरेडी एग्जिस्टिंग linked list है, मैं ये चाहता हूँ ये फंक्शन बनाऊँ कि एल एल, मैं ऐसे करूँ एल एल और फंक्शन का नाम रखूँ मैं इंसर्ट एट एंड, ठीक है, और यहाँ पे मैं नंबर दूँ एक। तो इस स्टेटमेंट का मतलब ये हो जाए कि जो मेरी एग्जिस्टिंग linked list थी वो कुछ ऐसी बन जाए, एग्जिस्टिंग linked list मेरी कुछ ऐसी बन जाए, ठीक है, कि अब यहाँ पे लास्ट में सेवन ऐड हो गया एक, तो ये मेरी टेल बन जाएगी ऑफ कोर्स, और ये नल को पॉइंट करेगा। टेल हमेशा वो होता है जो लास्ट वाली चीज़ होती है, ठीक है। जैसे मैंने ये किया तो ये आ जाए। तो ऐसे टाइप का फंक्शन मैं कैसे बनाऊंगा अगर मेरे को इन जनरल भी linked list दे रखी है और मेरे को टेल दे रखी है linked list की, देखना फ़ायदा। तो बहुत ही सिंपल आंसर होगा यार इसका। मान लो ये मेरी टेल है ऑलरेडी एग्जिस्टिंग, मेरे को लास्ट में सेवन डालना है, इतना बेहद सिंपल काम हो गया है। ये देखो यहाँ पे अगर मैं सेम टू सेम लिखूँ, मान लो ये सीन था मेरा, मुझे एट द एंड सेवन डालनी है, तो मैं सिंपल एक काम करूँगा, एक नया Node बनाऊंगा सबसे पहले जिसमें सेवन डेटा डालूंगा। जो मेरी टेल थी पहले वो नल को पॉइंट कर रही थी, मैं टेल को पॉइंट करा दूंगा सेवन को, दैट्स इट.
और इन जनरल मैं एक और काम करूँगा, मैं मैं टेल इज इक्वल टू जो भी ये नया मैंने नोड बनाया था उस पर पॉइंट करा दूंगा अपनी टेल को, ताकि ये मेरा टेल हो। एंड नॉर्मली ये नल को ही पॉइंट करेगा क्योंकि हमने एक नया नोड बनाया था और डिफ़ॉल्ट केस में वो नल को पॉइंट करता है, ठीक है। तो ऐसे टाइप की मैं फंक्शन बना सकता हूँ इंसर्ट एट एंड। अब ऑब्वियसली यार देखो वो मैं काम यहाँ से भी कर सकता था, अपने इसमें जाते हैं, अगर मैं बेसिक्स एल एल पे जाऊँ तो इधर भी मैं एक फंक्शन बना सकता हूँ। जैसे ये मेरी एक linked list ऑलरेडी मैंने खुद से बना रखी है, है ना, तो यहाँ पे मैं एक फंक्शन बना सकता हूँ public static void insert at end, उसके अंदर मैं नोड दे दूंगा, आगे तक जाते रहूँगा, जैसे ही टेल पे आ जाऊँगा मैं फंक्शन इंसर्ट कर दूंगा, ठीक है। तो वो काम हम कर सकते हैं डेफिनेटली, वो करेंगे इनफैक्ट, उसको एक क्वेश्चन रखेंगे। बट अभी के लिए मेरे पास एक टेल आ गई, मेरे पास यहाँ पे एक हेड आ गया, बहुत बढ़िया यार। अब मेरे को और क्या प्रॉपर्टी चाहिए थी, एक साइज़ चाहिए था, साइज़ को हम बाद में रखते हैं एक बारी के लिए, बस ये देखते हैं कि हेड है और टेल है। अब यहाँ पे ना हम फंक्शंस बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इंसर्शन फंक्शन ही लगेगा हमारा, तो एक फंक्शन बनाते हैं हम यहाँ पे और फंक्शन का हम नाम रख देते हैं वॉइड वॉइड इंसर्ट एट एंड, ठीक है। ऑफ कोर्स यहाँ पे हमें ऐसे इंसर्ट एट एंड एक डेटा मिलेगा हमें, वही इंसर्ट करना होगा। इंट डेटा नाम से हम ले सकते हैं इसको, ठीक है। को भी वैल्यू मिलेगी, इंट वैल्यू भी लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है, जो कि मेरे को इंसर्ट करनी है एंड में। तो यहाँ पे सिंपल मैं कुछ कुछ चीज़ें चेक करूँगा। सबसे पहले इंसर्ट का तरीका मैंने क्या बताया था, जैसे इधर आओ वापस से स्टेप बाय स्टेप आपको समझाता हूँ। हम इधर है, ये हमारी लिस्ट है। अगर हमारे पास कोई टेल है, पॉइंट नंबर वन, अगर हमारे पास कोई टेल यहाँ पे प्रेजेंट है, कोई टेल हमारे पास यहाँ पे प्रेजेंट है, तो क्या करो, सबसे पहले तो हमें एक नया नोड बनाना है, उसके अंदर ये वैल्यू डालनी है, ठीक है। तो इधर आ जाते हैं, सबसे पहले मैं एक नया नोड बनाऊंगा, नोड टेम्प रख सकते हैं, उसका नाम हम कुछ भी रख सकते हैं, is equal to new node, और उसके अंदर मैं ये वैल्यू डाल दूंगा। बन गया एक नया नोड, बहुत बढ़िया। फिर मैं क्या करूँगा, जो मेरी एग्जिस्टिंग टेल है, एग्जिस्टिंग टेल जो नल को पॉइंट कर रही है, जिसका नेक्स्ट नल है, इस टेल के नेक्स्ट को मैं बना सकता हूँ ये टेम्प, ठीक है। इससे क्या होगा, टेल टेम्प से कनेक्ट हो जाएगी। एंड देन फाइनली मैं tail is equal to temp लिख दूंगा। इसका मतलब ये होगा बस कि टेल आगे चले जाएगा, ठीक है, टेम्प पे चले जाएगा मेरा। पहले टेल को कनेक्ट करना है, बाद में ये काम करना है, ज़रूर ध्यान देना। अब ये जो फंक्शन है ये ऑलमोस्ट सही है, लेकिन इसमें एक इशू है। ये तभी वैलिड होगा जब मेरे पास कुछ होगा linked list के अंदर, जब मेरे पास कुछ होगा। अगर linked list मेरी खाली पड़ी है, इसका क्या मतलब है, मैं पहला एलिमेंट चाहता हूँ बनाना, ठीक है। तो कुछ केसेस होंगे यहाँ पे ऑफकोर्स। अगर मान लो मेरे पास एम्प्टी linked list पड़ी है और मैंने फंक्शन लिख दिया एल एल डॉट ऐड, मतलब या फिर insert at L L, L L dot insert at, L L हमारी लिस्ट का नाम होगा, जो लिस्ट का ऑब्जेक्ट बनेगा उसका नाम। इंसर्ट एट एंड मैं कहता हूँ पहला नोड मैं चाहता हूँ वन इंसर्ट हो जाए। तो अगर लिस्ट ही मेरी एम्प्टी है तो मैं क्या करूँगा, मैं एक नोड बनाऊंगा, उसका नाम वन रखूंगा, वही मेरा हेड होगा एक बार के लिए, क्योंकि पहला नोड वो है, और वही मेरा टेल होगा क्योंकि लास्ट नोड भी वही है, ठीक है। तो इफ़ यहाँ पे देख लेंगे हम सीधा सीधा, ये तो हमें देखो एनी के एनीवेज बनाना ही है एक नया नोड जिसमें वो वैल्यू हमें डालनी ही डालनी है, लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा if else वाली कंडीशन लगा सकते हैं बिना कनेक्ट करे। सबसे पहले तो यार ये चेक करो क्या मेरा जब लिस्ट एम्प्टी है, वो लिस्ट तब एम्प्टी होती है हमेशा हमारी जब हमारा हेड या फिर टेल दोनों ही नल होते हैं। तो हम लिख सकते हैं if head equal to equal to null, ठीक है, बहुत सिंपल। तो हमारा टेल भी नल ही होगा क्योंकि ज़ीरो हमारा साइज है यहाँ पे। अगर ऐसा सीन हो रहा है तो सिंपल एक काम आप करो, सबसे पहले head is equal to temp, मतलब जो मैंने नया नोड बनाया था उसी को हेड मान लो, ठीक है। फिर उसके बाद एक और चीज़, tail is equal to temp as well, ठीक है, टेल भी हमारा वो बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ आ गई, that's it. इसके आगे आपको और कुछ नहीं करना, ये दोनों हम आपका हमारा बिल्कुल क्या कहते हैं आपका काम हो चुका है यहाँ पे। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, राइट। अब यहाँ पे आपको देखना है एल्स, या तो देखो मेरा हेड नल होगा या फिर हेड नहीं, नल नहीं होगा हमारा, राइट। एल्स बस आपको सिंपल सा ये काम करना है भाई, जो मैंने पहले लिखा था कि हमारा tail dot next is equal to temp और tail is equal to temp. एक बार देखते हैं कि ये काम करेगा कैसे, ये एरर क्यों दे रहा है छोटा सा। अच्छा अच्छा, ये देखो ये एरर क्यों दे रहा है, अभी आपको समझा दूंगा बाद में, ठीक है। ये भी इंटरेस्टिंग है काफ़ी, एरर नहीं है वो, एक शॉर्टकट बता रहे हैं। देखो अगर हमारे पास नोड ही नहीं है तो हम क्या करेंगे, पहले नोड हमने बनाया, वापस से दिखा देता हूँ। For empty list, for empty list, सबसे पहले एम्प्टी लिस्ट आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कि अगर मेरा जो हेड है, if head is null, अगर हेड की value equal to equal to null है, ठीक है, तब मेरी लिस्ट एम्प्टी है। एम्प्टी लिस्ट है तो मैं एक नया नोड तो हमेशा ही बना रहा हूँ, ये तो मेरा कॉमन चीज़ है। फॉर एनीथिंग सबसे पहले तो मैं एक नया नोड बनाऊंगा, node temp is equal to new node, new node और ये वाली वैल्यू जो मेरे को ऐड करनी थी, ठीक है। अगर ये तो हमारा बन गया, देखो यहाँ पे ऐसे टेम्प नाम से बन गया टेम्प और वैल्यू वन चले गई। अगर लिस्ट एम्प्टी है तो मैं चाहता हूँ पहला एलिमेंट आ रहा है हमारा अभी, यही मेरा हेड बन जाए, यही मेरा टेल बन जाए। तो मैं यहाँ पे क्लियर लिखूंगा हेड भी इक्वल टू टेम्प बन गया, मेरा हेड भी अब टेम्प को पॉइंट कर रहा है और मेरा अब टेल भी टेम्प को पॉइंट कर रहा है। इनिशियली जो मेरे हेड और टेल थे वो नल के पास थे, मैंने लिखा भी था सबसे पहले क्लास में, ठीक है। दूसरा केस क्या होता है, for non empty, for non empty. अब नॉन एम्प्टी का मतलब होता है यार कि बस कोई कितने भी एलिमेंट्स हो, हो सकता है एक ही एलिमेंट हो। मान लो हमारे पास पहले से ये लिस्ट पड़ी थी, इसमें अलग अलग केसेस हो सकते हैं, बट ये लिस्ट पड़ी थी जिसमें पहले से फाइव है और यही मेरा हेड है अभी के लिए, ठीक है, यही मेरा टेल है, अगर वन साइज़ की लिस्ट को मैं लेता हूँ। और फिर मैं चाहता हूँ कि ये जो है ये इसके एंड में लगे, तो सिंपल आपको यहाँ पे काम करना है, यहाँ पे हेड आपका नल अगर नहीं है तो आप क्या करोगे, टेल के नेक्स्ट को जो पहले नल था आप टेम्प बना दोगे, टेल के नेक्स्ट को आप टेम्प बना दोगे और फिर टेल को भी आप टेम्प बना दोगे, ठीक है, ताकि हमारा ये अब हेड है ये टेल है, और ऑब्वियसली दो तीन साइजेस के लिए भी ये चीज़ काम करेगी। अच्छा, अब इस कोड पे आ जाते हैं, आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो अगर कभी भी इफ स्टेटमेंट के अंदर एक स्टेटमेंट है और एल्स में भी वो सेम स्टेटमेंट है, ये टेम्प है ये टेम्प है, तो ये रिडंडेंट है, मतलब हमें इसको tail is equal to temp तो आपको हमेशा ही करना है, right, tail is equal to temp आपको दोनों ही केसेस में करना है। तो ऐसे केसेस में ना ये देखो आपको ये बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप बस एक बार बाद, ये तो हमेशा ही करना है ना आपको, तो ये आप हमेशा कर दोगे कि एक second tail is equal to temp तो आप हमेशा ही बना दोगे, ठीक है। ये चीज़ हो गई हमारी यहाँ पे, बहुत ही बढ़िया, बहुत सही। इंसर्ट एट एंड आ गया। अब एक काम करते हैं यार, एक अपनी लिस्ट बनाते हैं और बाद में उसको हम प्रिंट भी करके देखेंगे, ठीक है। मैंने इसका नाम ऐड रख दिया था, यहाँ पे मैं रख देता हूँ इंसर्ट एट एंड, फिर यहाँ पे भी रख देता हूँ इंसर्ट एट एंड, और जैसे ही हम डाल देते हैं एक काम करते हैं डिस्प्ले करके देख लेते हैं, एल एल डॉट डिस्प्ले। अब नया फंक्शन बनाते हैं हम एक, ठीक है, डिस्प्ले नाम का, जो हम ऑलरेडी बना चुके थे पहले। अब पर क्योंकि एल एल डॉट है तो ये इस क्लास का फंक्शन है, इस linked list class के अंदर हम एक फंक्शन यूज़ कर रहे हैं। और एक और चीज़ यार, ये एक क्लास है, Node अपने आप में एक क्लास है। Node को मैं बस यहाँ पे एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप की तरह समझ रहा हूँ, ठीक है, जैसे इंट, स्ट्रिंग, लेकिन इस क्लास को मैं एक डेटा स्ट्रक्चर की तरह समझ रहा हूँ। डिफरेंस देखना दोनों में, ठीक है। अब मैं किस कहाँ पे था, हाँ डिस्प्ले। तो यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे एक फंक्शन बना दिया इसका, तो एक और फंक्शन बना लेते हैं यार, वॉइड डिस्प्ले। एक और चीज़ आप ये सोच रहे हो कि इसके आगे पब्लिक स्टैटिक क्यों नहीं लगाना, देखो ये ऑलरेडी इसके अंदर है पब्लिक स्टैटिक में, तो बार बार लिखने की जरूरत नहीं होती। अब वॉइड डिस्प्ले ये भी क्या रिसीव करेगा, Node हेड। हमें बस एक अपना हेड दे देंगे, और मैं पूरी की पूरी चीज़ डिस्प्ले करना चाहता हूँ, आप सब जानते हो बहुत ज़्यादा आसान है, बस इसमें यहाँ पे लिखना है वाइल हेड, वाइल हेड। अच्छा एक और चीज़, ये जो हेड है वैसे तो चलो इस फंक्शन में आएगा, लेकिन हम ऑलरेडी इसको यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, तो आप दूसरा नाम भी दे सकते हो, कुछ भी रख सकते हो, but anyways while head not equal to null, आप सिंपल बस प्रिंट करा सकते हो sout head dot data plus space, वही सेम जो हमने काम किया था, and head is equal to head dot next, ठीक है। अब अब आप सोचोगे ये वाला हेड अलग चीज़ है, ये वाली हेड अलग चीज़ है, ये इस डिस्प्ले फंक्शन के अंदर की चीज़ है, तो ये लोकल वेरिएबल है इसके लिए, टेंशन मत लेना मतलब उसकी, ठीक है। एक काम करते हैं, प्रिंट करा के देखते हैं। अच्छा एक छोटा सा एरर, अच्छा मैं हेड तो ऑफकोर्स दूंगा ही ना, कैसी बात कर रहा हूँ, नहीं हेड भी क्यों दूँ यहाँ पे, अच्छा ओके, ये मैं आपका linked list का क्लास का फंक्शन बना रहा हूँ, तो एक चीज़ यार गौर से देखना, यहाँ पर मैं जो गलती कर रहा हूँ ये देखो, इसको हटा दो। मैं कोई पैरामीटर नहीं देने वाला, मैं कोई पैरामीटर नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा यार? क्योंकि जब मैं अपनी linked list की क्लास बना रहा हूँ, ये अपने आप में एक डेटा स्ट्रक्चर है। ये जो है ये पूरा ये डेटा स्ट्रक्चर है जो मैंने ब्लू से हाईलाइट कर रखा है, राइट। गौर से देखो, this is the data structure. तो इसके पास अपना पहला एलिमेंट तो है ही, मैं यहाँ से क्यों पहला एलिमेंट दूंगा? यहाँ तो मैं खुद इंसर्ट कर रहा हूँ ना, मुझे नहीं पता कि मेरा पहला एलिमेंट जो फोर था वो रहेगा अभी या नहीं रहेगा, क्योंकि मैं अभी डिलीट वाले मेथड्स भी बताऊंगा, है ना। तो यहीं की यहीं हमारा हेड अपडेट होते रहेगा हमेशा, ठीक है। तो इस हेड की बात हो रही है यहाँ पे, लेकिन एक इशू आ जाएगा जो कि मैंने पहले आपको इसलिए सिखाया था कि एक नया Node हमेशा बना दिया करो, क्योंकि ये जो हेड है मैं कभी नहीं चाहता ये हेड आगे जाके ऐसे नल हो जाए, ठीक है। मैं मेंटेन करना चाहता हूँ इस हेड को, प्रिजर्व करना चाहता हूँ। तो यहाँ मैं एक सिंपल सा काम करूँगा, मैं एक वही टेम्परेरी Node बना दूंगा जिसको एक बार के लिए हेड से डिक्लेयर कर देंगे, और इस टेम्प को मैं आगे आगे जाके इटरेट करा दूंगा, ठीक है। इसका मैं डॉट नेक्स्ट डॉट नेक्स्ट करा के करा दूंगा, ठीक है। हेड को मैं छेड़ना नहीं चाहता कभी, सिंपल, ठीक है। तो ये डिस्प्ले एक बार रन करके देखते हैं, फोर और फाइव आंसर आ जाना चाहिए। ये देखो फाइव आ गया हमारा आंसर। फाइव क्यों आया यार, मैंने फोर भी तो प्रिंट किया है। Let's see what is the problem. इसको एक बार ड्राई रन करते हैं, प्रॉब्लम्स आनी चाहिए क्योंकि मैं चाहता हूँ प्रॉब्लम्स आए, ठीक है। एक बारी में अगर linked list चल गया तो फिर तो कोई मज़ा ही नहीं है ना। इंसर्ट एट एंड में आते हैं, ठीक है। इंसर्ट एट एंड तो चल रहा है, फोर डाल दिया मैंने पहले, और फिर जब हमने प्रिंट किया, प्रिंट कराने में क्या दिक्कत आ रही है, node temp is equal to head, temp is not equal to null, temp dot data, temp is equal to temp dot next, सब कुछ सही है बिल्कुल। सबसे पहले इस फंक्शन को देखते हैं यार, इस फंक्शन में इश्यूज नहीं होने चाहिए। हम्म, ड्राई रन करते हैं और एक बार दूसरा फंक्शन भी देख लेते हैं यार अपना। डिस्प्ले और इंसर्ट एट एंड दोनों को ही मैं यहाँ पे पहले इसको ले आते हैं, ठीक है भाई। और बाकी चीज़ें ठीक है। इनिशियली हेड मेरा नल है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नल। हेड भी इसको पॉइंट कर रहा है यार, और टेल भी इसी को पॉइंट कर रहा है। नल को भी मैं ऐसे लिख देता हूँ। और क्या क्या चीज़ें हैं, बिल्कुल, और सब कुछ सही है। हम्म, अब मैंने सबसे पहले लिखा L L dot insert at end four, L L dot insert at end four, और फिर अगली लाइन में मैंने लिखा L L dot insert at end five. एक एक करके इन लाइनों का मतलब समझते हैं। हमारी एल एल क्लास में क्या सीन है। ये एल एल क्लास की बात चल रही है यहाँ पे, अभी हेड और टेल दोनों नल के बराबर है। जैसे ही मैं इसके डॉट फंक्शन पे गया तो इस इंसर्ट एट फंक्शन पे मैं चले गया यहाँ पे, और मैंने इस पे वैल्यू पास की फोर, ठीक है। तो मैंने एक नया Node बनाया, node temp is equal to new node val. तो मैंने एक नया Node बनाया जिसका नाम अभी टेम्प है और इसमें फोर वैल्यू दे दी, बहुत बढ़िया। फिर मैं इधर आया, if head equal to equal to null, क्या हेड नल के बराबर है? जी बिल्कुल है। तो एक काम करो, हेड को टेम्प दे दो, मतलब हेड भी अपना इधर ले आओ, और एल्स वाली कंडीशन नहीं चलेगी। अब हम इधर आ गए, ये चीज़ चलेगी। टेल को भी टेम्प दे दो यार, टेल भी मेरा यार इधर आ गया, टेल आ गया इधर। एंड ऑब्वियसली दोनों का जो नेक्स्ट है वो नल ही है, क्योंकि इन जनरल जब मैंने ये टेम्प बनाया था, इनफैक्ट ये चीज़ बन गई थी इस लाइन को डिक्लेयर करते ही कि टेम्प में फोर आ गया और उसका नेक्स्ट इन जनरल हमारा नल रहता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब हम आते हैं, ये लाइन हमारी हो गई। अब इस सेकेंड लाइन पे आते हैं, ऑफ कोर्स ये हट गया, अब हेड हमारा नल को पॉइंट नहीं कर रहा और टेल भी नल को पॉइंट नहीं कर रहा। ठीक है, नल हर जगह एक तरीके से आप ये समझ लो, कहीं भी रख सकते हो। अब ये सेकंड लाइन चल गई, L L dot insert at end five, तो मैंने यहाँ पे फाइव इंसर्ट किया। Node temp is equal to new node, तो हमने क्या किया यार, ये हट के एक नया Node बन गया हमारा, यहाँ पे हमारा टेम्प चले गया और इसकी वैल्यू मैंने दे दी फाइव। ठीक है, फिर यहाँ पे लिखा है क्या हेड मेरा नल के बराबर है, क्या हेड नल के बराबर है? नहीं, हेड तो फोर वाले को है, तो ये भी नहीं है। एल्स एक काम करो, tail dot next is equal to temp कर दो। तो जो टेल का नेक्स्ट है, बेसिकली ये एंटायर चीज़ जो है इसका नेक्स्ट अभी नल था, तो एक काम करो इसको काट के इसका नेक्स्ट बना दो ये टेम्प। ठीक है, बन गया यार। और बाय डिफ़ॉल्ट इसका नेक्स्ट मेरा नल था, ठीक है, नल था। अब एल्स वाली कंडीशन चल गई। अब अगली लाइन आ गई tail is equal to temp, तो टेल भी यहाँ से हटके मेरा यहाँ आ जाएगा टेल, यहाँ आ गया टेल, बहुत बढ़िया। तो देखो ये हेड है मेरा, जैसे आप देख सकते हो ये मेरा टेल है, टेम्प भी यही है और ये नल है। बन गई मेरी छोटी सी linked list. सब कुछ सही है, linked list insert at end तो बिल्कुल सही तरीके से चला है, कोई भी दिक्कत नहीं आई है। अब आगे देखते हैं यार कि इसकी डिस्प्ले में हमारे में क्या प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है, डिस्प्लेइंग में क्या प्रॉब्लम आ रही है फंक्शन के अंदर, display in linked list class, एक एक करके सारे इश्यूज को हम रेक्टिफाई करेंगे। आ जाते हैं डिस्प्ले फंक्शन को उठा लेते हैं यार, इसमें जो परेशानी है उसको भी देख लेते हैं। ठीक है, और एक और चीज़, ये कंटिन्यूस चीज़ें हैं दोनों जो मैं कर रहा हूँ, तो ये चीज़ भी हम उठा लेते हैं। अभी कुछ ऐसा सिनेरियो था, ये वाला था, इसको तो मैं एज इट इज़ उठा लेता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। ऐसा सिनेरियो मेरा बन गया था। ठीक है, अरे भाई ठीक है भाई, तो कुछ ऐसा सिनेरियो है। अब अगर मैं ये चलाता हूँ, वॉइड डिस्प्ले मैंने चला दिया, सिर्फ एल एल डॉट डिस्प्ले कर दिया, तो क्या हुआ, एक Node टेम्प बना, वो पहले हेड तक गया। ठीक है, तो टेम्प मेरा यार वापस से यहाँ चले गया। एक बार इसको हटा देते हैं, ये हुआ ही नहीं था, ये भी हट गया था।
मैंने क्या किया, एक टेम्प मेरा यहाँ चले गया हेड पे, ठीक है, टेम्प, ठीक है भाई। While temp is not equal to null, क्या नल के बराबर है टेम्प? नहीं, अंदर जाओ, system dot out dot print temp dot data, तो फोर प्रिंट हो जाएगा यहाँ पे आउटपुट में, फोर प्रिंट हो गया और एक स्पेस लग गया। फिर हम आगे चले गए, temp is equal to temp dot next, ठीक है, तो टेम्प अपने नेक्स्ट पे चले गया, टेम्प हमारा मूव करके इधर आ गया, बहुत बढ़िया यार। फिर हम आते यहाँ गए, क्या टेम्प नल के बराबर है? नहीं, तो system dot out temp dot data, तो हमने प्रिंट कर दिया फाइव। फिर temp is equal to temp dot next, temp आगे चले गया यानी कि टेम्प अब नल पे चले गया, ठीक है। फिर हम अंदर गए, क्या टेन नल, नल के बराबर है? हाँ, लूप हमारा खत्म और डिस्प्लेइंग हमारी खत्म हो गई बिल्कुल। तो फोर और फाइव प्रिंट हो जाना चाहिए, ठीक है भाई। तो क्या दिक्कत आ रही है कि सिर्फ फोर प्रिंट हो रहा है? इम्प्ली ओ भाई बहुत बढ़िया, फोर क्यों प्रिंट हो रहा है मैं आपको बताता हूँ। ये देखो रन करते हैं, ठीक है, देखो मतलब यहाँ पे फाइव प्रिंट हो रहा है सिर्फ, आप देखोगे, क्योंकि यहाँ देखो बेसिक्स एल एल को मैंने रन कर रखा है। अरे भाई ये देखो, यही तो प्रॉब्लम होती है, मैं कहता हूँ ना जब भी आप नई फाइल बनाते हो इम्प्लीमेंटेशन, इसको क्लिक करो, किया क्लिक, देखो फोर फाइव सब कुछ सही है। लेकिन अच्छी बात है हमने ड्राई रन भी आपको मैंने करके दिखा दिया, जिससे आपको क्लैरिटी मिल गई होगी कि क्यों ये जो डिस्प्ले चीज़ें यहाँ पे चल रही है, ठीक है। अब देखो फ़ायदा ये है कि जो फंक्शन है जब मैंने अंदर लिखे तो कितना बढ़िया हो गया, राइट, काम बढ़िया से हो रहा है इनमें, जैसे ही मैं इन फंक्शंस को अगर अंदर लिख पा रहा हूँ तो बहुत बढ़िया। रिकर्जन भी अंदर लिख सकते थे टेक्निकली स्पीकिंग, ठीक है, वो सारी चीज़ें भी कर सकते हैं, और उल्टा लिंक भी, उल्टा अगर आपको प्रिंट करना है वो सारे फंक्शन हम यहाँ पे लिख सकते हैं। अब मान लो यहीं की यहीं मेरे को linked list का साइज़ निकालना है, तो उसका भी एक फंक्शन बना लेते हैं। देखो मैंने डिस्प्ले कर दिया, अब मैं चाहता हूँ मैं प्रिंट करूँ साउट एल एल डॉट साइज, तो अगर मैं ऐसे प्रिंट कर रहा हूँ एल एल डॉट साइज तो ऑब्वियसली ये एक इंटीजर डेटा टाइप है, तो एक फंक्शन बना लेते हैं यहाँ पे इंट साइज, ठीक है। इसके अंदर कुछ हम रिसीव नहीं करेंगे, रिसीव करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये जो फंक्शन है ये इस क्लास का ही पार्ट है linked list, तो हमारे पास हर समय हेड टेल सारी चीज़ें अवेलेबल है ताकि हम आराम से साइज़ निकाल सके। अगर हमारे पास कभी भी हेड अवेलेबल होता है तो हमने देखा था लेंथ हम निकाल सकते हैं, साइज़ का मतलब लेंथ है यहाँ पे, ठीक है। तो अगेन हम एक काम कर सकते हैं यहाँ पे same to same node temp जो डिस्प्ले था डिस्प्ले को ही कॉपी करते हैं, ठीक है। यहाँ पे भी ये चीज़ कॉपी कर लेते हैं, कॉपी पेस्ट, आपकी रिवीजन भी हो जाएगी, वापस लेंथ और डिस्प्ले को निकालते हैं। हमने एक टेम्प बनाया, हेड पे पॉइंट किया, temp not equal to null, हम सीधा कर सकते हैं यार यहाँ पे काउंट प्लस प्लस और लास्ट में रिटर्न कर देंगे हम काउंट को, ठीक है। यहाँ पे हम ये भी बना देते हैं फंक्शन के अंदर इंट काउंट एक, जो कि हमारा इज इक्वल टू जीरो भी लिख देता हूँ यार, इनिशियलाइज जीरो से काउंट बढ़ता रहेगा, सिंपल। यही हमने लेंथ का फीचर निकाला था। एक बार रन करते हैं तो काउंट आना चाहिए टू, तो देखो फोर फाइव टू, फोर और फाइव मेरी linked list है और टू मेरा साइज है, ठीक है।
हम एक बार ये कर देते हैं ताकि एक अलग से दिखा है मेरे को। ये देखो फोर फाइव और टू मेरा साइज़ है। बहुत बढ़िया यार, सारी चीज़ें काम कर रही है हमारी, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम टोटल हमेशा इस linked list जो हमने खुद से क्लास बना रखी है ना ये रही, इसी के अंदर हम फंक्शन बनाएंगे। जैसे कि डिस्प्ले, ये बेसिकली हम एक linked list बना रहे हैं, ठीक है। ये linked list ही तो बन रही है यार। देखो जैसे अब मैं, जैसे ये सारी चीज़ें तो मैंने प्रिंट कर दी है, साइज़ मैंने आपको दिखा दिया, एक बार हटा देते हैं, मैंने डिस्प्ले करके दिखा दी। अब एक काम करते हैं, मैं वापस करता हूँ L L dot insert at end twelve and मैं वापस अब प्रिंट करता हूँ एल एल डॉट डिस्प्ले। अब देखना आंसर क्या आएगा। सबसे पहले तो फोर फाइव देखो, फिर फोर फाइव ट्वेल्व। ऐसा क्यों? क्योंकि हमने एक और linked list में मेंबर इंसर्ट कर दिया। ये कितना बढ़िया नहीं है, चार इंसर्ट किया, पाँच इंसर्ट किया, बारह इंसर्ट किया, एंड ये अपने आप कनेक्ट भी होते जा रहे हैं। समझो इस बात को, जब मैंने ये चार बनाई, अब जब मैंने ये लिखा ना L L dot insert at end, तो एक्चुअली में ये हो रहा है, ये कनेक्ट भी हो रहा है इससे। जब मैंने ये लिखा तो इसका मीनिंग है जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ये थी मेरी, इसी में कनेक्ट होके बारह भी लग गया। हमें कोई ये सब नहीं करना पड़ा जो मैंने यहाँ पे मैनुअली कर रहा था ना, इसको कहते हैं मैनुअली linked list बनाना, कि सबसे पहले नोट्स बना दिए खुद से, फिर बार बार नेक्स्ट करके कनेक्ट करो। नहीं, ये जो मेरा linked list का क्लास है ये मेक श्योर कर रहा है कि जैसे ही मैंने इंसर्ट एट एंड किया तो मैंने एक फंक्शन बना रखा है जो अपने आप ये सारे काम करे, ये जो ये सारे काम थे ना कनेक्शन के, ठीक है। तो इसलिए ये हम अब इसी में काम करेंगे, ठीक है। ऑल्दो अगर आपके इंटरव्यू में आपसे पूछा जाता है तो आप वो वाला भी चीज़ कर सकते हो, बार बार पूरी क्लास बनाने की ज़रूरत नहीं होती, मुझसे पूछा गया था। आगे बढ़ते हैं, अब हम मेथड बनाते हैं इंसर्ट एट बिगिनिंग। मतलब अगर मेरे पास एक linked list है फोर कनेक्टेड टू ट्वेल्व कनेक्टेड टू मान लो थ्री कनेक्टेड टू फाइव, यहाँ मेरा हेड है, यहाँ मेरा टेल है एग्जिस्टिंगली, ठीक है। ये नल को पॉइंट करता है ऑफ कोर्स। अगर मैं एक फंक्शन लिखूं कि एल एल डॉट इंसर्ट, वही सेम चीज़ एट बिगिन, बिगिनिंग, या फिर इसको इंसर्ट एट स्टार्ट लिख देते हैं यार, इंसर्ट एट हेड लिख देते हैं। इस फंक्शन का नाम है इंसर्ट एट हेड, एक ही बात है वो। मतलब मैं चाहता हूँ कि अगर मैं यहाँ पे लिखूँ फाइव तो ऐसा कुछ काम हो जाए, एक नोड बने फाइव, वो इस पर अटैच हो और हमारा हेड बन जाए ये, ठीक है। मतलब ये जो फंक्शन है ये ऐसा काम करे कि आगे इंसर्ट कर दे। तो ये भी मतलब बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, इसमें कोई भी बड़ी चीज़ नहीं है। अगेन हमें दो केसेस कंसिडर करने पड़ेंगे। पहला केस जब लिस्ट ही नहीं है मेरी, एम्प्टी लिस्ट है, बिल्कुल खाली पड़ी है, और दूसरा केस जब मेरे पास कुछ लिस्ट है, चाहे उसमें एक मेंबर हो या दो तीन मेंबर हो। तो दोनों का हम यहाँ पे ख्याल रखते हैं। सबसे पहले देखते हैं यार ये कि एम्प्टी लिस्ट के लिए देखते हैं, एम्प्टी लिस्ट के केस में हम क्या क्या करेंगे जब कुछ भी नहीं है। तो देखो जब एम्प्टी लिस्ट होती है इसका मतलब होता है कि मेरा हेड अभी नल के बराबर है और टेल भी मेरा नल है। हेड और टेल दोनों के दोनों नल को पॉइंट कर रहे हैं इस केस में, ठीक है। यहाँ मान लो मेरा नल है, और हेड भी इस पे पॉइंट कर रहा है और टेल भी इस पे पॉइंट कर रहा है। अब जैसे ही मैं ये लिखता हूँ कि भाई insert L L dot insert at head या इंसर्ट एट बिगिनिंग, कोई भी नंबर मैं दे देता हूँ जैसे थ्री, तो पहला काम तो हमेशा यहाँ पे भी यही होगा कि मैं एक Node बनाऊंगा टेम्प नाम से, ये तो हमेशा ही होगा, एक नया Node की क्रिएशन तो करनी पड़ेगी जिसमें वो वैल्यू दे दूंगा थ्री। अब क्योंकि मेरे को अगर एम्प्टी Node ही है तो चाहे आप इंसर्ट एट हेड करो चाहे आप इंसर्ट एट लास्ट करो, बात एक ही है। तो आप सिंपल क्या कह सकते हो, एम्प्टी केस में तो इसी को आपको बनाना होता है, हेड भी यहीं पॉइंट करा दो, हेड भी यहीं आ जाए मेरा और टेल भी मेरा यहीं आ जाए, बन गई हमारी लिस्ट। सिंपल, कुछ नहीं करना इसमें, ठीक है। तो एम्प्टी लिस्ट के केस में तो यार बहुत ज़्यादा सिंपल था, लेकिन अगर मैं अब बात करूं इसकी कि नॉन एम्प्टी, नॉन एम्प्टी अगर लिस्ट हो कोई, नॉन एम्प्टी लिस्ट मान लेते हैं मेरे पास पहले से ये वाली लिस्ट पड़ी है कि भाई टेन दो मेंबर्स के लिए लेता हूँ, ट्वेंटी कुछ ऐसा सीन है, टेन और ट्वेंटी, एक मेंबर की भी ले सकते हो, बात एक ही है। तो ये अभी के लिए हेड है मेरा और ये मेरा पहले से गिवन टेल है, और मैं लिखता हूँ L L dot insert at head और मैं एक इंसर्ट करना चाहता हूँ थ्री को वापस से मान लो, तो इस केस में मैं चाहता हूँ थ्री इनके आगे आ जाए ना, तो अगेन यार एक काम तो मैं हमेशा ही करूँगा अपना, क्या मैं अपना Node बनाऊँगा यहाँ पे, मैं अपना, और ये बाय द वे नल को पॉइंट कर रहा है, मैं अपना एक खुद से Node बनाऊंगा टेम्प, ये तो हमेशा ही करूँगा मैं, जिसमें थ्री वैल्यू दे दूंगा, और अब मैं चाहता हूँ ये मेरा हेड बन जाए, तो आपको बस एक स्टेप लिखना होगा, क्या कि भाई यार यहाँ पे लिख दो temp in dot next is equal to head. इस लाइन से क्या मेक श्योर होगा कि इसके नेक्स्ट पे ये कनेक्ट हो जाए। और दूसरी लाइन आप बस एक छोटी सी लाइन लिखोगे कि head is equal to temp, ठीक है, यानी कि हेड मेरा अब यहाँ आ गया। तो देखो बन गई लिस्ट, ये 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 आपस में कनेक्टेड है, हेड टेल, ठीक है। चलो करते हैं यार, फंक्शन बना लेते हैं यहीं की यहीं, वॉइड इंसर्ट एट बिगिनिंग भी कर सकते हो और आप हेड भी कर सकते हो, और इंसर्ट एट एंड की जगह आप इंसर्ट एट टेल भी कर सकते हो, मर्जी है आपकी, ठीक है। वॉइड इंसर्ट एट हेड, यहाँ पे भी हम एक वैल्यू लेंगे, ऑफ कोर्स एक वैल्यू दूंगा ना मैं कोई जो इंसर्ट करनी है, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो मैं एक सबसे पहले तो काम होगा यही कि node temp is equal to new node, और इसके अंदर मैं ये वैल्यू दे दूंगा, कौन सी जो मैंने वैल्यू रिसीव की है, क्या हो रहा है भाई ये, हाँ न्यू Node और वैल, ठीक है, ये काम तो मैंने यहाँ पे कर दिया। अब दो केसेस है मेरे, क्या, if head equal to equal to null, ठीक है, तो क्या करें, और एल्स के केस में क्या करें। इसका मतलब है कि एम्प्टी लिस्ट है पहले से, एम्प्टी लिस्ट है। तो एम्प्टी लिस्ट के केस में बड़ा सिंपल था, आपको एक काम करना होता है यार, हेड को टेम्प बना दो बस, और टेल को भी आप टेम्प बना दो, टेल को भी टेम्प बना दो। अच्छा एक और चीज़, जब आपको दो वैल्यूज़ को सेम वैल्यू करना हो तो आप ना यार ये भी एक चीज़ कर सकते हो, head is equal to tail is equal to temp. इसका मतलब भी यही है कि head is equal to temp, tail is equal to temp. तो आप ऐसे भी यार काम कर सकते हो। अब एल्स के केस में यानी कि non empty, non empty list, इसमें मैंने क्या बोला था कि आपको पहले जो टेम्प आपने बनाया है ये आपका नया हेड बनेगा, इसलिए उससे पहले इसको कनेक्ट कर दो हेड से, मतलब इसके नेक्स्ट में temp dot next is equal to head बना दो, और फिर बाद में हेड को आप टेम्प बना दो। देखो सिंपल काम किया, काम हो गया हमारा यहाँ पे, बहुत बढ़िया, ठीक है भाई, बहुत ही सही है, राइट। तो ये बन गया हमारा वॉइड इंसर्ट एट हेड। एक बार करके देखते हैं यार, अब जैसे ये फंक्शन बना दिया है मैंने, तो देखो स्टार्टिंग से करके देखते हैं सारी की सारी चीज़ें हम अपनी। हमने क्या किया, इंसर्ट एट एंड फोर, तो लिस्ट हमारी ये बनी। फिर हमने लिखा इंसर्ट एट एंड, एक एक करके ना प्रिंट भी करते जाते हैं सारा। यहाँ पे मैं लिखता हूँ साउट, सॉरी साउट नहीं, यहाँ पे बस मैं लिख देता हूँ एल एल डॉट डिस्प्ले। और एक काम करते हैं ना, जब भी मैं linked list को डिस्प्ले कर रहा हूँ तो मैं अपने आप से ये साउट वाली चीज़ दे देता हूँ। मतलब ये देखो डिस्प्ले फंक्शन में आते हैं, मतलब जब भी मैं linked list को डिस्प्ले करूँ, डिस्प्ले करके ना मैं एक नेक्स्ट लाइन भी दे दूँ अपने आप। छोटी सी चीज़ है, इसकी ज़रूरत नहीं है, this is not necessary, but कर देते हैं, ठीक है, ताकि अपने आप नेक्स्ट लाइन मिल जाए। अब मैं चाहता हूँ, मैंने किया इंसर्ट एट एंड, फिर एक बार इसको डिस्प्ले करके देखते हैं लिस्ट को अपनी। मैंने इंसर्ट किया, ये बनी, तो एक बार डिस्प्ले करके देखते हैं क्या सच में फोर और फाइव आ रहा है, ठीक है। फिर मैंने क्या किया यार, फिर मैं करता हूँ इंसर्ट एट एंड, मैंने ट्वेल्व किया, तो देखते हैं सच में क्या ये फोर फाइव ट्वेल्व हो रहा है। फिर एक काम करते हैं L L dot insert at head, आगे मैं इंसर्ट कर लेता हूँ थर्टीन, तो कुछ ऐसा बन जाना चाहिए कि थर्टीन आगे आ जाए, फिर इसके बाद फोर आए, फिर इसके बाद ऐसे फाइव से अटैच होइए, और फिर उसके बाद ये ट्वेल्व से अटैच हो। देखते हैं डिस्प्ले करके, एल एल डॉट डिस्प्ले, चलिए रन करते हैं। आई होप यही सारी चीज़ें आनी चाहिए। देखो आ गया वही same four four five four five twelve thirteen four five twelve. तो दिस इज ऑलवेज वर्किंग, ठीक है। एक और चीज़ अगर मैं बिगिनिंग में ही कर दूँ L L dot insert at head, starting में ही मैं दे दूँ अपना नंबर यहाँ पे टेन, तो क्या काम होगा, क्या काम हमारा हो पाएगा सही में? देखते हैं आगे टेन आ जाएगा, देखो हमेशा देखो टेन, ठीक है, देखो काम हो रहा है, कोई दिक्कत की बात यहाँ पे नहीं है। अच्छा एक और चीज़, ये जो हमने यहाँ पे ये लिखा है ना, जब मैं इंसर्ट एट हेड बनाया, तो जब मैंने ये लिखा ना कि if head equal to equal to null, यानी कि जब मैं एम्प्टी लिस्ट की बात कर रहा हूँ, तो देखो एम्प्टी लिस्ट के केस में मैं कहीं पे भी इंसर्ट करूँ, एम्प्टी लिस्ट के केस में मैं कहीं पे भी इंसर्ट करूँ, हेड टेल बात एक ही होती है, वो दोनों के अंदर देखो हम सेम काम करते हैं। जब इंसर्ट एट एंड की बात हो रही है तो जब नल था तो मैं हेड को टेम्प बना रहा हूँ, टेल को भी टेम्प बना रहा हूँ एनीवेज, और यहाँ पे भी सेम काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप पता है इसकी जगह एक और चीज़ लिख सकते हो, ये हटा के आप ये लिख सकते हो, बड़े गौर से देखना मैं करना क्या चाह रहा हूँ, बहुत ही बढ़िया चीज़ मैं यहाँ पे करना चाह रहा हूँ, क्या, बहुत ध्यान से देखना। यहाँ पे अगर मैं कॉल लगा दूँ इंसर्ट एट एंड हेड वाले में वैल, तो ये भी बिल्कुल सेम काम करेगा, बिल्कुल सेम काम करेगा। इसके बारे में आप खुद सोचना, कमेंट्स में ज़रूर बताना कि मैंने ये क्यों कर दिया। क्योंकि होगा क्या, जब हेड नल है यानी कि एम्प्टी लिस्ट है, तो मैं कह रहा हूँ अच्छा एम्प्टी लिस्ट है तो हमें खुद कुछ और मैं नया नहीं बनाना चाह रहा, मैं एक काम करता हूँ उसको एंड में घुसेड़ दो, बात एक ही है, आगे डालो पीछे डालो उसमें, इस केस में तो जब एम्प्टी है। जब मैंने ये चलाया तो अपने आप क्या हुआ, फिर ये चल गया। एंड डेफिनेटली हम अंदर ही अंदर ऐसे एक दूसरे को कॉल लगा सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इंसर्ट एट बिगिनिंग हमने समझ लिया। अब देखते हैं insert method, this is a good good method. ठीक है, हमने इंप्लीमेंट करना है एक method to insert a node at any given index. अब मान लेते हैं कि मेरी linked list कुछ ऐसी है, वन थ्री, ठीक है, फिर यहाँ पे है फाइव, फिर यहाँ पे है हमारा फोर और नल। तो इंडेक्स में मान के चल रहा हूँ जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग, यानी कि ये जीरो है, ये फर्स्ट इंडेक्स है, ये सेकंड इंडेक्स है, ये थर्ड इंडेक्स है। तो अगर मैं ये लगाऊं कुछ, मैं ये चाहता हूँ अगर मैं लिखूं L L dot insert at, ठीक है, अब यहाँ पे मैं दो चीज़ें पास करूँगा, पहला किस इंडेक्स पे मुझे डालना है, दूसरा कौन सी वैल्यू डालनी है। मतलब यहाँ पे मैं पास करूँगा, अगर मैं कहता हूँ वन कॉमा सेवन, तो इसके बाद मेरी कुछ ऐसी linked list बन जाए कि देखो ये मेरी linked list थी पहले, ये मेरा फर्स्ट इंडेक्स है, तो मैं चाहता हूँ फर्स्ट इंडेक्स पे सेवेंथ आ जाए। अब थ्री की जगह सेवन ना आए, एक नया सेवन बने, कुछ ऐसे ही है, देखो कुछ ऐसी लिस्ट बन जाए मेरी। इनफैक्ट मैं करके दिखाता हूँ, इसको कॉपी पेस्ट करते हैं कि ये जो मेरी लिस्ट है कॉपी, ठीक है, ऐसे लिख देते हैं एक बार कॉपी पेस्ट, कि इसके बाद कुछ ऐसी लिस्ट बन जाए मेरी कि ये कनेक्शन मेरा टूट जाए। ठीक है, फर्स्ट इंडेक्स पे मेरा एक नोड आए सेवन वैल्यू के साथ, ऐसा ये देखो, ये है मेरा जीरो इंडेक्स, ये है मेरा फर्स्ट इंडेक्स, और फिर ये इसको पॉइंट कर दे, ये सारे इंडेक्स शिफ्ट हो जाए, ये टू थ्री फोर्थ इंडेक्स। ठीक है, तो बीच में मैं सेवन को डालने की कोशिश कर रहा हूँ इस कनेक्शन को तोड़ के, मतलब ऐसा काम हो जाए अगर मैं ये फंक्शन चलाऊँ तो। काफ़ी सिंपल है, ये भी ज़्यादा बड़ी चीज़ है नहीं इसमें। अगर मेरे को हेड दे रखा है, बस मेरे को लूप ज़रूर लगाना पड़ेगा। मान लो मेरे को यहाँ पे कुछ डालना होता इधर, ठीक है, इस इंडेक्स पे अगर मुझे कुछ डालना होता, मान लो सिक्स, तो मैं इसको तोड़ के इसको यहाँ जाता, फिर इसको यहाँ कनेक्ट कर देता, तो मुझे ट्रैवल करना पड़ता ना, क्योंकि मेरे को दे सिर्फ हेड रखा होता है हमेशा, मुझे नहीं पता कि किस इंडेक्स की बात मैं कर रहा हूँ। तो यहाँ पे ना कुछ चीज़ें नोटिस करो। मान लो अब जैसे मेरे को फर्स्ट इंडेक्स पे सेवन डालना था, तो मुझे ट्रैवल करना होगा कहाँ तक, जिस इंडेक्स पे मेरे को जाना है फर्स्ट, उससे एक कम इंडेक्स पे ले लो, मतलब ज़ीरो जस्ट पहले वहाँ तक जाओ और फिर काम करना शुरू करो। समझाता हूँ आपको मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। मान लो अगर कुछ ऐसा होता वन वन कनेक्टेड है टू के साथ, टू कनेक्टेड है फोर के साथ, फोर कनेक्टेड है यार एट के साथ, एट कनेक्टेड है सेवन के साथ, ठीक है, ये है कनेक्टेड नल के साथ। और इनिशियली इंडेक्स है मेरे एक दो तीन, sorry zero one two three four, और ये मेरा हेड है, ठीक है, ये मेरा टेल भी दे रखा होता है यूजुअली मेरे को। एनीवेज, अब अगर मुझे ये दे रखा हो कि मेरे को थर्ड इंडेक्स में मैं लिखूं L L dot insert at third index पे मैं डाल दूं एक नंबर टेन, ठीक है, तो ऐसे केस में क्या मेरे को हेड से लेकर पहले फॉर लूप लगा के, जैसे एक मैं टेम्प इनिशियलाइज करूंगा ऑफकोर्स, तो हेड से फॉर लूप लगा के क्या मैं थर्ड इंडेक्स पे जाऊं पहले, फिर वहां पे टेन करूं मार्क? नहीं, मैं थर्ड से एक पहले वाले इंडेक्स पे जाऊंगा। समझना मेरी बात। हम करेंगे क्या, जैसे पहले से मुझे दे रखा है, इसी को एक बार उठाते हैं, इसी को एक बार उठाते हैं, कुछ ऐसा सीन होगा मेरा, कॉपी पेस्ट, ठीक है, हेड और टेल इधर है। मैं सबसे पहले बनाऊंगा एक Node टेम्प, जिसको इनिशियल ऑफ कोर्स हेड ही मिलेगा। मैं टेम्प को लेके जाऊंगा जब वो जीरो इंडेक्स पे है, जो भी मुझे इंडेक्स दे रखा है three, three minus one eighth index तक, यानी कि सेकंड इंडेक्स तक टेम्प को लेके जाऊंगा। तो पहले फर्स्ट इंडेक्स पे लेकर गया, फिर सेकंड इंडेक्स पे लेकर गया। जैसे ही मैं उस टेम्प को सेकंड इंडेक्स पे लेकर गया, मुझे पता है कि अब मेरे को थर्ड इंडेक्स पे टेन चाहिए, मतलब बीच में एक टेन को घुसेड़ना है मेरे को। तो मैं सिंपल यहाँ पे एक छोटा सा काम करूँगा। सबसे पहले बहुत ध्यान से देखना स्टेप्स, टेम्प मेरा इधर है। सबसे पहले तो मैं यार एक Node बना दूंगा नया। मैंने बना दिया यार एक Node जिसकी वैल्यू मैंने टेन दे दी। फर्स्ट काम मेरा ये है। अब ऑर्डरिंग बहुत ध्यान से सुनना इसके बाद। सेकंड काम मेरा होगा कि मैं टेन को जोड़ दूंगा किसके साथ, इसके साथ एट। अब हमारे पास एट अवेलेबल है। अगर ये टेम्प है तो ये है टेम्प डॉट नेक्स्ट, ये जो एट है ये टेम्प डॉट नेक्स्ट है। तो अगर हमारे पास टेम्प अवेलेबल है, मैं क्या करूंगा, टेन को जोड़ दूंगा टेम्प डॉट नेक्स्ट, मतलब टेन के नेक्स्ट को, ये जो भी मैंने टेम्प जो नया बनाया एक Node में नया बनाऊंगा सबसे पहले उसका नाम कुछ और रख दूंगा क्योंकि टेम्प यूज हो गया है, उसको मैं जोड़ दूंगा इसके साथ। अब देखो ये भी इससे जुड़ा हुआ है, ये भी। फिर मैं क्या काम करूंगा, फिर मैं इस कनेक्शन को तोड़ के इसको इसके साथ जोड़ दूंगा, यानी कि टेम्प डॉट नेक्स्ट जो भी मैंने एक नया Node बनाया था उसके साथ, फिर मेरा काम बन गया। ठीक है, अगर आप यहाँ पे एक गलती ये करो कि आप इनिशियली ही जो हमारा ये था जिस पे मैं ट्रैवल कर रहा था जिसको लेके, उसी को अगर आप इस नए Node के साथ जोड़ दो तो प्रॉब्लम हो जाएगी। जैसे ही मैंने ये लिखा ना कि फोर का नेक्स्ट ये बन गया, तो ये अपने आप टूट जाता है, एक ही नेक्स्ट होता है एक बार। तो हमें ये काम नहीं करना, ऑर्डर वाइज चलना है। पहले इसको इसके साथ जोड़ना है ताकि ये गायब ना हो आगे की पूरी लिस्ट, फिर इसको इसके साथ जोड़ना है और ये हट जाएगा। ठीक है भाई, चलो करके देखते हैं, आपके सामने करता हूँ इसको। वैसे डिलीट का फंक्शन इससे ज़्यादा आसान था, बट कोई नहीं। यहाँ पे एक नया फंक्शन बना लेते हैं हम, void insert at, sorry वॉइड, हाँ सही कर रहा हूँ, इंसर्ट एट, बस इंसर्ट एट इंडेक्स मतलब, ठीक है। और यहाँ पे हम दे देते हैं इंट आई डी एक्स, क्योंकि दो चीज़ें रिसीव करेगा। दूसरा इंट वैल, जो वैल्यू हम रिसीव करेंगे जिसका हमें Node बनाना है। सबसे पहले हम जो काम करेंगे यार वो काम करेंगे, यहाँ पे नाम दे देते हैं Node, एंड इसका नाम रख देते हैं हम कुछ और रख देते हैं, node T is equal to new node with val, ठीक है। मतलब मैंने जो भी एक नया Node सबसे पहले क्रिएट करते हैं उस वैल्यू को वो बना दिया मैंने यहाँ पे, मान लो टेन है, उसका नाम टी रखा है। अब मैं क्या काम करूँगा, मेरे को आई डी एक्स वैल्यू दे रखी है ना जिस इंडेक्स तक मेरे को जाना है, मैंने कहा था इंडेक्स माइनस वन तक अपने टेम्प को लेके जाओ, ठीक है। तो एक Node बना दो यहाँ पे, Node टेम्प। इस टेम्प का बस काम होगा आगे बढ़ाना, ट्रैवल करने के लिए इसको Node को यूज़ कर रहे हैं। Node temp is equal to सबसे पहले हेड से इनिशियलाइज करेंगे इसको, ठीक है। फिर वाइल नहीं लगाएंगे हम यहाँ पे, फॉर लूप लगाएंगे। फॉर हम ट्रैवल करेंगे ना, लेकिन फॉर कितनी बार चलेगा वो सोचना पड़ेगा। I is equal to one, I less than equal to पता नहीं, और आई प्लस प्लस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा वो थोड़ा सोचना है। काम हमें यहाँ पे भी सेम करना है, क्या हम टेम्प को ले जाएंगे बार बार, temp is equal to temp dot next, आगे लेके जाना है हमें। अब थोड़ा सा एक बार वापस से आईपैड के ऊपर आ जाते हैं, इधर आ जाते हैं, ये देखिए। अब अगर मेरे को L L dot insert at third index पे, मेरे को यहाँ पे थर्ड इंडेक्स पे टेन लाना था यहाँ पे, तो मैंने क्या किया, मैं सेकंड इंडेक्स तक गया, सेकंड इंडेक्स तक गया, ठीक है, यहाँ तक मेरे को जाना है। इसके लिए मेरे को कितनी बार लूप लगाना पड़ेगा? अगर मैं पहले से मेरा टेम्प इधर था इनिशियली, तो कितनी बार मेरे को लूप लगाना पड़ेगा? सबसे पहले एक बार टेम्प डॉट नेक्स्ट इधर आ गया, फिर दूसरी बार इधर आ गया। तो चलो हमारा काम आसान हो गया, जो मेरे को नंबर दे रखा था उतनी ही बार चलाना है, और वो नंबर क्या है, जो गिवन इंडेक्स है उसमें से एक कम कर दो, यानी कि इस केस में टू, उतनी बार मेरे को लूप चलाना होगा। तो ध्यान देना यहाँ पे i is less than equal to I D X minus one, very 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 important. ये जो I D X minus one है ये सिग्निफाई कर रहा है कि हमें अपने टेम्प को उस इंडेक्स तक नहीं लेके जाना, उससे एक पहले लेके जाना है, ताकि हम वो कनेक्शन एस्टैब्लिश कर पाए। बहुत बढ़िया, ठीक है, हम टेम्प को ले गए अब वहाँ तक सक्सेसफुली। अब आती है आगे की कहानी कि हमें करना क्या है। इधर देखिए वापस से इसको हटा देते हैं, इस पूरे टेम्प को, ठीक है। ये देखिए हमने ये तो बना ही दिया था एक Node पर, लेकिन अभी ये कनेक्टेड नहीं था किसी से, ये हमने बना दिया था। अब हमारा जो टेम्प है वो आ चुका है लूप लगा के यहाँ तक, टू तक। क्यों? क्योंकि थ्री था तो I D X minus one bar loop चला। मैंने बोला था जो हमने नया Node बनाया था इसका नाम मैंने टी रखा था, सबसे पहले इसके नेक्स्ट को यहाँ बना दो, मतलब टेम्प टी डॉट नेक्स्ट को आप कनेक्ट कर दो इधर, टी डॉट नेक्स्ट होना चाहिए हमारा ये। अब ये क्या है, ये जस्ट इससे एक आगे है, तो क्या मैं इसको टेम्प डॉट नेक्स्ट बोल सकता हूँ? हाँ, तो पहला स्टेप होगा T dot next is equal to temp dot next. समझना, इसका मतलब है कि जो टेम्प का नेक्स्ट था, ये देखो टेम्प का जो नेक्स्ट था, टी के नेक्स्ट को भी वही कर दो, टी के अंदर भी इसको पॉइंट करा दो, ये भी। अब सेकंड स्टेप, इस कनेक्शन को तोड़ के अब टेम्प के नेक्स्ट को टी बना दो, मतलब टेम्प का नेक्स्ट टी आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखोगे आप temp dot next is equal to T. बहुत बढ़िया, हो गया हमारा कनेक्शन बन गया, that's it, this is done, ठीक है। चाहे तो आपको मैं करके दिखा देता हूँ। अब हमने एक लिस्ट बना रखी थी अपनी, हमारी लिस्ट ये थी थर्टीन फोर फाइव ट्वेल्व। एक बार डिस्प्ले करते हैं वापस से। फाइनली कुछ ऐसा सीन था, देखो थर्टीन फोर फाइव ट्वेल्व यहाँ तक का सीन आ गया था। और एक काम करते हैं, बार बार इन डिस्प्लेस को एक बार के लिए हटा देते हैं, एक ही बार आप रन करते हैं तो देखो ये हमारी linked list बनी हुई है। इंडेक्स हमारे क्या क्या है यार, इंडेक्स हमारे है जीरो वन टू थ्री, क्योंकि चार है। अब मैं चाहता हूँ अगर मैं यहाँ पे लिखूँ L L dot insert at, मैं चाहता हूँ कि मैं zero one two three second index पे मैं टेन वैल्यू को डाल दूँ, तो टेक्निकली हमारा कुछ ऐसा इंडेक्स बन जा, linked list बन जानी चाहिए। थर्टीन जीरोथ इंडेक्स था, ये फर्स्ट इंडेक्स था, अब ये सेकंड इंडेक्स होगा तो यहाँ पे टेन आ जाए, फिर टेन के आगे जो भी चीज़ थी वो एज इट इज़ रहे, यानी कि जो भी फाइव और ट्वेल्व था वो एज इट इज़ रहे। देखते हैं एक बार रन करके क्या ऐसा हो रहा है, एक बार डिस्प्ले प्रिंट करा के देखते हैं सब कुछ रन करते हैं, और ऑफकोर्स होगा। देखिए हो गया, देखो टेन आ गया ना बीच में, बिल्कुल सेकंड इंडेक्स पे, राइट। अब यहाँ पे एक छोटा सा हमारा एरर हो सकता है। क्या एरर हो सकता है वो ध्यान से देखना। एरर हमारा ये हो सकता है कि अगर जो ये इंसर्ट एट फंक्शन है, अगर मैं यहाँ पे इंडेक्स ही दे दूं, अगर मैं यहाँ पे इंडेक्स ही दे दूं जीरोथ, मतलब कि स्टार्टिंग वाला या लास्ट इंडेक्स, तो उस केस में हमें और भी चेंजेस करने पड़ेंगे भाई। देखो काम तो बन जाएगा, जैसे अगर मैं लिखता हूँ शायद ना ही बने, अगर मैं सेकंड की जगह थर्ड इंडेक्स पे भरता है यहाँ पे, ठीक है, थर्ड इंडेक्स मेरा ये लास्ट इंडेक्स था, तो क्या होगा एक बार देखते हैं। तो कुछ ऐसा बन जाना चाहिए हमारे पास, थर्ड इंडेक्स का मतलब इधर आ जाए हमारा ट्वेल्व की जगह। चलिए चेक करते हैं, इसका मतलब कुछ ऐसा बन जाना चाहिए, यहाँ आ जाए टेन और फिर इसकी जगह ट्वेल्व, ठीक है, मतलब लास्ट की जगह रिप्लेस हो। तो प्रिंट करा के देखते हैं होता है या नहीं होता। अच्छा हो रहा है, ये देखो, एक मिनट, हाँ देखो टेन ट्वेल्व ये आ गया हमारा लास्ट पोजीशन में, पहले इस पोजीशन में था। और अगर मैं लिखूँ यहाँ पे इसकी जगह मैं लिख दूँ फोर्थ, ठीक है फोर, तो क्या ये वैलिड होगा? आप बोलोगे इंडेक्स तो हमारे जीरो वन टू थ्री है सिर्फ, बिल्कुल वैलिड होगा यार, कैसी बात कर रहे हो। एंड में इंडेक्स जब आ जाएगा, मान लो हम फोर्थ इंडेक्स बनाना चाह रहे हैं ना इस केस में, देखो गौर से देखना, हम फोर्थ इंडेक्स बनाना चाह रहे हैं कि ये थर्ड इंडेक्स तक था, अब ये हो जाए लास्ट में, ठीक है, तो ये क्या चलेगा या नहीं चलेगा? चलिए देखते हैं, एक बार रन करते हैं। रन किया, तो देखो 13, 4, 5, 12, 10, बिल्कुल कोड हमारा परफेक्टली चल रहा है। लेकिन इस केस में क्या मेरा जो टेल पॉइंटर है वो 10 पे आएगा? नहीं, वो मेरा 12 पे ही रह जाएगा। ठीक है, वो मेरा 12 पे ही रह जाएगा। प्रूफ करके दिखाऊं आपको, ये देखो ये जो टेल है ना मेरा, टेल और हेड भी एक्चुअली में, टेल और हेड दोनों के दोनों linked list की प्रॉपर्टीज़ है, तो हम इनको प्रिंट करा सकते हैं एट्रीब्यूट्स को। ये देखो प्रिंट करा के दिखाता हूँ आपको। इसके बाद अगर मैं लिखूँ एल एल डॉट टेल, देखो टेल भी आ जाएगा डॉट डेटा। मैं चाहता हूँ टेल के डेटा को मैं प्रिंट करके दिखाऊँ, इसमें एरर क्यों आ रहा है? अच्छा मेरे को इसको प्रिंट करना है ना, ये एक इंटीजर है तो हटाते हैं, sout L L dot tail dot data. अब देखना क्या आंसर आएगा, आना चाहिए हमारा 10, लेकिन 12 आएगा आंसर। ये देखो 12, जबकि 12 टेल नहीं है। ये देखो अगर मैं हेड प्रिंट कराऊं, हेड प्रिंट कराऊं, सॉरी टेल डॉट हेड नहीं, अगर मैं हेड डॉट डेटा प्रिंट कराऊं तो देखना वो तो सही आएगा। हेड मेरा 13 है, ये देखो हेड 13 है, बिल्कुल सही है, कोई भी दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सही है, 13 प्रिंट हो रहा है, लेकिन टेल का डेटा गलत प्रिंट हो रहा है। टेल मेरी 10 बन गई है अब नहीं, ठीक है 12 आ गया। तो यहाँ पे यार हमें एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी पड़ेगी अपनी, क्या देखिए जब भी मैं इंसर्ट कर रहा हूँ ना तो बस एक चीज़ ध्यान रख लो कि अगर जो मेरा इंडेक्स है, अगर जो मेरा यहाँ पे इंडेक्स मेरा बन रहा है यहाँ पे, ठीक है, इसको ध्यान रखना, जो मेरा इंडेक्स है मतलब साइज के बराबर है, या फिर जैसे साइज मेरा 4 है तो मेरे इनिशियल इंडेक्स है 0 1 2 3, और मैं इसके आगे अगर 10 निकालना चाह रहा हूँ which is basically inserting at end, अगर ऐसा सीन हो रहा है कि इंसर्ट एट एंड हो रहा है तो वही वाला फंक्शन लगा दो। मतलब ये देखिए एक बार हम इस इंसर्ट एट फंक्शन पे आते हैं, this is the insert at function. यहाँ पे हम एक छोटी सी चीज़ चेक कर लेंगे, ये देख लो, और उसके बाद फंक्शन खत्म कर देंगे कि देखो अगर ऐसा है, अगर ये जो हमने इंडेक्स दिया इसकी वैल्यू साइज के बराबर हो रही है, साइज किसका, ये वाला फंक्शन, किसका साइज ये, और ये साइज फंक्शन है कि यहीं की यहीं इंट रिटर्न कर देगा, ये देखो साइज ये है बेसिकली, ठीक है। अगर ये साइज के बराबर हो रहा है इसका मतलब जो करंट इंडेक्स है उसके आगे की बात हो रही है, तो इस केस में आप एक काम करो, सिंपल आप ये वाला फंक्शन चला दो इंसर्ट एट एंड, और ये वाली आप वैल्यू दे दो इसमें सिंपल, और एक काम करो उसके बाद कर दो रिटर्न, तो मतलब ये फंक्शन खत्म हो जाएगा, आगे की चीज़ें चलेगी ही नहीं, ठीक है। अब देखना हमारी चीज़ें मेंटेन रहेगी। अब अगर मैं चलाता हूँ, रन करते हैं, देखो टेल 10 आ गई, ठीक है, 10 हो गया, ये भी ऐड हो गया, और जब मैंने टेल डॉट डेटा किया तो 10 हो गया, ठीक है। एक बार वापस देखो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैंने बस एक चीज़ मेक श्योर की, जब भी मैं इंसर्ट एट की बात कर रहा हूँ और जो इंडेक्स है मेरा बाहर जा रहा है, जैसे मेरे टोटल इंडेक्स ही 0 1 2 3 है, अब मैं औकात से बाहर इंडेक्स को भेज रहा हूँ, 4 दे रहा हूँ, ठीक है, जो कि मैक्स चीज़ है, तो इस केस में आप सिंपल कर सकते हो, 4 का मतलब है कि मैं एंड में घुसेड़ रहा हूँ, ठीक है। तो जब भी ऐसा हो रहा है तो मैंने यहाँ पे यही लगा दिया कि अगर ऐसा हो रहा है तो उसको सीधा ये वाला फंक्शन चला दो, खुद की ज़्यादा मेहनत हमें करनी नहीं, ठीक है। अब सेम सीन अगर मैं चाहता हूँ कि मैं अपने जीरोथ इंडेक्स पे कुछ लगाऊँ तो भी दिक्कत आ सकती है, ठीक है। देखिए ज़रा, इसको एक बार हम हटाते हैं, ये तो हमने देख लिया। देखो क्या इशू आएगा, यहाँ तक तो हमने सारी चीज़ें देख ली, सब सही है। अगर अब मैं चाहूँ L L dot insert at zeroth index पे मैं चाहता हूँ हंड्रेड आ जाए, मतलब कुछ मेरी ऐसी linked list बन जाए, ठीक है, ऐसी टाइप की linked list बन जाए हंड्रेड, फिर ये इसके आगे ये सारी चीज़ें आ जाए, ठीक है, कंट्रोल सी, ये ऐसा कुछ बन जाए जीरोथ इंडेक्स पे मैं चाहता हूँ, तो क्या ये काम करेगा जीरो वाला चीज़? करके देखते हैं एक बार, करके देखते हैं। कंट्रोल सी, एरर आएंगे यार तभी तो हम कुछ कर पाएंगे लाइफ में। रन करते हैं तो ये देखो नहीं, मैंने जीरोथ इंडेक्स पे हंड्रेड को डालने की कोशिश की, ठीक है, मतलब यहाँ आ जाए और थर्टीन आगे चले जाए, लेकिन आप देख सकते हो ऐसा हो रहा है थर्टीन हंड्रेड फोर, तो बेसिकली ये जो फर्स्ट इंडेक्स था यहाँ पे हंड्रेड आ गया, जबकि नहीं मैं जीरोथ पे चाहता था। अब ऐसा क्यों हो रहा है कि जीरोथ इंडेक्स वाला काम मेरा नहीं हो पा रहा है? चलिए इसको हम ड्राई रन करते हैं, ठीक है। हमने टेल वाला केस कंसिडर कर दिया यहाँ पे। अब हम कंसिडर करते हैं कि ये वाला केस वेयर हमारा जो इंडेक्स है इसकी वैल्यू हमारी ज़ीरो के बराबर है। अगर इंडेक्स मेरा ज़ीरो के बराबर है तो क्या करना है, ठीक है, इंडेक्स अगर ज़ीरो है तो क्या करना है। अब मान लेते हैं हमारी लिस्ट कुछ ऐसी बनी पड़ी थी, यही वाली लिस्ट उठा लेते हैं कि पहले से थर्टीन है, फिर हमारा है यार फोर है, फिर हमारा है यार फाइव है ये, फिर ट्वेल्व है, फिर टेन है, और जो इंडिसेस है वो है ज़ीरो वन टू थ्री फोर। मैं चाहता हूँ कि जैसे अगर मैं हंड्रेड को इंसर्ट करूँ तो ये जीरोथ इंडेक्स बन जाए और आगे चले जाए। तो अगेन अगर इंडेक्स ज़ीरो के बराबर है तो मैं चाहता क्या हूँ, इसका तो क्लियर मीनिंग है ना, इंडेक्स ज़ीरो का सिंपल सा एक मीनिंग है, अपनी मेहनत आपको लगानी ही नहीं है। इसका मतलब है कि भाई साहब इंसर्ट एट हेड वाली बात हो रही है, आगे लगाने की बात हो रही है, सिंपल। तो आप बस इसको कॉल लगा दो, ठीक है। इधर देखो एक और if else वाली कंडीशन लगाते हैं, ऊपर जाते हैं कि देखो भाई इंसर्ट एट की बात हो रही है कि भाई अगर एक और इफ इफ की कंडीशन लगा देते हैं, इधर आ जाते हैं कि भाई देखो अगर एल्स इफ, अगर मेरा इंडेक्स ज़ीरो के बराबर है, ध्यान रखना इस चीज़ का, अगर इंडेक्स ज़ीरो के बराबर है तो आपको सिंपल एक काम करना है, इंसर्ट एट हेड में वो वाली वैल्यू डाल दो। अब insert at head make sure करेगा, क्या मेक श्योर करेगा कि मेरा हेड का जो डेटा है वो भी मेंटेन रहे और सही से सारी चीज़ें काम हो जाए, ठीक है। ज़्यादा मेहनत लगी नहीं रही देखो, बट इसको ना मैं आपको रिकमेंड करूँगा, जब मैं linked list पढ़ रहा था ना ऐसे में मुझे एक बार में चीज़ें समझ नहीं आ रही थी, अब तो मज़ा आ रहा है मेरे को। तो आप यार कम से कम इस लेक्चर को दो बार देखना, ये जो फंक्शन मैं बना रहा हूँ, और खुद अपने इंटेलिजे आइडिया पे या वी एस कोड पे कम से कम इसको तीन से चार बार, तीन से चार बार अपनी खुद की linked list की क्लास बनाओगे आप, ठीक है। ये लिख लो आप, जब तक ये काम नहीं करोगे linked list में आगे नहीं बढ़ पाओगे। प्लीज़ थोड़ी सी मेहनत है, उसके बाद आपको ये सबसे फट्टू टॉपिक लगेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। हमने देख लिया इंसर्ट, कहीं पे भी इंसर्ट करना हो हम कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा एक और, अगर आप एक और ये काम कर सकते हो कि आपको ऐसी अजीब सी चीज़ें मिल जाए अगर, ये देखो हम दो चीज़ें और लगा देंगे कि अगर दो कंडीशन और, कि भाई एल्स if यहाँ पे अगर हम लिख सकते हैं अगर मेरा इंडेक्स, ध्यान रखना, इज़ लेस देन ज़ीरो, मतलब कोई गलत सा इनपुट दे रहा है माइनस वन, तो ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ पे आप सिंपल कर सकते हो क्या, अगर ऐसा वाला सीन हो रहा है आपका तो आप एक प्रिंट करा दो कि भाई रॉन्ग रॉन्ग इंडेक्स, ठीक है, आप ऐसे प्रिंट करवा दो और रिटर्न भी कर दो, फंक्शन को भी वहीं की वहीं ख़त्म करो। और आप लास्ट में एक और चीज़ कर सकते हो कि अगर एल्स, अगर एल्स इफ एक और, अगर आप करते हो एल्स इफ एक और कंडीशन लगा दो इसकी कि अगर मेरा इंडेक्स साइज से बड़ा ही हुआ, मतलब मान लो मेरा साइज फोर है तो मेरा इंडेक्स जीरो वन टू थ्री है, मैं कह रहा हूँ इंडेक्स फाइव, तो उसका कोई सेंस नहीं बनता। तो अगर इंडेक्स मेरा साइज से ही बड़ा है तो भी आप ये सेम चीज़ कर सकते हो, ये रॉन्ग इंडेक्स, भाई ऐसे कुछ नहीं होता, ये आप ये कर सकते हो, ठीक है। अब मैंने बेवकूफ़ी कर दी एक, मैंने ये दो अलग से एल्स इफ बनाए, इनकी ज़रूरत नहीं थी, इसको हटाओ, ठीक है। ये देखो आप यही कर सकते हो अगर इंडेक्स ज़ीरो से छोटा है या फिर अगर इंडेक्स मेरा साइज से बड़ा है, ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, हमने बहुत सारे फंक्शंस बना ली। अब है get element method, implement a method to return the element at any given index of the link link list. मतलब कि मान लो मेरी यही linked list है यार, बहुत सिंपल ये तो, मतलब बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ मैं, इस इससे आसान कोई क्वेश्चन हो नहीं सकता। अगर आपको ये दे रखा है, मेरी लिस्ट ये है, ये मेरी नल को पॉइंट करती है, ठीक है, ये सारे मेरे इंडेक्स है, बस ये अगर मैं फंक्शन लगा दूँ कि भाई गेट, यहाँ पे ये फंक्शन नहीं, इसको मैं प्रिंट करा दूँ क्योंकि ये एक इंटीजर वैल्यू बनेगी, ठीक है। अगर मैं कुछ ऐसा लिखूँ int a is equal to get element या गेट एलिमेंट, कुछ भी लिख सकते हो आप, इसका फंक्शन कुछ भी, गेट एट लिख देते हैं, गेट एट, गेट एट, और अगर मैं इसमें पास करूँ थ्री तो इस ए की वैल्यू बन जाए ये ट्वेल्व। मतलब बेसिकली मेरे को अगर इंडेक्स पास करूँ तो मैं चाहता हूँ वो वैल्यू प्रिंट होके आ जाए। ये देखो अगर मैं यहाँ पे ये लिखूँ, अब अब मेरी लिस्ट ये बन चुकी है हंड्रेड से लेकर, चाहे तो मैं आपको रन करके दिखाता हूँ, ये देखो बिल्कुल सही रन होगी, देखो आगे आ गया हंड्रेड, सब कुछ सही है। अब मैं चाहता हूँ अगर अब मैं यहाँ पे लिखूँ, ठीक है, साउट, बस ये चीज़ प्रिंट करके दिखा दो, क्या चीज़ प्रिंट करके दिखा दो यार, get L L dot get at, ये मैं नई से खुद से बना रहा हूँ, गेट एट फंक्शन, और यहाँ पर अगर मैं लिखूँ थ्री तो थर्ड इंडेक्स वाली वैल्यू मुझे मिल जाए zero one two three five आना चाहिए मेरा आउटपुट। तो चलिए करते हैं, पहले तो इसका फंक्शन बना लेते हैं यार यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं इंट, क्योंकि एक वैल्यू रिटर्न हो रही है, इंट गेट एट, ठीक है, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा इंट इंडेक्स, एक इंडेक्स रिसीव हो रहा है। तो ये यार आई थिंक बहुत सिंपल है, लूप लगा के आप सारा काम कर सकते हो। इधर देखिए मैं पूरा आपको पहले एल्गोरिदम सिखा देता हूँ।
आप यहाँ पे क्या काम करने वाले हो, आप यहाँ पे इसको सबसे पहले, ये क्योंकि आपका हेड है, ये तो हमेशा आपके पास है, हेड है और ये टेल है, मेंटेन्ड है सारी चीज़ें। अगर मैं यहाँ पे सबसे पहले लिख दूंगा टेम्प को मैं हेड तक ले जाता हूँ, ठीक है, कि node temp is equal to head. अब बस मैं फॉर लूप लगा लगा के कहाँ तक जाऊँगा, एक बार लूप लगाया, दो बार लूप लगाया, तीन बार लूप लगाया। तो क्योंकि ज़ीरो से शुरू होती है चीज़ें, तो एक्चुअली में जो भी मेरे को इंडेक्स दे रखा है उतनी ही बार आपको लूप लगाना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे वापस से बना दो node temp is equal to head. Simple सा काम करना है यार, for int I is equal to one, I less than equal to जो भी इंडेक्स दे रखा है इतनी बार आपको लूप चलाना है, I plus plus temp is equal to temp dot next. ये करने से हम उस Node पे चले जाएंगे जिसकी हमें वैल्यू चाहिए। एट द एंड आप बस रिटर्न कर दो, रिटर्न जिस टेम्प पे हम आ गए उसका डेटा, सिंपल, खत्म। चाहे तो रन करके देखते हैं, चलो अब इस कोड को, हमारा आंसर फाइव आना चाहिए, फाइव आ गया। लो भाई बहुत बढ़िया यार। अगर मैं लिखूँ गेट एट ज़ीरो तो हंड्रेड आ जाना चाहिए, लूप ही नहीं चलेगा कभी। ये देखो हंड्रेड आ गया, सारी चीज़ों के लिए चल रहा है। और बाकी केसेस देखते हैं, zero one two three four five, एक बार गेट एट फाइव करते हैं तो देखो टेन आ गया, सब कुछ सही आ रहा है बिल्कुल, ठीक है। इसके अंदर भी आप कुछ ऐसे फंक्शंस बना सकते हो इस गेट एट के अंदर कि अगर आपका इंडेक्स यार ज़ीरो से छोटा है तो आप ये लिख दो, ठीक है, ये वाली चीज़ आप यहाँ लिख सकते हो, कॉपी, ये तो आप हर जगह ही लिख सकते हो कि आपने जहाँ पे भी इंडेक्स दे रखा है कि भाई अगर ऐसा है कि इंडेक्स ज़ीरो से छोटा है या साइज से बड़ा है ना, ठीक है, तो भाई ख़त्म करो फंक्शन को, लिख दो भाई रॉन्ग इंडेक्स है, ऐसा कुछ सीन नहीं है, ठीक है। और अच्छा रिटर्न भी कुछ करना है ना मेरे को, तो मैं इस केस में रिटर्न माइनस वन कर सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि इंट वाली चीज़ है, ठीक है। तो जैसे अगर मैं रन करूँ तो टेन आएगा, अगर मैं फालतू का इंडेक्स दे दूँ, मैं इंडेक्स दे दूँ माइनस एट जो कि नहीं एग्जिस्ट करता, तो देखो माइनस वन रॉन्ग इंडेक्स, ठीक है, इसका ये मीनिंग है। बहुत बढ़िया यार, आगे बढ़ते हैं। गेट एलिमेंट आ गया हमारा। Evident limitations of link list, link list के लिमिटेशंस यार हम देख चुके हैं। पहली लिमिटेशन गेट एलिमेंट, हमने ये देखा कि अगर हमें थर्ड इंडेक्स चाहिए तो मुझे तीन ऑपरेशंस लगेंगे, मेरा लूप तीन बार चलेगा। अगर मेरे को एनथ इंडेक्स चाहिए तो लूप, मेरा लूप एन बार चलेगा, यानी कि गेट एट का मेथड का जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो है ऑर्डर ऑफ एन। एक और चीज़, अगर मेरे को सारी चीज़ें डिस्प्ले करनी है, चलो वो तो हमेशा ही ऑर्डर ऑफ एन रहेगा, पर अगर बात करें इंसर्ट की, तो इंसर्ट की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या रहेगी यार? इंसर्ट की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर चाहे मैं स्टार्टिंग में इंसर्ट करूं, अगर सबसे पहले दोनों देखते हैं, अगर मैं सिर्फ इसकी बात करूं इंसर्ट मेथड, अगर मेरे को बीच में कुछ इंसर्ट करना है तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी रहने वाली है, time complexity is order of N.
ठीक है, मतलब चाहे एन साइज़ है तो उसके हिसाब से ही चलेगा ना, तो आप तो इतना तो जानते हो ना कि अगर इसका एन साइज़ है, मेरे को एन बाई सेकेंड पोजीशन पे भी जाना है तो उसको हम ऑर्डर ऑफ एन ही बोलते हैं। लेकिन इसमें अच्छी बात है कि कोई स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी नहीं लगेगी। Space complexity is order of one, no extra space required. एक नोड को बस आप कनेक्शन बना रहे हो, जबकि एरे में ऐसा नहीं होता। तो this is a positive thing. अब अगर मैं देखूं इंसर्ट एट बिगिनिंग, तो ये बहुत सिंपल है। आपको बस अगर मान लो ये मेरे को नॉन एम्प्टी लिस्ट भी दे रखी है, एम्प्टी में तो कुछ नहीं है order of one, non empty list में भी ऑर्डर ऑफ वन का ऑपरेशन है, क्योंकि आप बस एक नोड बना रहे हो, उसको यहाँ लगा रहे हो, हेड को ये बना रहे हो, दैट्स इट, ट्रैवल नहीं कर रहे कुछ भी। तो ये बहुत बढ़िया है यार कि ऑर्डर ऑफ वन ऑपरेशन में हो रहा है, एरे में नहीं होता ऐसा। ठीक है, इंसर्ट एट एंड भी बिल्कुल देखो, अगर मैं इंसर्ट एट एंड करूँ ये भी ऑर्डर ऑफ वन ऑपरेशन में हो रहा है, बस लास्ट में जाके जुड़ी तो रहा है और तो कुछ नहीं हो रहा। ठीक है, और लिमिटेशन देखते हैं। अब लेंथ की अगर बात करूँ यार यहाँ पे, अब टेक्निकली स्पीकिंग लेंथ आपका मतलब देखा जाए तो इसको आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे जो मैंने फंक्शन बना रखा है ना अभी के लिए साइज वाला, वो ऑर्डर ऑफ एन है। ठीक है, जो हमने अभी लेंथ निकालने की कोशिश की है। ठीक है, अगर लेंथ मेथड का ये मतलब है कि if only head is given, मतलब आपको linked list की क्लास नहीं दे रखी, समझना इस बात को, only if only head is given, समझना इस बात को, तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारी होगी ऑर्डर ऑफ एन, पूरी लेंथ को कैलकुलेट करने की, समझना, क्योंकि मैं हेड से लेकर पूरा ट्रैवल करूंगा। ये देखो जब तक मेरा head not equal to null है तो मैं बार बार नेक्स्ट नेक्स्ट कर रहा हूँ। ठीक है, तो अगर जैसे पांच साइज है तो मैं पांच बार ट्रैवल कर रहा हूँ, अगर सिर्फ हेड गिवन है हमें तो। लेकिन अगर मेरी linked list की क्लास गिवन है तो मैं वहाँ साइज अपने आप अपडेट कर सकता हूँ। जैसे कि इधर देखिए, अब मौका आ गया है थोड़ा सा चेंज करने का चीज़ों को। ये जो मैंने इंट साइज बना रखा है ना, ये भी ऑर्डर ऑफ एन वाला है। ये हमारा यार ये है, ये हमारा क्या कहते हैं ऑर्डर ऑफ एन वाला मैंने बनाया। दिस इज नॉट गुड, क्योंकि इसमें बार बार जब भी मैं साइज कैलकुलेट करूंगा तो मैं पूरा ट्रैवल करूंगा हेड से लेकर एंड तक। अब टेक्निकली स्पीकिंग इसकी ज़रूरत ही नहीं है, इसकी ज़रूरत ही नहीं है अगर मैं linked list की क्लास बना रहा हूँ। कैसे? मैं सिंपल एक काम कर सकता हूँ कि जब भी मैं कुछ भी इंसर्ट कर रहा हूँ, चाहे बिगिनिंग में, चाहे एंड में, चाहे मिडल में, तो टेक्निकली स्पीकिंग एक इंसर्शन में हमारा साइज एक से बढ़ रहा है लेंथ, है ना भाई, बहुत बढ़िया। तो मैं एक काम करूँगा, मैं सबसे पहले यहाँ जैसे मैंने अपने linked list की क्लास में नोड हेड और टेल दे रखे थे ना, यहीं की यहीं मैं इंट साइज भी दे दूंगा, जिसकी वैल्यू मैं इनिशियली ज़ीरो से शुरू करूंगा, जैसे इनकी नल से की थी ना। और मैं सिंपल एक काम करूंगा कि जब भी मैं कुछ भी इंसर्ट कर रहा हूँ, चाहे इंसर्ट एट एंड, तो लास्ट में मैं एक काम करना नहीं भूलूंगा, साइज प्लस प्लस, साइज को एक से बढ़ा दूंगा। चाहे मैं इंसर्ट एट हेड करूँ तो भी मैं साइज प्लस प्लस कर दूंगा। मैं किसी इंडेक्स पे इंसर्ट करूँ, यार इसमें तो बहुत सारे केसेस आ गए थे, तो भी मैं क्या करूँगा, साइज प्लस प्लस करूँगा। ठीक है, अगर चाहे वो कुछ ऐसा सीन हो, मेरा क्या बात करते हैं इसको, ये रहा। अगर गेट एट की बात हो रही है तो नहीं, यहाँ पे सिर्फ गेट कर रहा हूँ मैं, इंसर्ट नहीं कर रहा। चलो और तो कोई इंसर्शन नहीं बचे, तो बस हमारा साइज़ बढ़ता रहेगा यहाँ से, ठीक है। एंड हमें टेक्निकली स्पीकिंग अब इस फंक्शन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि हमें बार बार ट्रैवल नहीं करना, या फिर आप डायरेक्टली ये लिख सकते हो क्या, ये देखो आप सीधा इसका मतलब आप यहीं की यहीं इस साइज़ को रिटर्न कर सकते हो जो हमारा वेरिएबल था, राइट। इनफैक्ट हमें इसकी तो पहली बात ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अब ये जो मैंने फंक्शन बनाया था हमें इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये देखिए, एक काम कीजिए, इसको उड़ा दीजिए, ठीक है। बट ध्यान रखना इसके बाद आप जब भी साइज़ निकाल रहे हो ना, मान लो आपको साइज़ प्रिंट करना है कभी भी, ये देखिए अगर मान लो आप यहाँ, आपको यहाँ पे साइज़ प्रिंट करना है तो आप ऐसे प्रिंट करना, ठीक है। सिर्फ पता है उसका फंक्शन मत लगाना, मतलब साउट एल एल डॉट साइज सिर्फ ये लिखना, ठीक है। उसके आगे फंक्शन नहीं लगाना क्योंकि ये एक एट्रीब्यूट है। और चीज़ें यार कुछ चेंजेस कर देते हैं, हम कई जगह भूल चुके हैं, हमने साइज़ को यूज़ किया था, ये देखो साइज़ फंक्शन को यूज़ किया था, ये भी चेंज कर देते हैं। यहाँ पे भी मैंने साइज़ फंक्शन को यूज़ किया था, अब मेरे को फंक्शन बनाने की ज़रूरत नहीं है, वो एक एट्रीब्यूट है, ठीक है, सिंपल। अब ये जो मैंने करके दिखाया है इसमें क्या हो रहा है, जब भी इंसर्शन हो रही है तो एक साइज़ बढ़ रहा है, तो मैं कभी भी साइज़ को निकालूँ ऑर्डर ऑफ वन ऑपरेशन से वो निकल सकता है, ठीक है। तो यहाँ आ जाते हैं, अगर मेरे पास order of one if link list class is there, मतलब हमने ऐसा कुछ अगर सीन बना रखा है तो हम ये कर लेंगे। दूसरी चीज़ यार, अब ये इंसर्ट एट अगर मैं बात करूँ इसकी, क्या बोलते हैं, इंसर्ट एट एंड, मैंने बोला ऑर्डर ऑफ वन ऑपरेशन कि मेरे पास टेल दे रखी होती है हमेशा, टेल में अटैच करना है मेरे को नया नोड, उसको टेल बना देना है। लेकिन order of one if tail is given, if tail is given, ठीक है, या फिर linked list की क्लास है आपके पास, अगर आपको कुछ भी नहीं दे रखा, ये linked list की क्लास नहीं दे रखी, आपको बस एक नोड दे रखा है जो कि हेड है और अपने आप कहीं बन रखी है लिस्ट, उस केस में आपको ऑर्डर ऑफ एन की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लगेगी if head is given, if only head is given, ठीक है। चलिए यार इस क्वेश्चन को हम सॉल्व भी करके देखते हैं। यहाँ पे यहाँ आ जाते हैं थोड़ा आगे, और जैसे लिमिटेशन की बात हो रही थी ना यार, तो हम एक बात करते हैं, हम करते हैं एक फंक्शन बनाना है हमें इंसर्ट एट एंड, ठीक है, और हमें गिवन क्या है, सिर्फ और सिर्फ हेड गिवन है, हमें कोई क्लास नहीं गिवन है, और ये linked list class के अंदर फंक्शन नहीं बना रहा, ये मैं ऐसे ही बाहर कोई फंक्शन बना रहा हूँ। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखना पड़ेगा। इधर आ जाते हैं हम, अपनी पुरानी फाइल में आ जाते हैं, बेसिक्स linked list, ठीक है, जिसमें मैंने मैनुअली linked list बनाई थी, ये रही, ये मेरी linked list है five three nine eight sixteen, five three nine eight hundred है यहाँ पे ये, ठीक है, इसको सिक्सटीन कर देते हैं, सिक्सटीन, ठीक है, ये मेरी linked list है। अब मान लो मुझे कुछ नहीं दे रखा, मेरे को बस अपना हेड दे रखा है और मेरे को लास्ट में कोई टेल अटैच करनी है, मतलब वो वैल्यू अटैच करनी है, मेरे को टेल दे ही नहीं रखा, इनफैक्ट सिर्फ एक हेड एक प्रॉपर्टी है, तो कैसे किया जाए, चलिए देखते हैं यार। यहाँ पे सबसे पहले तो हम एक फंक्शन चला देते हैं जो कि ये काम कर दे, फंक्शन का हम नाम रख देते हैं इंसर्ट एट एंड, ठीक है, और यहाँ पे हम दे देते हैं अपना इस ए नोड को जो कि मेरा हेड है, इस केस में ये देखो ये हेड है फाइव, बस मेरे को ये देना है और उसके बाद प्रिंट कर डिस्प्ले करा के देखना है, डिस्प्ले ए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस फंक्शन को बनाते हैं। यहाँ पे कंफ्यूज मत होना इंसर्ट एट एंड के साथ। यहाँ पे एक फंक्शन बना देते हैं पब्लिक स्टैटिक वॉइड, ठीक है, इंसर्ट एट एंड, जिसमें मैं एक Node मिल रहा है मेरे को हेड सिर्फ, मान लो बस ये दे रखा है। अब ये आपका क्वेश्चन है, इसको आप कैसे सॉल्व करोगे, इसको आप कैसे सॉल्व करोगे? अगेन बहुत ज़्यादा सिंपल है, जैसे आप डिस्प्ले करते हो, जैसे आप इसमें साइज़ निकालते हो, अगर सिर्फ हेड दे रखा होता है तो, तो ऑर्डर ऑफ एन वाली बात लगने वाली है आपकी। यहाँ पे आपको बस एक स्पेशल ध्यान रखना है, ये देखिए अगर आपकी linked list कुछ ऐसी है, यही वाली ले लेते हैं हम, जिसमें दे रखी है फाइव थ्री, फिर हमें दे रखा है यहाँ पे नाइन, फिर हमें यहाँ पे दे रखा है एट, फिर हमें यहाँ पे दे रखा है सोलह, और ये अटैच्ड है हमारा नल से, ठीक है। आपको बस दे रखा है कि ये मेरा हेड है, मेरे को ये एक चीज़ दे रखी है, ठीक है, मेरे को बस ये दे रखा है। अब इस पर कैसे बताएं कि लास्ट में मान लो अब मेरे को इंसर्ट करना है, और of course insert at end हमें वैल्यू भी तो इंसर्ट करनी होगी भाई साहब, तो जो वैल्यू डाल रहे हैं वो भी देनी पड़ेगी। वैल्यू हम यहाँ दे देते हैं, ठीक है, वैल्यू हम दे देंगे, ये तो Node है, और मान लो हमें लास्ट में डालना है एट्टी सेवन, ये Node डालना है, ठीक है, तो ये एक वैल्यू भी रिसीव करेगा इंट वैल, जिसको हम डालेंगे ऑफ कोर्स। तो एक काम तो हमारे हमेशा हमारा क्या होता है कि हम एक Node बना देते हैं, वो ज़रूरी है। Node temp is equal to new node, जिसके अंदर हम ये वैल्यू को डाल देते हैं, जो कि हम फाइनल Node बना रहे हैं। जैसे कि इधर आओ, अब अगर मैंने लिख दिया कुछ ऐसा, अगर मैंने लिख दिया कुछ ऐसा इंट वैल है एक तो ये। अब अगर मैंने फंक्शन चला दिया कुछ ये, क्या कि आ, मैंने फंक्शन कुछ ऐसा चलाया कि भाई आ, सिर्फ ये फंक्शन इंसर्ट एट एंड, यहाँ पे मैंने दे दिया एक तो हेड अपना, ठीक है, यानी कि ए Node, ये मेरा ए था, और मैंने वैल्यू डाल दी एटी सेवन, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे एटी सेवन आ जाए। तो पहला काम हमेशा हमारा ये रहेगा यार कि create a node with that value, बन गया, इसका नाम दे दो टेम्प। अब बस हमें जो टेक्निकली काम करना है वो क्या करना है, ध्यान देना, टेल तक पहुंचो। पहली बात तो मेरे को टेल नहीं दे रखी, तो टेल तक पहुंचो, टेल को नल की जगह इससे कनेक्ट कर दो, हो गया काम। क्योंकि ये तो अपने आप देखो बाय डिफॉल्ट ये इसको कनेक्ट पहले से कर रहा है, ये इसको पहले से पॉइंट कर रहा है, क्योंकि जैसे ही मैंने एक नया Node बनाता हूँ उसमें कोई भी डेटा देता हूँ, बाय डिफॉल्ट उसका नेक्स्ट हमेशा नल रहता है। तो ये तो मेरा काम हो गया एक लाइन लिख के। तो बस मेरे को यहाँ आना है, इसको ये कर देना है, सिंपल। यहाँ कैसे आऊँगा मैं, यहाँ कैसे आऊँगा यार, यहाँ कैसे आऊँगा? आप एक काम कर सकते हो, इसको आप आगे ला सकते हो, एक दो तीन चार, लेकिन टेल तक रोकूं कैसे? क्योंकि जब मैं डिस्प्ले करा रहा था या मैं अपना साइज निकाल रहा था तो मैं इसको एक यहाँ था पहले, फिर यहाँ आया, यहाँ आया, यहाँ आया, यहाँ, फिर यहाँ चले गया था मैं। मेरे को इसको यहीं रोकना है। उस केस में मैं क्या करूँगा, गौर से देखना जो मैं स्टेटमेंट लिखने वाला हूँ।
ठीक है, ये वाला हेड क्योंकि इमटीरियल है हमारे लिए अभी के लिए, ठीक है, या फिर आप एक नया टेम्प वो भी बना सकते हो यार, ये लो note T is equal to head, मैंने एक पॉइंटर बना दिया। अब इसको आगे लेके चलते हैं, तो आपको ये कंडीशन लेनी है, ध्यान से देखना, while T not equal to null नहीं लिखना, इससे तो क्या होगा, नल तक पहुंच जाएगा टी, तब लूप ब्रेक होगा। मैं चाहता हूं कि मैंने एक नया टी बनाया यहाँ, इसको मैं T dot next, T dot next, T dot next, T dot next करूं, कहाँ तक पहुंचाऊं, लास्ट तक, नल तक नहीं पहुंचाना। तो इस काम के लिए मैं लिखूंगा while T dot next not equal to null, ठीक है, क्योंकि टी का नेक्स्ट भी अगर नल हो गया इसका मतलब वो टेल है, अगर टी का नेक्स्ट, किसी भी चीज़ का नेक्स्ट नल हो जाता है इसका मतलब वो टेल होता है, तो मैं टेल तक पहुंचने का ये कंडीशन होती है, ठीक है। सिंपल आप कर दो T is equal to T dot next, देखो टेल तक पहुंच जाएगा, ऐसे में पहुंच गया टेल तक, बहुत बढ़िया। अब जैसे ही टेल तक पहुंच गया, मुझे बस एक काम करना था, क्या काम करना था, इधर देखो, अगर मेरा टी यहाँ तक आ गया, मुझे बस करना है T dot next is equal to temp, इसका नेक्स्ट यहाँ ले जाना है, तो मेरे को करना है, यहाँ आ जाओ, T dot next is equal to null. अब चलिए इस फंक्शन को लगा के देखते हैं, नल नहीं, sorry I am so sorry, T dot next is equal to temp, वो जो नया बनाया था उसको टेल बनाना है। तो अब रन करते हैं इसको भाई, डिस्प्ले ए, चलिए देखते हैं, 87 आ रहा है, नहीं आ रहा है। अच्छा इसको रन करना है यार, वापस भूल गया मैं, देखो 87 आ गया एंड में, ठीक है, बहुत बढ़िया। I hope यार ये वाली चीज़ें आपको सारी समझ आ रही होगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यार, अब डिलीशन की बात करेंगे, ये थोड़ा ज़्यादा ट्रिकी होता है, हल्का सा, वैसे तो सिमिलर ही होता है। डिलीट एट इंडेक्स मेथड, मतलब आपका फंक्शन ये दे रखा होगा डिलीट, अगर मैं ये लिखूं, मान लो मेरे को linked list हमारी कुछ ऐसी दे रखी है यार, linked list उठा लेते हैं, मेरे को linked list दे रखी है कुछ ऐसी, कॉपी यहाँ लिख देता हूँ मैं पेस्ट, या इवन ये वाली linked list डाल लेते हैं ना। इम्प्लीमेंटेशन में आ जाते हैं एक तो वापस देखो इम्प्लीमेंटेशन में, जहाँ मेरी पूरी linked list की मैंने क्लास बना रखी थी ना, उसकी बात हो रही है, यहीं मैं एक डिलीट का फंक्शन बनाऊंगा, ठीक है। डिलीट का फंक्शन क्या मेक श्योर करेगा, जैसे अभी के लिए मेरी लिस्ट क्या बनी हुई है यार, ये बनी हुई है, एक बार मैं साइज़ की जगह एल एल डॉट डिस्प्ले करता हूँ यहाँ पे, देखते हैं मेरी लिस्ट क्या बनी हुई थी एंड तक। देखो लिस्ट मेरी ये थी हंड्रेड थर्टीन फोर, ये ऐसे ऐसे करके, ठीक है। कॉमेंट कॉमेंट, अब एक बार रन करते हैं, सिर्फ एक ही रन होगी। ये मेरी linked list है hundred thirteen four five twelve ten, ठीक है। तो मैं बना देता हूँ हंड्रेड कनेक्टेड है थर्टीन से, कनेक्टेड है फोर से, कनेक्टेड है फाइव से, कनेक्टेड है ट्वेल्व से, कनेक्टेड है टेन से, और ये ऑफ कोर्स मेरा नल जाएगा, ठीक है। ये मेरी linked list है। अब मुझे एक फंक्शन बनाना है जिससे अगर मैं ये लिखूं, देखो zero one two three four five, अगर मैं ये लिखूं L L dot delete at, delete at, simple मेरे को इंडेक्स देना है, यहाँ पे कोई वैल्यू नहीं देनी। अगर मैं कहता हूँ डिलीट एट टू, तो उसके बाद हमारी linked list भाई साहब कुछ ऐसी बन जाए, कॉपी पेस्ट, सेकंड इंडेक्स मेरा उड़ जाए, ये जो सेकंड वाला इंडेक्स है ये उड़ जाए और डायरेक्टली मेरी लिस्ट ऐसी बन जाए, ये इससे कनेक्ट हो जाए, ठीक है। और फिर second index basically this is the new second index, ये उड़ जाए। तो इसको कैसे करें यार, इसका एल्गोरिदम क्या होगा? सबसे पहले तो मैं इसका आराम से एक प्यारा सा एल्गोरिदम समझाता हूँ कि कैसे इसमें मैं डिलीट एट लगा सकता हूँ, ठीक है। ये देखिए बहुत सिंपल रहने वाला है। अगर मैंने डिलीट एट टू कर दिया तो ये देखिए कॉपी, वापस से दिखाता हूँ आपको, यहाँ पे कर देते हैं पेस्ट। गौर से देखना हमें करना क्या है। जैसे ही मैंने डिलीट एट टू किया ना यार, आप सिंपल एक काम कर सकते हो, सबसे पहले एक Node टेम्प बना लो जो आपके हेड पे है, ठीक है। पहला काम मैंने ये किया। दूसरा काम आप यहाँ पे ये करोगे, इसको आप कहाँ तक मूव कराओगे, जो आपको इंडेक्स दे रखा है टू माइनस वन, अगर इंडेक्स फोर दे रखा होता तो इसको आप थर्ड इंडेक्स तक लेके जाओगे। ये बिल्कुल वैसा है जब इंसर्ट एट की बात होती है, तो जो भी इंडेक्स दे रखा है उससे एक इंडेक्स पहले तक आप जाओगे, तो आप इसको ट्रैवल करा के यहाँ तक लाओगे, पहले वन तक लिया है। दूसरा आप इसमें अब ये एक दो लाइनें लिखनी है, आपका सारा काम हो जाएगा बेटा, ध्यान रखना, ठीक है। अगर ये मेरा टेम्प है तो एक बात बताओ, ये जो फोर है क्या ये at present this is temp dot next, ठीक है, this is temp dot next. और ये क्या होगा मेरा, ये जो फाइव है ये अभी के लिए क्या है, temp dot next dot next है ये, टेक्निकली स्पीकिंग। अगर ये टेम्प है तो ये टेम्प डॉट नेक्स्ट है, ये temp dot next dot next है, ये temp dot next dot next dot next है। आपको बस दो लाइनें लिखनी है यहाँ पे, आपको बस दो लाइनें लिखनी है और कुछ नहीं, दो लाइनें भी नहीं लिखनी आपको, एक ही लाइन लिखनी है। इनफैक्ट क्या लाइन लिखनी है आपको कि भाई टेम्प डॉट नेक्स्ट यानी कि इसका next is equal to temp dot next dot next. जैसे ही आपने ये लाइन लिखी आपका काम हो गया, एक लाइन का कोड है, सबसे सिंपल कोड। इसका क्लियर मीनिंग क्या हुआ, टेम्प का नेक्स्ट बना दो, अब टेम्प का नेक्स्ट डॉट नेक्स्ट यानी कि ये, तो टेम्प का नेक्स्ट इसे काट के ये बना दो, बन गई हमारी linked list. ये देखो ये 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 खत्म। इसको छोड़ दो, जो ये था इसका कोई लेना देना नहीं है। अब ये कहाँ तक जा रहा था यार, ये इस पे जा रहा है, इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। अब हमारी लिस्ट कुछ ऐसी बन चुकी है, हंड्रेड थर्टीन थर्टीन फाइव तक जा रहा है, फाइव ट्वेल्व पे जा रहा है, ट्वेल्व टेन पे, ये नल पे। वो बात अलग है कि मेरे पास एक Node फोर है, ये भी मेरा फाइव तक जा रहा है, उसका कोई लेना देना ही नहीं है। ऐसे तो बहुत सारे Node इस पे पॉइंट कर सकते हैं। लिस्ट मेरी ये बन गई, ठीक है। तो एक लाइन लिखनी थी बस, temp dot next is equal to temp dot next dot next. चलिए करके देखते हैं इसको, मस्त है ना बहुत यार। यहाँ पे आ जाते हैं और डिलीट एट वाली बात करते हैं। डिलीट के लिए ऑफकोर्स मेरे को वॉइड टाइप रखना है, कोई मैं वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा, तो वॉइड डिलीट एट, और बस मैं यहाँ पे एक इंडेक्स पास होगा, इंट इंडेक्स आपको सिंपल सा एक काम करना है। पहली बात, कितनी बार लूप चलाना है ये आपको देखना है। मान लो आपको अगर ये फोर्थ इंडेक्स को डिलीट करना होता तो आपको सबसे पहले इसके एक पहले आना है, ठीक है, इसके एक पहले वाले को कनेक्ट करना है इससे, सिंपल सा ये काम है। तो फोर है, अगर फोर है तो मेरे को जाना होगा थ्री पे। थ्री पे जाने के लिए अगर टेम्प इधर है मान लो, तो एक दो तीन, तो तीन बार जाएगा, तो आई डी एक्स बार ही मेरा लूप चलेगा। तो आपको सिंपल एक काम करना है, एक तो सबसे पहले Node टेम्प बना लो जिसको हेड, जिसको आप मूव कराओगे। यहाँ पे आप लगा दो फॉर इंट, ये क्या बन रहा है यार, for int I is equal to one, कितनी बार लूप चलाओगे, इंडेक्स तक, आई डी एक्स तक, इतनी बार मेरा लूप चलेगा। सिंपल आपको करना है टेम्प, सॉरी एक कम तक चलाना है ना लूप, ठीक है, तो temp is equal to temp dot next, आप बस ये करते रहो। इसके बाद क्या होगा, आप उस पोजीशन पे आ जाओगे। अब आपको एक लाइन लिखनी है बस कि temp dot next is equal to temp dot next dot next, खत्म। अच्छा एक और चीज़ करनी है आपको यहाँ पे, भूल मत जाना, साइज माइनस माइनस। जैसे ही मैं डिलीट कर रहा हूँ मैं अपने साइज़ को एक कम कर रहा हूँ, ध्यान रखना है। अब एक बार रन करते हैं, रन करने से पहले डिलीट एट तो बना दिया, ये हमारी करंट वो है linked list. अगर मैं इसके बाद लिखूँ L L dot delete at fourth index, तो कुछ ऐसा हो जाना चाहिए, this is zero one two three four five, तो ट्वेल्व हट जाना चाहिए। चलिए देखते हैं, एल एल वापस डिस्प्ले करा के देखते हैं, डॉट डिस्प्ले, पहले तो वही आना चाहिए, देखो पहले ये आ गया फिर ट्वेल्व हट गया, हाँ देखो फोर्थ इंडेक्स हट गया, बहुत बढ़िया। एक बार कुछ अजीब अजीबोगरीब इंडेक्स हटा के देखते हैं, एक बार मैं जीरोथ इंडेक्स हटा के देखता हूँ या लास्ट इंडेक्स हटाते हैं एक बार, which is fifth, this is the last index, ये हटा के देखते हैं क्या हो रहा है काम या नहीं। टेन हट जाना चाहिए लास्ट में, बिल्कुल लास्ट इंडेक्स हट गया, कोई दिक्कत नहीं आई। अब एक काम करते हैं, अगर एक और चीज़ यार, अगर मेरा लास्ट इंडेक्स ही हट जाए उसके बाद टेल क्या हो जाएगा, ये तो मैंने सोचा ही नहीं, ये तो मैंने सोचा ही नहीं ना। देखो एक बार इसके बाद हम टेल को प्रिंट करा के देखते हैं, L L dot sorry sout L L dot tail dot data, क्योंकि टेक्निकली जब मैंने डिलीट किया लास्ट इंडेक्स यानी कि टेल हटा दी, तो ट्वेल्व मेरी नई टेल बन चुकी है। देखो ट्वेल्व नई टेल है तो ट्वेल्व प्रिंट होना चाहिए ना यहाँ पे, लेकिन एरर आएगा, एरर मतलब कुछ और ही आएगा। ये देखो टेन, टेल अभी भी मेरी टेन है। एक चीज़ हम भूल गए, जब भी कभी मैं अपने लास्ट इंडेक्स को उड़ा रहा हूँ तो it is very very important, जो मेरा लास्ट से पहले वाला एक इंडेक्स है ना यार, जो लास्ट से पहले वाला मेरा यहाँ पे एक इंडेक्स है, उसको मैं क्या बना दूँ यार, टेल बना दूँ। इसका एक बार विजुअल रिप्रेजेंटेशन देखते हैं।
अगर मेरे पास कुछ ऐसा सीन है कि भाई हंड्रेड है, हंड्रेड जा रहा है थर्टीन पे, थर्टीन जा रहा है फोर पे, फोर जा रहा है फाइव पे, फाइव जा रहा है ट्वेल्व पे, ट्वेल्व जा रहा है टेन पे, टेन जा रहा है मेरा अभी के लिए नल पे। तो करंट हेड मेरा ये है, करंट टेल मेरा ये है। इसमें मैंने लगा दिया मेथड और इंडेक्स मेरे कुछ ऐसे zero one two three four five. मैंने कर दिया L L dot delete at five, fifth index. तो टेक्निकली स्पीकिंग जो मेरा कोड था, कोड से ये काम तो हो ही गया, सेम टू सेम देखो ये बन गया, हंड्रेड है ये तो ऐसे ही रहा और हेड भी यही है अभी के लिए, हंड्रेड थर्टीन फोर फाइव ट्वेल्व ये बन गया, टेन हट गया। और जो ट्वेल्व है बेसिकली ये जब मेरा टेम्प बना था, ठीक है, मैं टेम्प को पहले यहाँ तक लेके आया, अगर एल एल डिलीट फाइव किया तो पहले बात I D X minus one यानी कि फोर्थ इंडेक्स तक मैं अपने टेम्प को लाया, फिर टेम्प डॉट नेक्स्ट को मैंने सीधा ये बना दिया, temp dot next dot next, ठीक है। तो इसकी कनेक्शन मैंने यहाँ कर दी। पर यहाँ पे एक और काम हमें करना था, टेम्प तो देखो एट द एंड यही रहेगा ना हमारा, यहाँ पे प्रॉब्लम यही आ रही है कि है ये चीज़ हमारी है बिल्कुल, ये मेरा नल तक पहुँच गया। अब ऑफकोर्स ये खाली नोड रह गया मेरा, पर टेल अभी भी यही है और ये भी नल को पॉइंट कर रहा है। तो टेल को आपको बस क्या करना है, टेल को काट के यहाँ लिख देना है, यानी कि tail is equal to temp. एक चीज़ आपको करनी थी, डिलीट मेथड पे आते हैं, डिलीट एट, ये देखो एक और काम आप यहाँ पे कर दो कि भाई अब tail is equal to temp, ये काम भी आप यार दे दो, ठीक है। अब देखना आप सही आएगा आंसर। अब अगर मैं टेल के डेटा को प्रिंट करता हूँ तो देखो ट्वेल्व ही आंसर आएगा, ट्वेल्व ही टेल है, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आ रही हैं यहाँ पे ज़रूर ध्यान रखना। अच्छा एक और चीज़ हमने अभी तक ये नहीं देखा कि फर्स्ट इंडेक्स से हटा के नहीं देखा, डिलीट एट जीरोथ इंडेक्स, वो करके देखते हैं। चलो यार अगर मैं ये करूँ डिलीट एट जीरोथ इंडेक्स, तो टेक्निकली स्पीकिंग हंड्रेड हट जाना चाहिए। एक बार रन करके देखते हैं, तो देखो हंड्रेड थर्टीन फोर ये आ गया, लेकिन हंड्रेड नहीं हटा, फर्स्ट इंडेक्स रिमूव हो गया। ओहो, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। चलिए देखते हैं, अगर अच्छा डिलीट एट हेड वाला एक अलग मेथड होगा, चलो नहीं है। अगर मेरा यहाँ पे index, if index is zero, if index equal to equal to zero, तो क्या करें, चलिए देखते हैं। मान लो कि मेरी linked list है हंड्रेड, फिर यहाँ पे है थर्टीन, फिर यहाँ पे क्या था यार मेरा फोर, फिर यहाँ पे है मेरा फाइव, फिर यहाँ पे है मेरा ट्वेल्व, फिर यहाँ पे है मेरा टेन और यहाँ पे है मेरा नल। ये है मेरा टेल, ये है मेरा हेड। मैं कर देता हूँ L L dot delete at zero, तो प्रॉब्लम आ रही है। तो वो क्या रहा है मेरा, ये नहीं हट रहा, ये हट रहा है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या दिक्कत आती है। यहाँ पे सिंपल मैं एक चीज़ कर सकता हूँ कि अगर इंडेक्स जीरो है तो इसकी स्पेशल कंडीशन बना देंगे। देखो अगर इंडेक्स जीरो है ना तो इससे इजी क्वेश्चन तो दुनिया में कोई नहीं हो सकता।
अगर इंडेक्स ज़ीरो है तो इससे ईजी क्वेश्चन दुनिया में कोई नहीं हो सकता। आपको एक लाइन लिखनी है कि अगर इंडेक्स ज़ीरो के बराबर है तो बस यहाँ पे लिख दो head is equal to head dot next, head dot next, ख़त्म, क्वेश्चन ही ख़त्म भाई। इसको बस आगे ले आओ। अब technically speaking this is our link list, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता पहले इस पर कोई पॉइंट कर रहा है नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये देखिए यार, यहाँ पे एक काम करना है हमें, डिलीट ऐड में सिंपल सी एक काम कि अगर स्टार्टिंग में ही भाई अगर मेरा इंडेक्स ज़ीरो के बराबर है, बस एक काम कर दो, head is equal to head dot next, और आपको कोई यहाँ पे काम नहीं करने, बस यही काम रखना है आपको, ठीक है। रन करते हैं एक बार कोड, अब देखना बिल्कुल सही चलेगा। देखो थर्टीन स्टार्टिंग का इंडेक्स मेरा बिल्कुल हट गया है। इससे दो काम हो रहे हैं, इससे हमारा हेड भी अपडेट हो गया और डिलीशन भी बिल्कुल सही है, ठीक है। अच्छा एक और चीज़, कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे मेरी रह गई यार, मैं भूल गया थोड़ा सा। जब मैं ये इसकी कंडीशन लगा रहा हूँ और मैं ये कर रहा हूँ, मैं इसके बाद भी ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ, टेम्प डॉट नेक्स्ट इसकी ज़रूरत ही नहीं है। आप सिंपल एक काम कीजिए यहाँ पे, सबसे पहले तो अगर इंडेक्स ज़ीरो है मेरा, ठीक है, तो ये लिख दीजिए head is equal to head dot next. अब एक और काम कीजिए, साइज़ माइनस माइनस, ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसके बाद हम रिटर्न कर देंगे, हम नहीं चाहते आगे की कुछ भी चीज़ें क्रिएट हो या कुछ भी हो, फ़र्क ही नहीं पड़ता। इंडेक्स ज़ीरो है तो एक छोटा सा काम करना है हमें, ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है। और भी कुछ चेंजेस देख लेते हैं जहाँ पे भी हमने साइज़ वाली हरकतें की है, शायद मैंने गलतियाँ कर रखी हो एक हर जगह, ठीक है। तो इधर आ जाते हैं गेट एट पे, साइज़ कम नहीं हो रहा, यहाँ पे साइज़ इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो देखो कुछ इफ़ की कंडीशंस है, एल्स if ठीक है रिटर्न हो रहा है, एल्स ठीक है यहाँ पे, ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ सारी चीज़ें ठीक है, ठीक है, ओके ओके, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
तो यार इस लेक्चर को हम यहीं पे रोक देते हैं। इस लेक्चर में मैंने आपको singly linked list के बारे में बताया और इसके वेरियस फंक्शंस बताए आपको, ठीक है। सारी की सारी चीज़ें बता दी, इंप्लीमेंट करके अच्छे से दिखा दिया। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही करना कर रहे हैं हम, ठीक है। अब इसके बाद दो दिन बाद यार आपको एक दूसरी वीडियो मिलेगी जो कि इससे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो पाँच घंटे की वीडियो होने वाली है, वो मैं रिकॉर्ड कर चुका हूँ ऑलरेडी। वो वीडियो है linked list के इंटरव्यू क्वेश्चंस, और पाँच घंटे के अंदर इतने सारे क्वेश्चंस मैंने करा रखे हैं उसमें कि अगर आपने एक बार वो वीडियो देख ली, एक भी क्वेश्चन इंटरव्यू में ऐसा नहीं आएगा जो आपने इस वीडियो में ना देखा हो। या हद मार के अगर कोई नया क्वेश्चन आ भी रहा है तो वो सेम टू सेम इसी से रिलेटेड होगा, हल्की फुल्की लैंग्वेज बदलती होगी, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है यार। linked list के कुछ क्वेश्चंस मुझसे मेरे पर्सनल मेरे इंटरव्यू में भी पूछे गए थे, ठीक है। तो ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। स्पेसिफिकली यार होता क्या है कि जो इंटरव्यूअर्स जिनकी खुद की कोडिंग बहुत अल्टीमेट नहीं होती तो वो डीपी ग्राफ के क्वेश्चंस नहीं पूछेंगे इतने, लेकिन linked list के क्वेश्चंस ऑलमोस्ट सब पूछते हैं क्योंकि एक ईजी टॉपिक होता है एक बार अगर आपने ढंग से पढ़ लिया। तो यार आज की वीडियो के लिए इतना ही था। singly linked list पढ़ी है इसमें हमने, सिंगली मतलब सिर्फ Node होता है, डेटा होता है और नेक्स्ट होता है। थर्ड वीडियो एक और आएगी, सबसे पहले तो आज की वीडियो जो भी दो तीन घंटे की वीडियो है ये, अगली वीडियो पाँच घंटे की आपके इंटरव्यू क्वेश्चंस के ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट, और थर्ड वीडियो आने वाली है डबली linked list और सर्कुलर linked list, उनकी थ्योरी मैं आपको बता दूंगा। वो सबसे लीस्ट इंपॉर्टेंट है, एज सच कोई क्वेश्चन नहीं आता उसमें से, कभी कभी आ सकता है, ठीक है। और आपको उसका कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, इंटरव्यूअर बस पूछ सकता है कि डबली linked list में क्या डिफरेंस है, सर्कुलर linked list में क्या ऐसे एडवांटेजेस है, क्या डिफरेंस है, वो मैं उसको वो सारी चीज़ें आपको मैं उस थर्ड वीडियो में बता दूंगा। वो उसके भी दो दिन बाद आएगी, ठीक है। वो एक छोटी वीडियो रहने वाली है, एक घंटे के अराउंड। तो आपसे मिलते हैं यार अगली वीडियो में, लेकिन जाने से पहले अगर आपको इस वीडियो में सब कुछ समझ आ गया और आज आपका linked list बिल्कुल क्लियर हो गया, हो ही गया होगा, इतना detail में बताया, चाहे तो मैं एक घंटे की भी वीडियो बना सकता था, लेकिन मैं तीन घंटे पे स्ट्रेच किया हूँ क्योंकि क्वालिटी कंटेंट देना था मेरे को। तो यार कमेंट्स में हमेशा की तरह डेफिनेटली लिख देना कि मज़ा आ गया आपको, ठीक है। मेरे को पता लग जाएगा कि आपने वीडियो पूरी देख ली है। लिख देना नीचे मज़ा आ गया है, या फिर इनफैक्ट आज लिखना linked list में मज़ा आ गया, मैं समझ जाऊंगा कि आप पूरी वीडियो देख चुके हो। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट Lecture में, बाय।